हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM STUDY WITH SANGEETA में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रुक्मणी पब्लिकेशन बुक से संपूर्ण विज्ञान की। दोस्तों ये बुक है रुकमणी सार संग्रह बीस हजार प्लस वन लाइनर का बुक, जो कि द प्लेटफॉर्म के नाम से प्रसिद्ध है। और इस बुक के माध्यम से आज हम संपूर्ण विज्ञान के पहले भाग को यहाँ पर कवर करने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, एसएससी के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम, जहां साइंस एक मोस्ट इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है दोस्तों एग्जाम में, वहां आपको ये बुक अवश्य पढ़कर जाना चाहिए, क्योंकि इस बुक में लगभग साइंस के साठ, साठ पेज दिए हुए हैं और हर एक पेज में लगभग सत्तर से अस्सी क्वेश्चन हैं और अधिकतर क्वेश्चन दोस्तों वही हैं जो कि एग्जाम में बार-बार रिपीट होते हैं। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। सामान्य विज्ञान एवं कृषि डीआरडीओ द्वारा विकसित रॉकेट लॉन्चर है, तो इसका नाम है पिनाक। कोडा कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना कहां पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा। तो ये है आपके तमिलनाडु में। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो ये है आपका CPU. U B U N T U क्या है? तो ये है open source operating system. Important question दोस्तों कंप्यूटर से। यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? तो यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ध्वनि का संचरण किसमें नहीं होता है? तो ध्यान रखिएगा ध्वनि का संचरण निर्वात में नहीं होता। पृथ्वी पर किसी पिंड का द्रव्यमान 80 किलोग्राम है तो चंद्रमा पर कितना होगा? आंसर है 80 किलोग्राम। पदार्थ की एसआई, पदार्थ की मात्रा का एसआई यूनिट क्या है? तो देखिए पदार्थ की मात्रा का एसआई यूनिट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये होता है मोल। विषाणु जनित रोग कौन सा है? तो चेचक एक विषाणु जनित रोग है। संसद में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? ध्यान रखिएगा इसकी डेट 23 मई 1986 को। सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो रेशम कीट पालन से संबंधित है सेरीकल्चर। मंगलयान किस तिथि को लॉन्च हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 5 नवंबर 2013 को मंगलयान लॉन्च हुआ था। सहजीवी पौधा कौन सा है? तो लाइकेन एक सहजीवी पौधा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद कब स्थापित हुई? राइट आंसर है 1945 में। भारत का प्रथम संचार उपग्रह कौन सा है? तो भारत के प्रथम संचार उपग्रह का नाम है एप्पल। सेब में बैक्टीरिया से होने वाला रोग कौन सा है? तो उसको बोलते हैं फायर ब्लाइट।
सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सापेक्षता का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। सूर्य का चमकीला सतह कहलाता है, तो याद रखिएगा सूर्य का चमकीला सतह फोटोस्फीयर कहलाता है। रक्त परिसंचरण तंत्र का भाग नहीं है, तो बड़ी आंत रक्त परिसंचरण का तंत्र का भाग नहीं है। नियत ताप पर गैस का आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, याद रखिएगा ये बॉयल का नियम है। नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, तो रोम रीड ओनली मेमोरी इसका फुल फॉर्म है। कौन सी अदिश राशि है? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर चार राशियां दी गई हैं जिनके नाम है चाल, दूरी एवं दाब एवं ऊर्जा, ये सभी अदिश राशि हैं। टैक्सोनोमी के जनक हैं, याद रखिएगा टैक्सोनोमी के जनक हैं कार्ल लीनियस। वायु प्रदूषक का संकेतक है, तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइकेन वायु प्रदूषक का संकेतक होता है। विटामिन ई का रासायनिक नाम है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। धान के खेत से निकलती है, तो देखिए धान के खेत से मीथेन गैस निकलती है। रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की? तो मृत कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने। पित्त रस शरीर के किस भाग से स्रावित होता है? तो ये होता है यकृत से। कहां से? यकृत से। चंद्रयान टू किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये है GSLV mark third M one से। एटीपी का फुल फॉर्म क्या है? एडोनो, एडेनोसाइन ट्रिप, ट्रिपोसो, ट्रिप, ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा होता है? तो याद रखिएगा सर्वग्राही रक्त समूह है एबी। भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो इसका नाम है परम 8000। Thumba equatorial rocket launching station क्यों महत्वपूर्ण है? तो याद रखिएगा क्योंकि यहां पृथ्वी के भूमध्य रेखा के बहुत करीब है ये, ठीक है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन है कौन वेब ब्राउजर नहीं है? तो याद रखिएगा गूगल वेब ब्राउजर नहीं है। नींबू का, नींबू के रस का पीएच मान होता है, तो नींबू के रस का पीएच मान होता है 2.4। इंटेल आई नाइन क्या है? तो ये एक माइक्रो प्रोसेसर है। पाइथन क्या है? तो प्रोग्रामिंग भाषा है, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है कंप्यूटर की पाइथन। इसरो ने 15 फरवरी 2017 को कितने उपग्रह लॉन्च किए? सही आंसर है 104। विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी रोग। जीवाणु के कारण कौन सी बीमारी है? तो जीवाणु के कारण होने वाली बीमारी है टाइफाइड, हैजा, ठीक है, ये विकल्प से यहां पर आंसर दिया है इन्होंने। मायोपिया के उपचार में प्रयोग में लाने वाला लेंस कौन सा है? तो मायोपिया के उपचार में प्रयोग में लाया जाने वाला लेंस है अवतल लेंस।
सुपरसोनिक मिसाइल कौन सी है? तो ब्रह्मोस एक सुपरसोनिक मिसाइल है। एक बटे चार ओम के चार प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर कुल प्रतिरोध कितना होता है? एक ओम होता है। ब्रायोफाइट वर्ग का पौधा है, तो देखिए मार्कनीशिया और लिवरवर्ट ये दोनों ही लिवरवर्ट ये दोनों ही ब्रायोफाइट वर्ग के पौधे हैं। चूने के पानी का सूत्र क्या है? तो चूने के पानी का सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। कौन सी उपधातु है? तो सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों ही उपधातु हैं। पॉलीथीन किसका बहुलक होता है? पॉलीथीन दोस्तों एथिलीन का बहुलक होता है, ध्यान रखिएगा। ट्रैक बॉल कैसा डिवाइस है? देखिए कंप्यूटर से क्वेश्चन लिया है ये, ट्रैक बॉल एक इनपुट डिवाइस है। भारत का प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर है, तो इसका नाम है अप्सरा। 2018 में पृथ्वी का अध्ययन करने के लिए भारत का संवर्धित उपग्रह प्रणाली है, तो इसका नाम है भारतीय क्षेत्रीय नौवाहन प्रणाली। 2018 में सूर्य का अध्ययन करने हेतु इसरो ने कौन सा उपग्रह लॉन्च किया था? तो इसका नाम है आदित्य एल वन। कौन सी अजैविक है? कौन सी अजैविक है? तो देखिए सूर्य का प्रकाश, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन एवं नाइट्रोजन। मेरु रज्जा किससे जुड़ा हो जुड़ता है? तो मेरु रज्जा ये मस्तिष्क मस्तिष्क से जुड़ता है। एनिमेलिया वर्ग से आते हैं, तो देखिए क्यूलेक्स मच्छर एनिमेलिया वर्ग से आते हैं, ये आंसर विकल्प से लगाया गया है यहाँ पर। एक केबी में बाइट होता है कितना? तो एक केबी में होते हैं 1024 बाइट। कोशिका की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की। चूने का पानी में कौन सी गैस प्रभावित करने पर दूधिया हो जाता है? ये सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। बरगद का वैज्ञानिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बरगद के पेड़ का वैज्ञानिक नाम है फाइकस बेंथा बेंथालेसिस। जल का हिमांक बिंदु यानी कि जल का हिमांक बिंदु केल्विन में होता है, तो ये होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह केल्विन। मीथेन का सूत्र क्या है? तो मीथेन गैस का सूत्र है सी एच फोर। भारत का प्रथम न्यूक्लियर प्लांट कहां स्थापित हुआ? तो ये हुआ महाराष्ट्र के तारापुर में। तन्यता किसका गुणधर्म है? तन्यता धातु का गुणधर्म होता है। मानव शरीर का पीएच मान कितना होता है? तो मानव शरीर का पीएच मान होता है सात दशमलव तीन से सात दशमलव चार। इंस्टा वन बी भारतीय संचार उपग्रह कब लॉन्च किया गया? तो ये किया गया उन्नीस सौ तिरासी में। द्वितीय परमाणु परीक्षण का कोड है, तो द्वितीय परमाणु परीक्षण का कोड था शक्ति। हेपेटाइटिस रोग किससे होता है? तो हेपेटाइटिस रोग विषाणु से होता है। फूल गोभी किस प्रकार का पुष्प है? तो फूल गोभी द्विलिंगी पुष्प होता है।
कंप्यूटर में डाटा ग्रहण किया जाता है, तो याद रखिएगा कंप्यूटर में डाटा बाइनरी में ग्रहण करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूटन के गति के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? तो न्यूटन के गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है। चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? आंसर है फॉर्मिक अम्ल। भारत में कुल कितने परमाणु रिएक्टर हैं? आंसर है 22। G S A T thirty किस प्रकार का उपग्रह है? तो ये संचार उपग्रह है। Iron, gold, silver silver steel में कौन सा अलग है? तो स्टील अलग है, बाकी सब तत्व हैं जबकि स्टील मिश्र धातु है इसीलिए। कौन सा एक बसा ऊतक है? आंसर है एडिपोज ऊतक, ये एक बसा ऊतक है। ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नाइट्रोजन व आर्गन में अक्रिय गैस कौन सी है? सही आंसर है आर्गन। कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो प्लोटर, प्लोटर ये विकल्प से आंसर लगाया गया है, ये एक इनपुट डिवाइस नहीं है। हरे पेड़ पौधे प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण के दौरान अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ऐसे पौधों को क्या कहा जाता है? तो इनको कहते हैं हम स्वयंपोषी। न्यूरॉन में कौन सा हिस्सा जानकारी प्राप्त करता है? आंसर है डेंड्राइट्स। कंप्यूटर का कौन सा कार्य नहीं, कंप्यूटर कौन सा कार्य नहीं करता है? आंसर है अंडरस्टैंडिंग। इसरो द्वारा सौवें उपग्रह का प्रक्षेपण कब किया गया? तो ये किया गया 12 जनवरी 2018 को। पेट की दीवार का अम्लता से रक्षा कौन करता है? तो ये करता है म्यूकस। कौन करता है? म्यूकस। कितने डिग्री सी तापमान बढ़ाने पर अभिक्रिया का वेग दुगना हो जाता है? आंसर है प्रत्येक 10 डिग्री वृद्धि के लिए प्रतिक्रिया की दर दो गुना हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, एंटीवायरस कौन सा है इनमें से? तो देखिए ऑप्शन के हिसाब से आंसर आ रहा है, एंटीवायरस कौन सा है? नॉर्थन। पेड़ों में जड़ से पत्तियों में जल का, जल को कौन सा ऊतक ले जाता है? तो इसका नाम है जाइलम। क्या कहते हैं इसको? जाइलम। भोजन के पाचन में सहायक है, तो लार ग्रंथि भोजन के पाचन में सहायक है। अल्टीमीटर, बैरोमीटर, थर्मामीटर क्या है? तो ये सभी मापन, मापन के यंत्र हैं। ओजोन के एक अणु में कितने ऑक्सीजन अणु होते हैं? तो ओजोन के एक अणु में तीन ऑक्सीजन अणु होते हैं। किसी कोशिका का विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करना क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं द्विखंडन, बाइनरी फिशन। ठीक है। भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत में प्रथम परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को हुआ था।
धनावेशित आयन को क्या कहा जाता है? आंसर है कैटायन। दो आठ सात इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किसका है? तो यह है क्लोरीन का। किस परमाणु सॉरी किस प्रदूषण से श्वसन संबंधी बीमारी होती है? तो ये होती है वायु प्रदूषण से। कौन सा कंप्यूटर का भाग नहीं है? देखिए विकल्प से आंसर आया है, सही आंसर है पेपर। खाद्य श्रृंखला में तृतीय पोषण स्तर पर कौन सा उपभोक्ता होता है? तो ये होता है द्वितीय उपभोक्ता। कार्बन के अपरूप कौन सा है? सही आंसर है हीरा, ग्रेफाइट व फ्लोरीन, ये सभी कार्बन के अपरूप हैं। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? तो डॉक्टर विक्रम साराभाई भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक हैं। कंप्यूटर को रिमोट से कंट्रोल करना किस प्रोटोकॉल के तहत किया जाता है? तो ये किया जाता है रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल। संवेग का सूत्र क्या है? तो संवेग का सूत्र होता है द्रव्यमान गुणे वेग। कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल, ये दोनों ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मुस्का डोमेस्टिका, ये घरेलू मक्खी का वैज्ञानिक नाम है। पुणे में स्थित सी डी ए सी ने किस पहल हेतु प्रोजेक्ट तैयार किया है? तो आंसर इसने किया है श्रुति लेखन के लिए। जीवों के शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या है? तो ये होती है कोशिका। सूर्य के प्रकाश के स्पेक्ट्रम में प्रथम और अंतिम रंग कौन सा है? तो देखिए पहला है बैंगनी और अंतिम है लाल। बहुत उच्च तापमान किससे मापा जाता है? राइट आंसर पायरोमीटर से। कौन सी नोबल गैस नहीं है? Right answer nitrogen. Fortran क्या है? तो ये एक भाषा है। रक्तदाब के नियंत्रण के लिए आयुर्वेदिक मेडिसिन क्या है? आंसर है सर्पगंधा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को कौन मुक्त करता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन को मुक्त करता है रेफ्रिजरेटर। भारतीय नौसेना के अग्रिम पंक्ति के किस विध्वंसक मिसाइल को मई 2019 में विघटित दिया गया? विघटित किया गया आंसर है आईएनएस रंजीत को। कौन सा संक्रामक रोग नहीं है? सही आंसर है ब्लड प्रेशर विकल्प से। ग्लूकोज किसमें विघटित होता है? तो पाइरूबिक में, पाइरूबिक अम्ल में विघटित होता है ग्लूकोज। अम्ल और क्षार में एक समानता क्या है? देखिए दोनों विद्युत के सुचालक होते हैं, देखिए ध्यान रखिएगा इसे। डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है? आंसर है टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट कैल्यू। एम एस एक्सेल में सेल को एडिट करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? आंसर है एफ टू।
प्रथम न्यूक्लियर परीक्षण का कोड नाम क्या था? तो इसका कोड नाम था स्माइलिंग बुद्धा। ठीक है, स्माइलिंग बुद्धा। लिटमस किस पौधे से निकाला जाता है? आंसर है लाइकेन से। गति के नियम किसने दिए थे? तो गति के नियम दिए हैं न्यूटन ने। किसने? न्यूटन ने। पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? राइट आंसर है तमिलनाडु। कंप्यूटर के पिता कौन है? तो चार्ल्स बेबेज कंप्यूटर के पिता कहलाते हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार कौन सी गैस है? राइट आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। नवंबर 2020 में किस आईएनएस पनडुब्बी को शामिल किया गया? आंसर है बागिर। स्कॉर्पियन श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी है ये। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? राइट आंसर है CO2। सब्जियों के उत्पादन से संबंधित विज्ञान कहलाता है। तो सब्जियों के उत्पादन से संबंधित विज्ञान है ओलेरीकल्चर। कंप्यूटर में संचार के लिए प्रोटोकॉल कौन सा होगा? तो ये होगा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल। राइबोसोम किसका संश्लेषण करता है? तो राइबोसोम प्रोटीन का संश्लेषण करता है। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ऊर्ध्वाधर कॉलम हैं? सही आंसर है 18। कितने हैं? 18। तारों का टिमटिमाना किस प्रकाशीय घटना के कारण होता है? तो ये होता है प्रकाश के वायुमंडल के अपवर्तन के कारण। पराबैंगनी किरणों से कौन सी गैस सुरक्षा करती है? आंसर है ओजोन, O3। ठीक है। श्वसन के दौरान ग्लूकोज के ऑक्सीकरण पश्चात क्या बनता है? तो ये बनता है एटीपी। दंत रोग चिकित्सक यानी कि डेंटल किस दर्पण का उपयोग करते हैं? राइट आंसर है अवतल दर्पण का। जीएसएलवी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो छुई मुई के पौधे का वैज्ञानिक नाम है मिमोसा पुडिका। शरीर में हड्डियों की कुल संख्या क्या है? आंसर है 206। मादा एनाफिलीज मच्छर से कौन सा रोग होता है? सही आंसर है मलेरिया। कलपक्कम परमाणु ऊर्जा संयंत्र में रिएक्टर का नाम क्या है? तो इसका नाम है कामिनी। अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर है उन्नीस सौ बासठ में। किस फसल द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण से मिट्टी की उर्वरता बढ़, बढ़ जाती है? तो यह है लेग्यूमिनस पौधे से। टिन और लेड का मिश्र धातु है, तो सोल्डर टिन और लेड का मिश्र धातु है। अवायवीय श्वसन में पायरुवेट किसमें बदलता है? तो ये बदलता है लैक्टिक अम्ल में।
शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? तो महाधमनी शरीर की सबसे बड़ी धमनी है। जीभ में स्वाद रिसेप्टर्स को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं स्वाद कलिकाएं। क्या कहते हैं? स्वाद कलिकाएं। किडनी के अध्ययन को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किडनी के अध्ययन को बोलते हैं नेफ्रोलॉजी। वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है? सही आंसर है नेफ्रॉन। जापान की मिनी माता आपदा किस प्रदूषण के कारण हुई थी? तो ये हुई थी पारा के कारण। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। भारतीय न्यूक्लियर प्रोग्राम के जनक कौन है? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा भारतीय न्यूक्लियर प्रोग्राम के जनक हैं। भारत उपग्रह रोधी मिसाइल क्षमता वाला कौन सा राष्ट्र बन गया? सही आंसर है चौथा। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? राइट आंसर है विलयन। डब्ल्यू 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 के अंतर्गत प्रथम डोमेन नाम क्या था? तो ये था info dot C E R N dot C H. रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो ध्यान रखिएगा रक्त संयोजी ऊतक होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बराक की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर है 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। लालटेन में तेल ऊपर की ओर किस कारण चढ़ता है? आंसर है केशिकात्व के कारण। जनरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? सही आंसर है फैराडे के सिद्धांत पर। गन्ना की फसल किस ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है? आंसर है सौर ऊर्जा को। रक्त का थक्का जमने में कौन सी विटामिन सहायक है? राइट आंसर है विटामिन के। मैग्नीशियम का संकेत क्या है? सही आंसर है एमजी। सबसे लंबा वृक्ष कौन सा है? राइट आंसर है रेडवुड। एडीज मच्छर से कौन सा रोग होता है, हो जाता है? राइट आंसर है डेंगू। पशुओं के व्यवहार का अध्ययन कहलाता है, तो पशुओं के व्यवहार का अध्ययन कहलाता है इथोलॉजी। पेस्ट करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? तो यह है कंट्रोल प्लस वी, ठीक है, पेस्ट करने के लिए। थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर है गैलीलियो गैलीली ने। डब्ल्यू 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 किस प्रोटोकॉल पर कार्य करता है? तो ये करता है एच टी टी प्रोटोकॉल पर। डॉट कॉम का पूरा नाम क्या है? तो ये डॉट कॉम का पूरा नाम होता है कमर्शियल। पौधे के किस भाग को मापने के लिए, कि पौधे के विकास को मापने के लिए किस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं? तो यहां पर यंत्र है ऑक्सीनोमीटर। कौन सा है? ऑक्सीनोमीटर। लैक्टिक एसिड में कितने कार्बन अणु होते हैं? सही आंसर तीन। बीजों के पौधे में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो उसको बोलते हैं अंकुरण या फिर जर्मिनेशन।
नाक, कान, गला और जीभ में कौन सबसे अलग है? राइट आंसर है जीभ। विक्रम साराभाई केंद्र कहाँ है? तो विक्रम साराभाई केंद्र तिरुवनंतपुरम में है। कहां पर? तिरुवनंतपुरम में। सी प्लस प्लस लैंग्वेज कब आई थी? तो ये आई 1970 के दशक में। बायोगैस में सर्वाधिक कौन सी गैस होती है? ध्यान रखिएगा, बायोगैस में सर्वाधिक होती है मीथेन, पचपन से छप्पन परसेंट, सॉरी पचपन से छियासठ परसेंट। सोलर सेल किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आंसर है प्रकाश वोल्टीय प्रभाव पर। ठीक है, प्रकाश को विद्युत ऊर्जा में बदलता है ये। सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? सही आंसर है अल्बर्ट आइंस्टीन ने। थियोफ्रेस्टस किसके जनक कहे जाते हैं? तो वनस्पति विज्ञान या फिर बॉटनी के जनक कहलाते हैं थियोफ्रेस्टस। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या कहलाता है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक है डायोप्टर। कंप्यूटर की पद्धति है तो कंप्यूटर की पद्धति है बाइनरी या फिर द्विधारी पद्धति। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? पर्यावरण की रक्षा एवं वृक्षों को काटने से रोकने से संबंधित है चिपको आंदोलन। चंद्रयान फर्स्ट कब लॉन्च किया गया? राइट आंसर 2008 में। इनपुट डिवाइस कौन सा है इसमें से? देखिए अब यहां पर ऑप्शन ऑप्शन से क्वेश्चन होते हैं इस प्रकार के। इनपुट डिवाइस कौन है? तो M I C R input device है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? सही आंसर है जे जे थॉम्सन ने। किसने? जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। स्प्रेड सीट किससे संबंधित है? तो यह है एम एस एक्सेल से। किडनी के काम ना करने पर कौन सा उपचार किया जाता है? आंसर है हीमोडायलिसिस। शरीर के अंदर ऑक्सीजन को कौन ट्रांसफर करता है? आंसर है हीमोग्लोबिन। जीएसएलवी मार्क थर्ड का निक नाम क्या है? तो इसका निक नाम है फैट बॉय एंड बाहुबली। कौन सा विद्युत उपकरण विद्युत प्रभाव के ताप प्रभाव के सिद्धांत पर काम नहीं करता है? तो यह है आपका पंखा। फलों का स्वाद किस शर्करा के कारण मीठा होता है? सही आंसर है फ्रक्टोज। चंद्रयान टू कहां से लॉन्च किया गया था? राइट आंसर है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। विद्युत धारा की एसआई यूनिट क्या है? राइट आंसर है एम्पियर। वोल्टामीटर किसको मापने का उपकरण है? राइट आंसर है विभवांतर। किसके द्वारा इंटरनेट से डेटा ट्रांसफर किया जा सकता है? आंसर है ईमेल। प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग क्या है? आंसर है टूटी हड्डियों को जोड़ने तथा मूर्ति बनाने में। कौन सा जंगली पौधा जिसके नुकीले कांटों को छूने से खुजली शुरू हो जाती है? तो यह है नेटल। अमाशय में कौन सा अम्ल होता है? राइट आंसर है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। कंप्यूटर में कैश मेमोरी कहां पर स्थित होती है? तो ये होती है सीपीयू में। गुब्बारे में भरी जाने वाली गैस कौन सी है? राइट आंसर है हीलियम।
इंस्टा वन बी उपग्रह कब लॉन्च किया गया? राइट आंसर है 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को। द्वितीय परमाणु परीक्षण कहां पर हुआ था? तो द्वितीय परमाणु परीक्षण पोखरण जैसलमेर राजस्थान में हुआ था। निकट दृष्टि दोष क्या को क्या कहा जाता है? तो निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है। क्या? मायोपिया कहा जाता है। कौन सी मेमोरी, कौन सी कंप्यूटर की मेमोरी नहीं है? तो देखिए विकल्प से आंसर आया है प्रिंटर। कौन सा कंप्यूटर वायरस नहीं है? आंसर है पाइथन। भारतीय वायुसेना के लिए G S A T seven A संचार उपग्रह को किसने विकसित किया है? राइट आंसर है इसरो उपग्रह केंद्र ने। कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? आंसर है पावर पॉइंट। भोजन पाचन चरणों का सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले होता है अंतर्ग्रहण, इसके बाद पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, फिर है उत्सर्जन। हरे पेड़ पौधे प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। पौधे क्या कहलाते हैं? तो इस प्रकार के पौधों को बोला जाता है स्वयंपोषी। भर्जन विधि में सल्फाइड अयस्क को किसमें बदला जाता है? राइट आंसर है ऑक्साइड अयस्क में। तार के बिना कनेक्शन वाला डिजिटल कनेक्शन है तो यह है सैटेलाइट। अधातु का कौन सा गुण नहीं है? तो विद्युत की चालक होती है ये, ठीक है। ब्लैक फीवर यानी कि कालाजार किसके कारण होता है? सही आंसर है लिस्मेनिया डोनोवानी के कारण। बोनापन ड्राफ्टिस्मैन किसके कारण होता है? तो पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित ग्रोथ हार्मोन का ना बनना। सूरजमुखी के फूल का सूर्य की दिशा में मुड़ना किस कारण होता है? तो ये होता है फोटो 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 ट्रोपोस्पर्म के कारण, यानी कि प्रकाश संश्लेषण के कारण। चंद्रयान सेकंड के लैंडर का नाम किस वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया? तो ये रखा गया विक्रम साराभाई के नाम पर। हृदय से शुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न भागों में कौन पहुंचाता है? राइट आंसर है धमनी। 1024 टेराबाइट बराबर होता है तो ये होता है एक पेटाबाइट के बराबर। सोडियम क्लोराइड क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण में से अमोनियम क्लोराइड को किस विधि से अलग किया जाता है? आंसर है ऊर्ध्वपातन के द्वारा। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन अथवा ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर हुए? आंसर है क्योटो प्रोटोकॉल। भारत में विकसित सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल कौन सी है? तो इसका नाम है अग्नि फाइव। 2018 में फ्रेंच गुआना से भारत के किस संचार उपग्रह को लॉन्च किया गया? तो याद रखिएगा G S A T one one को। चूने के पानी में सी ओ टू मिलाने पर यह दूधिया क्यों हो जाता है? याद रखिएगा सी ए सी ओ थ्री बनने के कारण।
कौन सी प्रकाशीय घटना में अपवर्तन नहीं होता है? आंसर है सूर्य का अस्त होते समय लाल दिखाई देना। समसूत्री कोशिका विभाजन या समसूत्रण के किस चरण में दो गुणसूत्र नाभिक के पास आते हैं? तो इसका नाम है मेटाफेज। हार्ड डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? तो हार्ड डिस्क सेकेंडरी मेमोरी होती है। इसरो के चंद्रयान फर्स्ट के प्रस्ताव को सरकार ने कब मंजूरी दी थी? राइट आंसर है 2003 में। पानी को स्थायी, पानी की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए क्या मिलाते हैं? आंसर है सोडा लाइम। जेम्स चैडविक ने किसकी खोज की थी? राइट आंसर है न्यूट्रॉन की। रेल पटरी में दरार का पता लगाने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? आंसर है अल्ट्रासोनिक डिवाइस का। किस आधुनिक आवर्त, किसके आधुनिक आवर्त सारणी में किसी तत्व के रासायनिक और भौतिक गुण परमाणु क्रम पर निर्भर करते हैं? तो ये है आपकी हेनरी, सॉरी, हेनरी मोस्ले की आवर्त सारणी। 1974 में हुए प्रथम परमाणु परीक्षण के समय डायरेक्टर कौन थे? तो उनका नाम था राजा रमन्ना। किस वैज्ञानिक के सम्मान में सम्मान, सम्मान पर ध्वनि की एसआई यूनिट का नाम रखा गया? तो ये रखा गया डेसिबल। गूगल किस कंपनी से संबंधित है? तो अल्फाबेट इंक से संबंधित है गूगल। कौन सा ऑडियो फाइल एक्सटेंशन है? तो wave a wave eight point W M A. Galapagos sorry Galapagos द्वीप समूह किस वैज्ञानिक के अध्ययन अथवा खोज से संबंधित है? तो यह है चार्ल्स डार्विन से। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसने विकसित की थी? सही आंसर है डेनिस रिची ने। गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? सही आंसर है ट्रिटिकम एस्टिवम। होमोसेपियन शब्द किसने दिया है? तो होमोसेपियन शब्द दिया है कार्ल लीनियस ने। भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा था? राइट आंसर है आर्यभट्ट। भारत में कुल कितने नाभिकीय पावर प्लांट संचालित हैं? राइट आंसर है सात। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है? सही आंसर है यूनिक्स। 1817 में किस रसायन किस रस, किस रसायन ने तीन तत्वों का त्रिक बनाया था? आंसर है जर्मन वैज्ञानिक डोबेराइनर ने। फरवरी 2019 में इसरो का कौन सा संचार उपग्रह लॉन्च किया गया? तो इसका नाम है G S A T thirty one. Calcium oxide का अन्य नाम क्या है? तो बुझा हुआ चूना, सॉरी बिना बुझा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड का अन्य नाम है। विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर है पीएच स्केल का। 1808 में पहली बार द्रव्य का परमाणु सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो ये किया था जॉन डाल्टन ने। कौन सा यौगिक 373 केल्विन पर गर्म करने पर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट में बदल जाता है और इसका प्रयोग खिलौने एवं सजावटी सामान बनाने में होता है? तो यह है जिप्सम।
इलेक्ट्रॉन आयन का गुण कौन सा है? सही आंसर है ऋणात्मक। कंप्यूटर में स्थायी मेमोरी क्या है? तो कंप्यूटर में स्थायी मेमोरी है रोम। मानव शरीर की कौन सी, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? आंसर है यकृत। नाभिक की रिएक्टर एनर्जी भविष्य की ऊर्जा होगी, ऐसा किसने कहा था? तो ये शब्द हैं जहांगीर भाभा के। किडनी की किस इकाई के द्वारा रक्त को छाना जाता है? आंसर है नेफ्रॉन, हिंदी में कहते हैं वृक्काणु। कौन सा आंख का भाग नहीं है? सही आंसर है कोको, सॉरी, कोवलियाई, कोवलियाई, ये विकल्प से आंसर लिया गया है, ठीक है। लोहे की वस्तुओं को संरक्षण से बचाने तथा चमक के लिए विद्युत धारा द्वारा उन पर तांबे, निकेल अथवा क्रोमियम का लेप किया जाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं विद्युत लेपन। कौन सा कारक पर्यावरण प्रदूषण नहीं करता है? आंसर है ओजोन का बढ़ना। डीआरडीओ द्वारा विकसित किस रोबोट का मुख्य उपयोग खतरनाक वस्तुओं जैसे कि आईईडी बॉम्ब्स को सुरक्षित रूप से खोजने और नष्ट करने के लिए किया जाता है? तो इसका नाम है दक्ष। माइक्रोफोन किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो याद रखिएगा, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। विश्व में प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा है जिसमें यू टू थ्री थ्री का उपयोग किया गया था? तो इसका नाम है कामिनी। चार्ल्स बेब द्वारा विकसित प्रथम कंप्यूटर कौन सा था? तो इसका नाम है एनालिटिकल इंजन। 2018 में कौन सा मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च किया गया? तो इसका नाम याद रखिएगा दोस्तों, सही आंसर है G S A T seven A, यानी कि G sat seven A. Most important question है, प्रतिरोध की इकाई है, तो प्रतिरोध की इकाई होती है ओम। एस्टर का रासायनिक सूत्र क्या है? सही आंसर है आर सी डबल ओ आर। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो ये होती है फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। रूम तापमान पर कौन सी धातु द्रव अवस्था में होती है? राइट आंसर है मरकरी। कौन जैव निम्नीकरणीय है? आंसर है पेड़ पौधे। विकल्प से ये आंसर निकल कर आया है यहाँ पर। कौन पादप हार्मोन संबंधित ऑक्सी संबंधित है? तो सही आंसर है ऑक्सीन। एच टी एम एल का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर है टिम बर्नर्स ली ने। कमरे के तापमान पर कौन सी गैस बाष्पित हो जाती है? सही आंसर है क्लोरीन। प्रोमिशनल और अनावश्यक ईमेल को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं स्पैम।
परमाणु क्रमांक के आधार पर आवास सारणी किसने बनाई थी? राइट आंसर है भोसले, मो, सॉरी मोसले ने, मोसले। कालाजार किसके कारण होता है? राइट आंसर है परजीवी लिस्मेनिया डोनोवानी के द्वारा। एम एस डॉस क्या है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है एम एस डॉस। चांदी का कालापन किसके कारण होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड व सल्फर डाइऑक्साइड के कारण चांदी का कालापन होता है। कौन सा पादप हार्मोन है? तो जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन ये दोनों ही पादप हार्मोन है और ये आंसर विकल्प से यहाँ पर दिया गया है। सेंधा नमक का खनिज नाम क्या है? सेंधा नमक का खनिज नाम है रॉक सॉल्ट अथवा हेलाइट सोडियम क्लोराइड। ठीक है। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक क्या है? सही आंसर है जल, खनिज लवण, कार्बन डाइऑक्साइड तथा सूर्य का प्रकाश। क्या पर्यावरण को दूषित नहीं करता? आंसर है ओजोन परत की बढ़ती मात्रा। सुपर कंप्यूटर कौन सा है? आंसर है परम 8000। खसरा किस प्रकार का रोग है? तो खसरा विषाणु जनित रोग है। वाहनों में दूरी मापक यंत्र लगा होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसको बोला जाता है ऑडोमीटर। एसी को डीसी में कौन परिवर्तित करता है? तो एक रेक्टिफायर एसी को डीसी में बदलता है। ध्वनि की गति ठोस से गैस माध्यम में जाने पर क्या होता है? घटती है। ये कैसी होती है? घटेगी। कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोशिका का ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। मॉडेम को किससे कनेक्ट किया जाता है? आंसर है टेलीफोन लाइन और नेटवर्क लाइन से। हार्ड डिस्क किस प्रकार का स्टोरेज है? आंसर है सेकेंडरी। नीला थोथा किसे कहते हैं? तो कॉपर सल्फेट CuSO4 को नीला थोथा कहते हैं। गर्भ में भ्रूण को पोषण कहां से मिलता है? आंसर है गर्भनाल से। महासागर की गहराई कौन से यंत्र से मापा जाता है? राइट आंसर है फैदोमीटर। वोलेटाइल मेमोरी कौन है? तो यह है रैम। सबसे तेज मारक क्षमता वाली मिसाइल कौन सी है? सही आंसर है ब्रह्मोस। स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन की खोज किसने की थी? सही आंसर रहेगा एडवर्ड जेनर ने। आवर्त सारणी किसने दी थी? तो आवर्त सारणी को दिया है मेंडलीफ ने। माइक्रोचिप किससे बनाई जाती है? याद रखिएगा माइक्रोचिप सिलिकॉन से बनाई जाती है। महिलाओं में कौन सा सेक्स हार्मोन होता है? तो इसका नाम होता है एस्ट्रोजन। जब धान की कटाई होती है तो कौन सी गैस निकलती है? राइट आंसर है मीथेन। सीपीयू को कंट्रोल कौन करता है? आंसर है कंट्रोल यूनिट। मानिक या मनिकी अथवा रूबी किसका ऑक्साइड होता है? तो ये होता है एल्यूमिनियम का। छड़ और शंकु मानव शरीर के किस अंग में होते हैं? आंसर है आंख में।
जोड़ों के मध्य में जो फ्लूइड पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है साइनोबियल फ्लूइड। राना टिग्रीना किसका वैज्ञानिक नाम है? आंसर है मेढक का। सीसे का संकेत क्या है? यानी कि सीसे का संकेत होता है पीबी। हाइग्रो हाई सॉरी हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का ये। हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता को मापा जाता है। जूल किसका मात्रक है? तो जूल मात्रक होता है ऊर्जा का। नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? नमक का रासायनिक सूत्र होता है NaCl। कैट फैमिली का नाम क्या है? तो कैट फैमिली का नाम क्या है? तो आंसर है फेलिडई। हेक्साडेसिमल में नंबर होते हैं तो जीरो से नौ और ए से एफ तक। रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन मदद करता है? सही आंसर है विटामिन के। क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है? तो सभी स्वपोषी हरे पौधों में क्लोरोफिल पाया जाता है। कंप्यूटर की स्पीड किस पर निर्भर नहीं करती? आंसर है ग्राफिक्स कार्ड के साइज पर। उपग्रह कहां से लॉन्च होती है? भारत में उपग्रह कहां से लॉन्च होती है? आंसर है श्रीहरिकोटा से। लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है? आंसर है प्रोपेन और ब्यूटेन। उन्नीस सौ चौरासी की भोपाल गैस त्रासदी किस फैक्ट्री में हुई थी? तो ये फैक्ट्री थी यूनियन कार्बाइड की। चंद्रयान फर्स्ट के लॉन्चिंग समय इसरो के चेयरमैन कौन थे? तो उनका नाम था जी माधवन नायर। ब्रह्मोस प्रक्षेपास्त्र भारत और किस देश ने किस देश ने मिलकर बनाया? सही आंसर है रूस। ई पी आर ओ एम का फुल फॉर्म क्या है? आंसर है erasable programmable read on memory. Chandrayaan first किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? आंसर है P S L V C one से। एक हजार चौबीस एम बी किसके बराबर होता है? ये होता है एक जीबी के बराबर। कौन सा लेंस बीच में पतला और किनारों पर मोटा होता है? राइट आंसर है अवतल। उन्नीस सौ अंठानवे में कितने पोखरण परीक्षण हुए थे? राइट आंसर है पांच। Z N S O four seven H two क्या कहलाता है? तो ये होता है सफेद थोथा का रासायनिक सूत्र। C A S O four two H two O का टू एच टू ओ क्या कहलाता है? आंसर है जिप्सम। नवजात शिशु में हड्डियां कितनी होती हैं? सही आंसर है तीन सौ। चंद्रयान टू के इंजन का वाट वाट है तो देखिए विक्रम लैंडर पचास पाँच सौ साठ वाट, प्रज्ञान रोवर पचास वाट। बर्ड फ्लू के वायरस का नाम क्या है? तो बर्ड फ्लू के वायरस का नाम है एच फाइव एन वन।
किस विलयन में विद्युत का चालन नहीं होगा? सही आंसर है कार्बनिक विलयन में। किसमें? कार्बनिक विलयन में। चंद्रयान फर्स्ट का संपर्क इसरो से कब टूटा था? आंसर है 29 अगस्त 2009। 30 अगस्त 2009 को औपचारिक रूप से इसे समाप्त कर दिया गया। रैम किस प्रकार की मेमोरी है? आंसर है अस्थायी। ग्रेफाइट में कार्बन के संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर है तीन। स्तनधारी में हृदय के कितने कोष्टक होते हैं? सही आंसर है चार। मानव शरीर के किस अंग में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है? आंसर है हृदय और मस्तिष्क में। भारत में अमेरिका कितने न्यूक्लियर प्लांट लगाएगा? राइट आंसर है छह। केंद्रीय कैबिनेट ने जीएसएलवी फेज फोर प्रोग्राम के तहत कब तक फाइव जियो ऑर्बिट सैटेलाइट लॉन्च करने हेतु तीन हजार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की है? सही आंसर है 2021 से 2024 तक। पेनिसिलिन क्या है? तो ये एक फंगस यानी कि कवक है। एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एलपीजी का फुल फॉर्म होता है liquefied liquid liquefied petroleum gas. Yeast में सर्वाधिक पाया जाने वाला विटामिन कौन सा है? सही आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व। आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है? तो उनका नाम है एलन टर्गे टरिंग टरिंग। पहला परमाणु परीक्षण कब हुआ? आंसर है 18 मई 1974 को। वातावरण में किसके मौजूद होने से हे फीवर यानी कि एल, एलर्जिक रिनिटिस यानी कि परागज ज्वार होता है? तो ये होता है पराग के होने से। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? सही आंसर है दूरी की। किसकी? दूरी की। नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? राइट आंसर है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा। प्राकृतिक गैस का भंडार किस देश में सबसे ज्यादा है? सही आंसर है रूस और सेकंड नंबर पर है ईरान। एचआईवी वायरस के कारण होने वाला रोग कौन सा है? तो देखिए एचआईवी वायरस के कारण एड्स रोग होता है। कौन सा? एड्स। एप हेंड्रा पादप किस वंश का है? तो ये है जिम्नोस्पर्म का। प्रोटियम में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो प्रोटियम में प्रोटियम में न्यूट्रॉन की संख्या होती है शून्य। झूठ पकड़ने वाली मशीन कौन सी है? तो पॉलीग्राफ झूठ पकड़ने वाली मशीन है। इकोलॉजी शब्द किसने दिया? अर्नेस्ट हेकेल ने दिया है इकोलॉजी शब्द। हॉस्पिटल के कचरे के निपटान का सबसे सही तरीका कौन सा है? तो इसको बोलते हैं भस्मीकरण। ठीक है, क्या कहते हैं? भस्मीकरण हिंदी में।
चांदी को हवा में खुला छोड़ने पर काली क्यों पड़ जाती है? सही आंसर है हाइड्रोजन सल्फाइड से क्रिया करने के कारण ये काली पड़ जाती है। थायरोक्सिन हार्मोन के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व है। राइट आंसर है आयोडीन। कंप्यूटर में मेनू सॉरी मेनू मेनू क्या प्रदर्शित करता है? तो ये करता है कमांड को प्रदर्शित। आधुनिक प्रिंटर की स्पीड किस इकाई में मापी जाती है? तो ये पेज पर पेज पर मिनट में मापी जाती है। आउटपुट डिवाइस कौन सा नहीं है? आंसर है स्कैनर। ठीक है, ये इनपुट है, विकल्प से आंसर आया है। किस विटामिन की कमी से आंखों में कलर ब्लाइंडनेस होती है? आंसर है विटामिन ए। जीपीएस से संबंधित सही कथन क्या है? राइट आंसर है दोस्तों इसका, यह एक संयुक्त राज्य अमेरिका सरकार के स्वामित्व और संयुक्त राज्य अमेरिका अंतरिक्ष बल द्वारा संचालित उपग्रह आधारित रेडियो नेविगेशन प्रणाली है। भारत में कौन सी फसल को अनुवांशिकी संशोधित खेती करने की अनुमति है? आंसर है बीटी कपास। मरकरी का सामान्य नाम क्या है? सही आंसर है क्विक सिल्वर। सोडा वाटर में कौन सी गैस होती है? राइट आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। भारी जल का उपयोग किसमें होता है? सही आंसर है न्यूक्लियर रिएक्टर में। विश्व का सबसे बड़ा पेड़ कौन सा है? तो उसका नाम है कैलिफोर्नियम रेडवुड्स। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस मुक्त होती है? आंसर है ऑक्सीजन। कोशिका की ऊर्जा की इकाई है, कोशिका की ऊर्जा की इकाई है एटीपी। किसी तरल में उपस्थित ठो, ठोस कणों का जमीन में आकर बैठ जाना क्या कहलाता है? तो उसको बोलते हैं अवसादन। एंटोमोफिली पॉलिनेशन यानी कि एंटोमेफिली परागण किसके कारण होता है? तो ये होता है कीट के कारण। प्रकृति में धातु किस रूप में पाया जाता है? आंसर है अयस्क के रूप में। सबसे ज्यादा न्यूक्लियर रिएक्टर किस देश के पास है? आंसर है अमेरिका, 93। कौन सी हाई लेवल लैंग्वेज जो संख्यात्मक अभिकलन और वैज्ञानिक कंप्यूटिंग में प्रयोग होती है? तो इसका नाम है फोटोन फॉर्मूला ट्रांसलेशन। ठीक है, फुल फॉर्म है इसका। D2O भारी जल का उपयोग कहां पर होता है? आंसर है परमाणु भट्टी में शीतलक के रूप में। मलेरिया की वैक्सीन किसके द्वारा बनाई गई थी? सही आंसर है गैलेक्सो स्मिथ क्लाइन कंपनी के द्वारा। कौन सी गैस दहन में श्वसन में नाइट्रोजन के साथ ऑक्साइड बनाती है? आंसर है ऑक्सीजन। कोशिका का कौन सा भाग कोशिका के आंतरिक भाग को बाहरी वातावरण से अलग करता है? तो यह है कोशिका झिल्ली या फिर प्लाज्मा झिल्ली।
सबसे पहले किसने बताया कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन के कण धनावेशित कणों में धंसे रहते हैं? आंसर है जे जे थॉम्सन। कंप्यूटर में अनाधिकृत व्यक्ति या संगठन द्वारा डाटा के एक्सेस को रोकने के लिए किस प्रकार की सुरक्षा अथवा डाटा का प्रयोग किया जाता है? तो उसको बोलते हैं डाटा सिक्योरिटी। मॉनिटर का अन्य नाम क्या है? सही आंसर है BDU, visual display unit. Computer screen पर ब्लिंक करती एक तीर जो उस बिंदु को दिखाने के लिए चलती है जहां काम किया जा रहा है, इसे क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं कर्सर। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? सही आंसर है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। दंत रोग विशेषज्ञ दांतों के उपचार बड़ी छवि देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं? राइट आंसर है अवतल दर्पण का। किस पीएच में नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है? आंसर है सात से कम पीएच पर। कौन सा तत्व नहीं है? आंसर है सिलिका। उपा उपा स्थिर दर उपा स्थिरदार मछलियों में मछलियां कौन सी हैं? तो ये देखिए, पहली है शार्क हांगर और दूसरी दूसरी है संकुश। एंटी सैटेलाइट वेपन्स तकनीक हासिल करने वाला चीन तीसरा देश बना, तो प्रथम और द्वितीय कौन से देश हैं? तो देखिए, पहला है अमेरिका और दूसरा है रूस। भारतीय रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित दुनिया के सबसे छोटे अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? इसका नाम है स्पिरिट्स। सभी मच्छरों की प्रजाति उनके जीवन चक्र के दौरान चार अलग अलग चरणों से गुजरती है, उनका सही क्रम क्या है? तो देखिए, egg, larva, pupa and adult. ठीक है, कंप्यूटर की क्षमता, कंप्यूटर क्षमता की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है? तो ये है जेडबी विकल्प से, ठीक है, जेडाबाइट। एम एस एक्सेल 2010 में टोटल कितने कॉलम हैं? तो देखिए, इसमें है one zero four eight five seven six row और one six three eight four column. Survival of the fittest term किसके द्वारा दिया गया? तो ये दिया गया है चार्ल्स डार्विन के द्वारा। वायु कोष्ठिका का क्या अर्थ है? क्वेश्चन है, वायु कोष्ठिका का क्या अर्थ है? तो रुधिर वायु के ऑक्सीजन का अवशोषण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देता है। वंशागति के नियम यानी कि अनुवांशिकता का नियम किसने दिया है? तो ये दिया है जॉर्ज मेंडल ने। किसी परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन कहाँ होते हैं? तो देखिए, परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में होते हैं। अनुक्रमण तकनीक का उपयोग करके जीनोम की संरचना, कार्य एवं अनुक्रमण का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ये करते हैं जीनोमिक्स के अंतर्गत।
Cupcake, donut, eclair, froyo, ginger bread, honeycomb ये किसके वर्जन है? तो ये सब एंड्रॉयड वर्जन है, ठीक है। हेनरी बेकुरेल ने किसकी खोज की थी? तो हेनरी बेकुरेल ने रेडियोधर्मिता की खोज की थी। मांसाहारी पादप कौन सा है? मांसाहारी पादप कौन सा है? तो इसका नाम है घटपर्णी पौधे, पिच पिचर प्लांट्स, ठीक है, पिचर प्लांट भी कहते हैं इसको। कंप्यूटर में एक से अधिक ओपन प्रोग्राम में स्विच करने के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है? आंसर है एल्ट प्लस टैब। प्रिज्म परिक्षेपण में सबसे कम विचलन किस रंग का होता है? आंसर है लाल। किस प्रकार के पादप में बीज फलों के अंदर बंद बंद रहता है? आंसर है एंजियोस्पर्म में। एक ही स्रोत से आ रही दो अलग अलग छवियों को देखने वाला उपकरण क्या कहलाता है? इसको बोलते हैं स्टेरोस्कोप। क्या बोलते हैं? स्टेरोस्कोप। पानी की, पानी के शुद्धिकरण में सहायक होता है। आंसर है फिटकरी। फोरटॉन क्या है? तो ये एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है कंप्यूटर की। हंसाने वाली गैस कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। हंसाने वाली गैस ये है नाइट्रस ऑक्साइड, सूत्र है एन टू ओ। स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित होने वाला पहला भारतीय युद्धपोत कौन सा है? आंसर है I N S Godavari F twenty. W W W के आविष्कारक कौन है? आंसर है Tim Berners Lee, Robert Cailliau. P S L V X L C seventeen rocket से लॉन्च किया गया उपग्रह जी सैट वन टू किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है संचार उपग्रह से। उपभोक्ता तथा कंप्यूटर सिस्टम के बीच मध्यस्थता का मध्यस्थता का कार्य कौन करता है? तो ये करता है operating system. Red data book किससे संबंधित है? संकटग्रस्त प्रजातियों की सूची से संबंधित है रेड डेटा बुक। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आम का वैज्ञानिक नाम है मैगी मैंगीफेरा इंडिका। रेशम किससे प्राप्त होता है? तो रेशम कीट के लार्वा से प्राप्त होता है। ई बराबर एम सी स्क्वायर का फॉर्मूला किसने दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये दिया था अल्बर्ट आइंस्टीन ने। भुवन क्या है? तो इसरो द्वारा निर्मित एक सॉफ्टवेयर है दोस्तों भुवन, ठीक है। सुपर कंप्यूटर परम टेन थाउजेंड किसने बनाया था? आंसर है सी डेक ने 1998 में। बल का एसआई मात्रक क्या है? राइट आंसर है न्यूटन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ध्यान रखिएगा। द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो द्विनाम पद्धति के जनक है कार्ल लीनियस।
कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? तो साइ, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी कहलाता है कोशिका का अध्ययन। किस मानव अंग में अंकुर पाई जाती है? आंसर है छोटी आंत में। डिस्पर, डिस्पर्सन ऑफ लाइट यानी कि प्रकाश का परिक्षेपण की खोज किसने की है? आंसर है आइजैक न्यूटन ने। एनिक कंप्यूटर पर किस यूनिवर्सिटी में कार्य शुरू किया था? आंसर है यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिस, पेनिसवेलियनिया, पेनिसवेलानिया ने। ठीक है, कौन सी मिसाइल भारत और रूस दोनों के संयुक्त रूप से विकसित की गई? आंसर है ब्रह्मोस। कुल एवं स्पीसीज के बीच वर्गीकरण का कौन सा ऑर्डर आता है? तो इसके बीच में आता है वंश। स्टोरेज क्षमता का सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे बड़ा होता है टेराबाइट, फिर गीगाबाइट यानी कि जीबी, फिर मेगाबाइट एमबी, फिर, फिर इससे छोटा होता है केबी। ठीक है, मलेरिया की मेडिसिन कुनेन किस पेड़ की छाल से बनाई जाती है? आंसर है सिनकोना की छाल से। किस कार्बनिक यौगिक का प्रत्यय, प्रत्यय ए एल होता है? तो ये होता है एल्डिहाइड का। फास्फोरस की परमाणुकता कितनी है? आंसर है फास्फोरस के अणु की परमाणुकता चार होती है। पौधे में पानी का परिवहन किस ऊतक के द्वारा किया जाता है? सही आंसर है जाइलम ऊतक के द्वारा। किसके द्वारा? जाइलम ऊतक के द्वारा। कल्पना चावला जिस अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष में गई थी उसका नाम क्या था? तो इसका नाम था स्पेस शटल कोलंबिया इन 1997। रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीकरण का क्या मतलब है? आंसर है तत्व या यौगिक से ऑक्सीजन का संयोग। प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है? आंसर है क्वाशियोरकोर और मरास्मस, ये दोनों ही प्रोटीन की कमी से होते हैं। कौन सा पर्सनल कंप्यूटर नहीं है? आंसर है मेन फ्रेम। जीपीएस द्वारा पृथ्वी का एक पूर्ण कक्षा के चक्कर लगाने के लिए अनुमानित समय कितना है? तो ये है ग्यारह घंटे अंठावन मिनट। कौन सा समूह कशेरुकी नहीं है? आंसर है मोलास्का। किस शाखा के अंतर्गत फल, सब्जी, अनाज, फूल और पौधे की कृषि का अध्ययन होता है? तो ये होता है हॉर्टिकल्चर में। आलू का कौन सा भाग खाया जाता है? सही आंसर है तना। समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध समतुल्य प्रतिरोध होता है, तो ये होता है वन, एक बटे आर, एक बटे आर बराबर one by R one plus one by R two plus one by R N. ठीक है, कौन सा सबसे कम अभिक्रियाशील है? आंसर है नियॉन। अक्रिय गैस 18 ग्रुप का तत्व है ये। सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर है? तो यह है कुडानुकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र, जो कि तमिलनाडु में है। विनजिप क्या है? तो विनजिप एक विंडोज प्रोग्राम है, ठीक है। CO2 से संबंधित सही कथन क्या है? तो देखिए, ठोस CO2 को शुष्क बर्फ कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। ओजोन क्षरण का कारण क्या है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन क्षरण का कारण है। मंगल ग्रह के गहरे आंतरिक भाग का अध्ययन करने के लिए नासा ने किस मिशन को लॉन्च किया? आंसर है इनसाइट। पत्तों का हरा रंग किस वर्णक के कारण होता है? आंसर है क्लोरोफिल के कारण। पैक्सीनिया ग्रेमिनिस कवक से किस फसल में ब्लैक रस्ट रोग होता है? तो सही आंसर है गेहूं में होता है, ठीक है। यदि लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है तो क्षमता पावर क्या होगी इसकी? तो ये होगी 4D। दुर्लभ अम्ल और प्रबल क्षारक की अभिक्रिया होने पर विलयन की प्रकृति कैसी होती है? तो ये होता है बेसिक सॉल्यूशन। कौन सी ग्रीन हाउस गैस के अंतर्गत आती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वाटर वेप यानी कि बाष्प, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide और क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन लॉन्च करने से पहले टेस्टिंग हेतु उसका कौन सा वर्जन जारी किया जाता है? आंसर है बीटा वर्जन। मलेरिया रोग किस परजीवी के कारण होता है? तो ये होता है प्लास्मा प्लास्मोडियम गण के प्रोटोजोआ के कारण। एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाला आकर्षण बल क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं ससंजक बल। शक्ति की एसआई यूनिट क्या है? आंसर है वाट। किस वर्णक की उपस्थिति के कारण शैवाल का रंग हरा होता है? सही आंसर है क्लोरोप्लास्ट। कौन अपनी रक्षा के लिए रंग बदलता है? सही आंसर रहेगा गिरगिट। हाथी द्वारा किस प्रकार की साउंड उत्पन्न की जाती है जो जमीन में संचरण करती है? तो ये होती है अवश्रव्य। संदेशों एवं सूचना को सुरक्षित तरीके से भेजने एवं प्राप्त करने के लिए भेजने वाले के संदेशों को कुटित किया जाता है ताकि तीसरा उसे कोई देख नहीं सके। तो ये है आपका क्रिप्टोग्राफी। उम्र ढलने के पश्चात नेत्र की समायोजन क्षमता का कम हो जाना किस दोष का लक्षण है? तो यह है जरा दृष्टि दोष। मानव द्वारा लार, उल्टी करना, रक्तदाब जैसी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण कौन सा पार्ट करता है? तो ये करता है मेडुला ओवला ओवलांगेटा।
प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है? आंसर है पेप्सिन एंजाइम। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन कहां पर होता है? तो ये होता है छोटी आंत में, ठीक है। सोनार का कार्य क्या है? साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग इसका फुल फॉर्म है। इसका कार्य है पराध्वनि तरंगों का उपयोग कर जल में डूबी वस्तु का पता करना तथा दूरी और वेग नापना। आइसोटोप समस्थानिक किसे कहते हैं? तो परमाणु संख्या समान और परमाणु द्रव्यमान जब भिन्न होते हैं तो इसको बोलते हैं समस्थानिक। न्यूटन के सेकंड गति के नियम का समीकरण क्या है? तो ये बराबर है F बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए, एफ से बल, एम से द्रव्यमान, ए से त्वरण, ठीक है। कैगा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो न्यूक्लियर पावर प्लांट कैगा कर्नाटक में है ये, ठीक है। नॉन वस्कुलर प्लांट गैर संवहनी पौधा कौन सा है? तो यह है ब्रायोफाइट्स मोसिस। लोग जिन्हें दूर की वस्तुओं को देखने में कठिनाई होती है लेकिन उन वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं जो पास हैं, तो इसके उपचार हेतु कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है अवतल लेंस। धात्विक गुणधर्म का सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले आता है लिथियम, फिर सोडियम, पोटेशियम, रूबियम और सीएस, ठीक है। एक कोशिका का बना भ्रूण क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं युग्मनज, युग्मनज। एप्पल किस प्रकार की सैटेलाइट है? तो एप्पल संचार सैटेलाइट है। कौन सा बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाला रोग है? आंसर है टाइफाइड, कालरा या हैजा। विकल्प से आंसर आया है ये, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर की स्पीड किसमें मापी जाती है? तो ये क्लॉक स्पीड हर्ट्स में मापी जाती है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसकी सहायता से मशीन भाषा में बदला जाता है? तो ये बदला जाता है बदला जाता है कंपाइल कंपाइलर की सहायता से। चलती हुई गाड़ी में संवेग परिवर्तन करने पर बल में परिवर्तन न्यूटन के किस नियम के तहत होता है? तो ये होता है न्यूटन के द्वितीय नियम के तहत। कौन सा पर्यावरण का घटक है? आंसर है स्थल, वायु, पादप एवं जल। मानव शरीर में लवण का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है? आंसर है प्लाज्मा के द्वारा। त्रिशूल किस प्रकार की मिसाइल है? आंसर है surface to air. I R N S S one G कौन से नंबर का नेविगेशन उपग्रह है? राइट आंसर है सेवेंथ। ग्लेरोसो सॉरी ग्लेसेरलो का I P I U P A C नाम क्या है?
ग्लिसरॉल का ग्लिसरॉल का आईयूपीएसी नाम है प्रोपेन वन टू थ्री ट्राईऑल। किसी फाइल को रीनेम करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो ये होती है F two. N A H C O three का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसे हम कहते हैं आम भाषा में बेकिंग सोडा। नेत्र किस रंग के लिए सबसे अधिक सुग्राह्य है? आंसर है पीले रंग के लिए। ई नाम किससे संबंधित है? तो यह है कृषि से। कौन सा एल्यूमिनियम का अयस्क है? राइट आंसर है बॉक्साइट। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा ये। जीन के अध्ययन को क्या कहते हैं? सही आंसर है जेनेटिक्स। स्कैनर किस प्रकार की डिवाइस है? तो स्कैनर इनपुट डिवाइस होती है। रोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? आंसर है K R four D eight five S one. Arjun वृक्ष की छाल किस बीमारी में प्रयोग की जाती है? सही आंसर है हृदय रोग, सर्दी, खांसी आदि में। पहला सुपर कंप्यूटर किसके लिए प्रयोग किया गया था? आंसर है अंतरिक्ष यात्री, मौसम भविष्यवाणी एवं ग्राफिक्स के लिए। जावा स्क्रिप्ट का आधिकारिक नाम क्या है? तो इसका आधिकारिक नाम है E C M A script. Tranquilliser दवा का उपयोग किसके लिए किया जाता है? सही आंसर है अवसाद, चिंता, भय, तनाव के लिए। कौन सी भारत की नाविकीय संचालित पनडुब्बी है? तो इसका नाम है I N S I N S Arihant. नाभिकीय भौतिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? सही आंसर है अर्नेस्ट रदरफोर्ड को। एमएस ऑफिस में control plus A shortcut key का प्रयोग किसके लिए होता है? तो ये होता है ऑल सिलेक्ट के लिए। कल्पना फर्स्ट क्या है? तो ये एक सैटेलाइट है। हमारे शरीर में शुद्ध रक्त के परिवहन का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? सही आंसर है धमनी के द्वारा। रेड पांडा का मुख्य भोजन क्या होता है? आंसर है बांस की पत्तियां। नाइट्रोजन का मेल्टिंग पॉइंट कितना है? आंसर है 196 डिग्री सी। मलेरिया के प्रसार के बारे में पता लगाने के लिए नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? तो ये मिला था रोनाल्ड रोस को 1902 में। कौन सी कंप्यूटर की भाषा है? तो देखिए कंप्यूटर की भाषा है Java, C plus plus, Python, Swift, C, P H P आदि। भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो इनका नाम है विजय भटनागर। एड्स का पूरा नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक्वायर्ड इम्यूनी डिफेंसी सिंड्रोम। हड्डियों के जॉइंट के बीच कौन सा तरल पदार्थ होता है? तो ये होता है स्नोवेल।
स्नोवेल। रेटिनॉल किसका विज्ञान विटामिन नाम है? तो यह है विटामिन ए का। वायरस का पूरा नाम क्या होता है? तो देखिए vital information resource under siege. Laser का पूरा नाम क्या है? तो देखिए light amplification by stimulated emission of radiation इसका फुल यानी कि पूर्ण रूप है किसका? लेजर का। इंसुलिन का कार्य शरीर में क्या काम होता है? तो देखिए इंसुलिन का काम है ब्लड शुगर को ऊर्जा में बदलना। हृदय से किडनी तक ब्लड किसके माध्यम से आता है? तो यह आता है हेपेटिक वेनिस के साथ के के द्वारा आता है, ठीक है। गूगल ड्राइव ड्रॉप बॉक्स किससे संबंधित है? तो फाइल स्टोरेज अथवा फाइल होस्टिंग सर्विसेज के से संबंधित है ये। पेरीफेरल डिवाइस का क्या कार्य होता है? तो बाहरी रूप से कंप्यूटर सिस्टम से जुड़ी डिवाइस है ये। लेन का क्या कार्य होता है? तो एक कॉमन संचार लाइन द्वारा कंप्यूटर को आपस में जोड़ना लेन का ये कार्य है। कौन सा जैविक उत्प्रेरक है? आंसर है एंजाइम और हार्मोन्स, ये दोनों ही जैविक उत्प्रेरक हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव यानी कि मनुष्य के शरीर का तापमान कितने सेल्सियस होता है? राइट आंसर है सैंतीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस। आवर्त सारणी में कौन सा तत्व पहले स्थान पर है? आंसर है हाइड्रोजन। पुष्प में रंग किस पिगमेंट के कारण होता है? तो ये होता है एंथोसाइनिन के कारण। नाभिकीय भौतिकी के जनक के रूप में किसको जाना जाता है? सही आंसर है अर्नेस्ट रदरफोर्ड को। गुरुत्वाकर्षण के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? राइट आंसर है आइजैक न्यूटन ने सोलह सौ सतासी में। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए किसकी आवश्यकता होती है? सही आंसर है सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल। सोडियम को खुले में रखने पर किसके साथ अभिक्रिया करके जलता है ये? तो ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन के साथ। गर्भाशय से कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? सही आंसर है ऑक्सीटोसिन। कौन सा अंतःस्रावी ग्रंथि है? सही आंसर है एड्रेनाल पिट्यूटरी थायराइड। उत्तर सभी, ठीक है। और ये देखिए ऑप्शन में होंगे सभी, इसलिए सभी आंसर है, ठीक है। तीन ऑप्शन होंगे और तीनों ही सही हैं, इसलिए सभी आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा आहार नाल का हिस्सा नहीं है? आंसर है लीवर, विकल्प से। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? यूजर व कंप्यूटर सिस्टम के बीच कार्य करने वाला एक अन्य कंप्यूटर प्रोग्राम का संचालन। भारत का पहला उपग्रह लॉन्च व्हीकल कौन सा था? तो ये था एस एल वी थ्री।
किस गुणसूत्र के मिलने से लड़की का जन्म होता है? राइट आंसर है एक्स एक्स। ई थ्री हंड्रेड किस विटामिन से संबंधित है? सही आंसर है विटामिन सी। कौन सा आउटपुट डिवाइस है? राइट आंसर है मॉनिटर, प्लॉटर और प्रिंटर। अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो देखिए अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था ग्रेगर जॉन मेंडल ने। पहला होमो सेपियंस कहां पाया गया? आंसर है अफ्रीका, मोरक्को में। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत है नाभिकीय संलयन। दृश्य तरंगों की खोज किसने किया था? आंसर है सर विलियम हार्शेल ने। कौन सा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है? राइट आंसर है बैटरी। तंत्रिका तंत्र की इकाई क्या है? सही आंसर है न्यूरॉन। पृथ्वी सम्मेलन के लिए पेरिस समझौता कब हुआ था? राइट आंसर है 2015 में। किस रंग में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया न्यूनतम होती है? आंसर है हरा, क्लोरोफिल के कारण। गुरुत्वाकर्षण बल का मान सर्वाधिक कहां पर होता है? गुरुत्वाकर्षण बल का मान सर्वाधिक कहां पर होता है? तो ये होता है ध्रुवों पर। संकर बीजों के प्रयोग से तिलहन फसलों के उत्पादन पर जो प्रभाव पड़ा है वह किस क्रांति से संबंधित है? तो यह है पीली क्रांति से संबंधित। समुद्र की निगरानी के लिए इसरो द्वारा लॉन्च सैटेलाइट कौन सा है? आंसर है ओशियन एस ए टी। वन संरक्षण अधिनियम कब आया था? राइट आंसर है 1980 में। दूरदृष्टि दोष के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं? राइट आंसर है आपका उत्तल लेंस का। चंद्रयान मिशन को कहां से लॉन्च किया गया? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था चंद्रयान मिशन को। केबी, टीबी, जीबी और एमबी को बढ़ते हुए क्रम में लगाइए, यानी कि किलोबाइट, टेराबाइट, गीगाबाइट और मेगाबाइट को बढ़ते हुए। तो देखिए बढ़ता हुआ क्रम सबसे देखिए बढ़ते हुए क्रम में लगाना है तो सबसे छोटा होता है केबी, इसके बाद बड़ा कौन सा आएगा, फिर बड़ा है इससे एमबी, एमबी से बड़ा है जीबी, जीबी से बड़ा है टीबी, ठीक है, यानी कि टेराबाइट। सीपीयू क्या होता है? तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है CPU. N two O, methane, sulphur dioxide और सी ओ टू में से विषम चुनिए। सही आंसर है एस ओ टू। बाकी सब ग्रीन हाउस गैस हैं क्योंकि, ठीक है। भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए? राइट आंसर है 26 अगस्त 2002 को। मानव नेत्र में प्रकाश किरणों को कौन नियंत्रित करता है? आंसर है इरिस। चंद्रमा की कक्षा पर पहुंचने वाला पहले सैटेलाइट का नाम क्या है? तो उसका नाम है लूना 10।
कॉपी और पेस्ट के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं? राइट आंसर है कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस वी। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वनस्पति विज्ञान के जनक हैं थियोफ्रेस्टस। मनुष्य के किडनी का वजन कितना होता है? तो 150 से 170 ग्राम किडनी का वजन होता है मनुष्य की। जीव द्रव्य का नाम किसने दिया था? आंसर है पुरकिंजे ने। कितने पेटाबाइट एक एक्साबाइट होते हैं? आंसर है 1024। नरोरा पावर प्लांट कहां पर स्थित है? तो ध्यान रखिएगा, नरोरा पावर प्लांट उत्तर प्रदेश में है। तत्व की परमाणु संख्या किसके बराबर होती है? तत्व की परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। साढ़े तीन इंच की फ्लॉपी डिस्क की भंडारण क्षमता कितनी होगी? आंसर है 1.44 एमबी। कौन सा उभयचर है? आंसर है मेढक। विकल्प सी आंसर आया निकलकर, ध्यान रखिएगा। लोहे को जंग से बचाने के लिए किसका लेप चढ़ाया जाता है? आंसर है जिंक का। किस पादप हार्मोन की सांद्रता शीर्ष पर सबसे अधिक व जड़ के पास सबसे कम होती है? तो यह है ऑक्सिन। कीट श्वसन किससे करते हैं? आंसर है ट्रैकिया से। कौन सी बैलिस्टिक मिसाइल है? राइट आंसर है पृथ्वी। किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। जीवधारियों के समूह का वर्गीकरण की सबसे बुनियादी श्रेणी कौन सी है? तो यह है जाति, यानी कि स्पीसीज। आंख व त्वचा के लिए कौन सा विटामिन सर्वाधिक लाभ, लाभप्रद है? तो यह है विटामिन ए। PROM का पूरा नाम क्या है? तो programmable, programmable read only memory इसका फुल फॉर्म होता है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का कार्य क्या है? आंसर है नाभिकीय ऊर्जा के शांतिपूर्ण प्रयोग को बढ़ावा देना। ईसीजी का पूरा नाम क्या है? तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी इसका फुल फॉर्म होता है। दंत क्षय किसके कारण होता है? तो स्ट्रेट, स्ट्रेटो, स्ट्रेप्टोकोकस और लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण होता है। कोशिका में आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? सही आंसर है लाइसोसोम को। किसे? लाइसोसोम को। ट्रैकिया किसका पार्ट है? तो यह है श्वसन तंत्र का पार्ट।
छोटी आंत के अंदर काफी मात्रा में अंगुली नुमा संरचना उपस्थित रहती है, उसे क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं बिली। किसी बीज के अंकुरण में जड़ नीचे की ओर और तना और तना शाखा ऊपर की ओर जाती है, जड़ नीचे की ओर किस गुरुत्वाकर्षण के कारण जाती है? तो ये जाती है जियोट्रोपिज्म के कारण। आकाश मिसाइल किस प्रणाली पर आधारित है? सही आंसर है जमीन से हवा पर। वो तरल पदार्थ जो केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच पाया जाता है क्या कहलाता है? तो उसको बोलते हैं कोशिका द्रव। लाल लाल लिटमस पत्र को किस रंग में बदल देता है? सही आंसर है नीले में। चंद्रयान सेकंड के ऑर्बिटर ने किस गैस का पता लगाया है? आंसर है ऑर्गन, ऑर्गन गैस का, या आप इसको आर्गन भी कह सकते हैं। प्राथमिक मेमोरी कौन सी है? सही आंसर है रैम। रैम कैसी है? प्राथमिक मेमोरी होती है। 2007 में टाटा ग्रुप द्वारा किस सुपर कंप्यूटर को विकसित किया गया था? तो इसका नाम था एका। सबसे छोटी हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है कान में, इसको बोलते हैं स्टेपीज। सोनार का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? जल के भीतर वस्तुओं का पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग करते हैं। नाभिकीय ऊर्जा में किसका प्रयोग किया जाता है? तो नाभिकीय ऊर्जा में यूरेनियम प्लस प्लूटोनियम का प्रयोग किया जाता है। कोबोल भाषा पहली बार कौन सी पीढ़ी में प्रयोग की गई थी? आंसर है दूसरी पीढ़ी में। एक्सरे की खोज किसने की? तो विल्हेम रोएंटजेन ने अठारह सौ पंचानवे में एक्सरे की खोज की। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? सही आंसर है डायनामो के द्वारा। स्किन कैंसर किस कारण होता है? तो ये होता है पराबैंगनी किरणों के कारण। एक टेराबाइट में कितने गीगाबाइट यानी कि जीबी होते हैं? तो ये होते हैं एक हजार चौबीस जीबी। किस रंग का प्रकाश संश्लेषण की दर सर्वाधिक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये होती है लाल रंग की। कमरे के तापमान पर कौन सी गैस पीले रंग की होती है? आंसर है क्लोरीन। सिन गैस किसका मिश्रण होती है? राइट आंसर है हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड का। पहला क्वांटम सैटेलाइट किस देश ने लॉन्च किया था? सही आंसर है चीन ने 2016 में। मानव शरीर की ऊर्जा किस इकाई में मापी जाती है? आंसर है कैलोरी में। किस पीएच वैल्यू में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे ज्यादा होती है? तो ये होती है पीएच फोर में। कंप्यूटर में पेस्ट करने की शॉर्टकट की कौन सी है? तो यह है कंट्रोल प्लस वी। एक बाइट में कितने बिट होते हैं? राइट आंसर है एट बिट। तिलचिट्टा एवं अन्य कीट में उत्सर्जन किसके माध्यम से होता है? तो ये होता है मेलपिगियन ट्यूब के द्वारा।
पहली पीढ़ी में बनाए गए कंप्यूटर का नाम क्या था? तो उसका नाम था एनिअक, यानी कि electronic numeric integrated calculator. Generator का काम क्या है? तो जनरेटर का काम है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। पेप्टिक अल्सर नामक बीमारी किसके कारण होती है? तो ये होती है बैक्टीरिया के कारण। इसरो के द्वारा space situational situational awareness control centre की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये की गई है बेंगलोर में। भारत का तीसरा पावर प्लांट कहाँ पर स्थापित किया गया था? आंसर है कलपक्कम, तमिलनाडु में, उन्नीस सौ चौरासी। तपेदिक रोग किसके कारण होता है? आंसर है बैक्टीरिया के कारण। माइक्रो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस इसका नाम है। बेकिंग सोडा में कौन कौन से तत्व शामिल हैं, होते हैं? आंसर है सोडियम, हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन। पृथ्वी की ऊपरी परत का नाम क्या है? सही आंसर है क्रस्ट, जिसे हिंदी में हम कहते हैं स्थलमंडल। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर है ट्रांजिस्टर का। कीबोर्ड किस प्रकार की डिवाइस है? तो कीबोर्ड इनपुट डिवाइस होती है। निपाह वायरस का वाहक कौन है? सही आंसर है चमगादड़। कौन सी बीमारी हवा से नहीं फैलती? राइट आंसर है हैजा। स्वाइन फ्लू का वाहक कौन है? तो यह है सुअर, और इस वायरस का नाम है एच वन एन वन। बल का एसआई मात्रक क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बल का एसआई मात्रक होता है न्यूटन। हाइड्रोजन के समस्थानिक ट्रिटियम में परमाणु क्रमांक व परमाणु द्रव्यमान का अनुपात कितना होता है? सही आंसर है एक अनुपात तीन। उबंटू किससे संबंधित है? तो यह है लिनक्स से। ऑफिस में कर्मचारियों के प्रयोग के लिए कंप्यूटर को किस नेटवर्क से जोड़ा जाता है? तो इसको जोड़ा जाता है इंटरनेट से। मानव शरीर में पाचन की शुरुआत कहाँ से होती है एवं समाप्त कहाँ पर होती है? तो देखिए, शुरुआत मुंह से होती है और समाप्ति छोटी आंत में। किस अंग की आकृति जे आकार की होती है? आंसर है पेट। रेडियो एक्टिविटी की इकाई क्या होती है? आंसर है क्यूरी और बेकवेरल। खुर वाले और जुगाली करने वाले स्तनधारी पशुओं के पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? आंसर है रूमेन। डीआरडीओ द्वारा परीक्षण किए गए बम का नाम क्या है? आंसर है ग्लाइड बम। पोन्स पोन्स वेरियोलाई शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो यह है मस्तिष्क से संबंधित।
प्रेजेंटेशन के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं? आंसर है एमएस पावर पॉइंट का। अमोनिया का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? तो अमोनिया का परमाणु द्रव्यमान है सत्रह। रॉबर्ट हुक द्वारा किसमें कोशिका की खोज की गई थी? आंसर है कार्क, पादप कोशिका में। पहली पीढ़ी के कंप्यूटर किस पर आधारित हैं? आंसर है वैक्यूम ट्यूब पर। कौन सा परमाणु ऊर्जा संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? राइट आंसर है नरोरा। किस हार्मोन के कारण पौधे की वृद्धि रुक जाती है? तो इसको बोलते हैं एब्सिसिक एसिड। प्रकाश वर्ष इनमें से किसकी इकाई होता है? राइट आंसर है लंबाई का। पौधे के विकास के लिए कौन सा हार्मोन जरूरी होता है? आंसर है ऑक्सीन। कंप्यूटर के फाइल को डिलीट करने के बाद वह कहाँ स्टोर होती है? तो ये होती है रिसाइकिल बिन में। किस किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो ये पाया जाता है बी ट्वेल्व में, जिसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन। किस तत्व का घनत्व सबसे ज्यादा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये होता है ओस्मियम। इसका परमाणु संख्या है छिहत्तर। ओजोन परत को किसमें मापते हैं? तो ओजोन परत को मापते हैं डॉब्सन में। दस निवल कितने बिट के बराबर हैं? तो ये चालीस बिट के बराबर है। कौन सा इनपुट डिवाइस है? तो कीबोर्ड माउस इनपुट डिवाइस है और ये आंसर विकल्प से लगाया गया है। E M I S A T किस प्रकार की सैटेलाइट है? तो ये है सैन्य परीक्षण सैटेलाइट। सुक्रोज में कार्बन के कितने परमाणु होते हैं? आंसर है बारह। कौन सा ग्लैंड वृद्धि तथा उपापचय की गति को नियंत्रित करता है? तो ये करता है थायराइड ग्लैंड। लाइसोसोम के भीतर कौन सा फ्लूइड पाया जाता है? तो उसको बोलते हैं काइटोसोल। परम 8000 किस वर्ष लॉन्च किया गया था? देखिए कंप्यूटर है और ये लॉन्च किया गया 1990 से इक्यानवे के बीच। कौन सा आयरन का अयस्क है? आंसर है मैग्नेटाइट, हेमेटाइट और लिमोनोटाइट। सीसा का अयस्क कौन सा है? सही आंसर है गैलेना। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा दाब का एसआई मात्रक होता है पास्कल। काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है गुजरात में है ये। कंप्यूटर में बाइट का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था बुच होल्ज ने जून 1956 में, ठीक है। सीपीयू की स्पीड को किसमें मापते हैं? सही आंसर है गीगाहर्ट्ज में।
अमीबा का विखंडन किसके द्वारा होता है? तो बाइनरी फिशन के फिशन के द्वारा होता है अमीबा का विखंडन। डाटा स्टोरेज के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो देखिए hard disk, floppy disk, CD, DVD और यूएसबी का। विद्युत आवेश को किसमें मापा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विद्युत आवेश को इलेक्ट्रोस्टेट में मापा जाता है। इंटरनेट व टेलीफोन को किसके द्वारा आपस में जोड़ा जाता है? आंसर है मोडेम के द्वारा। I N S A T INSAT किस प्रकार की सैटेलाइट है? तो ये संचार उपग्रह है। कंप्यूटर में लोगो क्या है? तो ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला है सी ए एस ओ फोर का होल ट्वाइस एच टू ओ। कौन सा रोग मच्छर के काटने से होता है? आंसर है फाइलेरिया, जिसको जो कि ब्लैक फ्लाई के द्वारा होता है। आई बी एम थ्री सेवन जीरो किस जनरेशन की कंप्यूटर है? तो यह है थर्ड जनरेशन की। आंवले में कौन सा विटामिन पाया जाता है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का। आंवला में दोस्तों पाया जाता है विटामिन सी। विभिन्न प्रजातियों के लिए रेड डाटा बुक किस संस्था द्वारा द्वारा बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है आई यू सी एन के द्वारा। खाद्य श्रृंखला में जब प्राथमिक से द्वितीय आहार को ग्रहण करता है तो कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? आंसर है दस प्रतिशत। रक्तचाप को कौन सी ग्रंथि नियंत्रित करती है? तो ये करती है adrenal gland and pituitary gland. जंतुओं के वर्गीकरण में सबसे छोटा पद क्या होता है? तो ये होता है जाति यानी कि स्पीसीज। जल का मॉलिक्यूलर मास क्या होता है? आंसर है अठारह। आवर्त सारणी में किसके आधार पर तत्वों का वर्गी वर्गीकृत किया गया है? आंसर है प्रोटॉन नंबर के आधार पर। लॉन्ग एरिया नेटवर्क किससे संबंधित है? तो यह है वेन से, डब्ल्यू ए एन वेन से। केंद्रक व कोशिका द्रव के बीच कौन सा द्रव पाया जाता है? सही आंसर है साइटोप्लाज्मा। पित्तरस कहां से स्रावित होता है? राइट आंसर है लीवर से। श्री शक्ति सैटेलाइट किस संस्था द्वारा लॉन्च किया गया? राइट आंसर है इसरो। मानव का वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस शब्द किसने दिया है? तो ये शब्द दिया है कार्ल लीनियस ने। 16 बिट्स में कितने रंग होते हैं? तो इसमें होते हैं पैंसठ हजार पांच सौ पांच सौ छत्तीस। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? तो ये झुकी हुई है तेईस दशमलव तीस डिग्री। कौन सी अदिश राशि नहीं है? देखिए विकल्प से आंसर आया है, आंसर है बल। बल एक सदिश राशि होती है। नींबू में साइट्रस कैंकर रोग किससे होता है? तो ये होता है जेनो जेंथोमोनस सिट्री जीवाणु के कारण। इसरो के वाणिज्यिक शाखा का नाम क्या है? सही आंसर है दोस्तों इसका एंट्रिक्स कॉरपोरेशन और एनएसएल यानी कि न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड।
वेब पेज का मुख्य पेज क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है होम पेज। आदि प्रारूप द्रुत प्रजनक रिएक्टर संयंत्र कहाँ लगाया गया है? तो ये लगाया गया है कलपक्कम तमिलनाडु में। दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? राइट आंसर है अवतल दर्पण का। बॉक्साइट किसका अयस्क है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बॉक्साइट है एल्यूमिनियम का अयस्क। भारत में जैव विविधता अधिनियम कब पारित हुआ? तो जैव विविधता अधिनियम भारत में 2002 में पारित हुआ था। ग्लूकोज में कार्बन के कितने अणु होते हैं? ग्लूकोज में कार्बन के होते हैं छह अणु। कितने? छह। वर्ल्ड फॉर्मेशन पेज लेआउट में बाय डिफॉल्ट क्या होता है? तो ये होता है नैरो मार्जिन। प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है C H three H eight. Phloem का पौधों में कौन सा कार्य होता है? तो ये, ये भोजन का संवहन करता है फ्लोएम। सबसे हल्की ऊन किस जानवर की होती है? तो लामा जानवर की ऊन सबसे हल्की होती है। वर्ड पेज में पूरे पेज के पैराग्राफ को फॉर्मेट के लिए शॉर्टकट की कौन सा है? तो यह है कंट्रोल प्लस एम। इसरो का न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स कहां पर है? तो इसरो का न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स हैदराबाद में है। विश्व की पहली कृत्रिम फाइबर कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व की पहली कृत्रिम फाइबर है नाइलॉन। आयरन, फ्लोरीन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन में विषम चुन, विषम चुनिए, तो इसमें विषम है आयरन। पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम क्या था? तो इसका नाम था एनिअक, ठीक है, फुल फॉर्म है electronic numeric integrated and calculator. Haryana में परमाणु संयंत्र कहां पर स्थापित स्थित है? सही आंसर है फतेहाबाद, 2014-15 में इसको लगाया गया। शर्करा के अवशोषण के लिए हार्मोन होता है, तो शर्करा के अवशोषण के लिए हार्मोन होता है इंसुलिन। ट्रैक बॉल किस प्रकार का डिवाइस है? ध्यान रखिएगा, ट्रैक बॉल एक इनपुट डिवाइस होता है। न्यूटन द्वारा गति के संबंध में कितने नियम प्रतिपादित किए गए? राइट आंसर है तीन। शकरकंद के किस भाग को खाया जाता है? तो याद रखिएगा, शकरकंद में हम जड़ को खाते हैं। ग्रीन गोल्ड प्लांट किसे कहा जाता है? तो बांस को कहते हैं ग्रीन गोल्ड प्लांट। समस्थानिक किसे कहते हैं? इंपॉर्टेंट परिभाषा है, एग्जाम में पूछ ली जाती है डायरेक्ट। परमाणु क्रमांक समान परंतु परमाणु भार में अंतर हो जब, तो उसको बोला जाता है समस्थानिक। चीन द्वारा किस सिद्धांत के ऊपर एक कृत्रिम सूर्य का निर्माण किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है नाभिकीय संलयन के ऊपर। कौन सा सीपीयू का सबसे महत्वपूर्ण भाग है? तो याद रखिएगा motherboard, A L U, earth logic, earth logic, earth logic unit होती है ये। अगला है सी you, resistance, catch इत्यादि, ठीक है। कंप्यूटर के उपयोग, प्रयोगकर्ता का पता कैसे लगाया जाता है? आंसर है आईपी एड्रेस से।
फेडोरा यूवोंटो किस ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित है? ये तो ये है लिनक्स से। 2017 में लॉन्च की गई पनडुब्बी कौन सी थी? तो इसका नाम है आईएनएस कलवरी, खादेरी एवं करंज। एक कंप्यूटर से दूर दूसरे कंप्यूटर में स्वतः जाने वाले वायरस का नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं ट्रॉन्सजन। क्या नाम है इसका? ट्रॉन ट्रो सॉरी ट्रोजन्स। मेरुदंड में कितनी हड्डियां पाई जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेरुदंड में हड्डियां पाई जाती हैं तैंतीस। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? तो ये बनता है जिप्सम से। सूत्र याद रखिएगा C A S O four two H two O. मानव शरीर में वसा का पाचन किसमें होता है? आंसर है छोटी आंत में। आंख में प्रकाश किसके द्वारा प्रवेश करता है? तो को कोरिनिया सॉरी कोर्निया के द्वारा सॉरी कोर्निया के द्वारा आंख में प्रकाश प्रवेश करता है। चिपको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये उत्तराखंड का एक पर्यावरण आंदोलन था, ठीक है। रक्त प्रवाह के लिए सबसे छोटी नलिका कौन सी है? तो यह है धमनी। आधुनिक विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? तो आधुनिक विज्ञान का जनक कहा जाता है गैलीलियो गैलील को। मानव शरीर का रक्तदाब कितना होता है? तो ये होता है एक सौ बस, एक सौ बीस से अस्सी एम एम। जनरेटर किस प्रकार की ऊर्जा को परिवर्तित करता है? तो देखिए, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है जनरेटर। कंट्रोल प्लस एक्स किसके प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो सिलेक्ट टेक्स्ट को कट करके किसी अन्य जगह पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस एक्स का प्रयोग करते हैं। मानव शरीर में सबसे बड़ी संधि कौन सी होती है? तो यह है घुटना। ग्लाइकोजन इनमें से कहां संचित होता है? तो ग्लाइकोजन लीवर में संचित होता है। लेजर व डॉट मैट्रिक्स किस प्रकार के प्रिंट किस के प्रकार हैं? तो यह है प्रिंटर के प्रकार। स्पेस एक्स द्वारा कुल कितने सैटेलाइट लॉन्च किए गए? देखिए रिकॉर्ड है ये, आंसर है 143, एक साथ। एम एस एक्सेल को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो स्प्रेड शीट के नाम से जाना जाता है एम एस एक्सेल को। सागा 2020 क्या है? सागा 2020 ये एक सुपर कंप्यूटर का नाम है। लाइटिंग कंडक्टर के समय कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो लाइट लाइटिंग कंडक्टर के समय नाइट्रोजन गैस उत्पन्न होती है। हिस्टोग्राम से किसे मापा जाता है? तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का डाटा मापा जाता है हिस्टोग्राम से। इसरो द्वारा किस रॉकेट से अमेजोनिया फर्स्ट सैटेलाइट को लॉन्च किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये किया गया P S L V D L C fifty one से। रोम किससे बना होता है? तो ये आईसी चिप का बना होता है। क्या? रोम। मौसम के संबंध में भविष्यवाणी के लिए कौन सा कंप्यूटर प्रयोग किया जाता है? आंसर है सुपर कंप्यूटर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स की एसआई यूनिट क्या है? राइट आंसर है बेवर। आवर्त सारणी में किस तत्व का घनत्व सबसे अधिक है? तो देखिए सबसे अधिक घनत्व है आवर्त सारणी में ओस्मियम का। किसका है? ओस्मियम का। पादप में जल व लवण परिवहन किस माध्यम से होता है? आंसर है जाइलम से। चंद्रयान टू में कितने पेलोड्स था? तो इसमें थे आठ।
तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया है? तो देखिए अष्टक नियम का प्रतिपादन किया जॉन न्यूलैंड्स ने। कब? 1865 में। डायलिसिस की प्रक्रिया किसे, किसको ठीक करने के लिए की जाती है? सही आंसर है किडनी, हिंदी में कहते हैं गुर्दा। किस पदार्थ में कैल्शियम कार्बोनेट उपस्थित नहीं है? तो ध्यान रखिएगा जिप्सम में C A S O four two H two इनका सूत्र है, इसमें कैल्शियम कार्बोनेट उपस्थित नहीं है। जल की स्थायी कठोरता किससे दूर की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल की स्थायी कठोरता को सोडियम कार्बोनेट मिलाने से दूर किया जा सकता है। सोने को शुद्ध करने के लिए कौन सा मिश्रण का प्रयोग किया जाता है? आंसर है एक्वारेजिया या फिर अम्लराज। भारतीय विज्ञान संस्थान के प्रथम भारतीय डायरेक्टर कौन थे? तो उनका नाम था सर सी वी रमन। समय याद रखिएगा 1933 से 1937। निकट दृष्टि दोष को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है। अफ्रीकी नींद की बीमारी किस मक्खी के काटने से होती है? तो ये होती है सीसी मक्खी के काटने से। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहां पर स्थित है? तो श्रीकोटा आंध्र प्रदेश में है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। द्रव में घर्षण को क्या कहते हैं? तो द्रव में घर्षण को कहा जाता है श्यानता। कार्बन डेटिंग विधि किसकी आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई जाती है? आंसर है जीवाश्म की। अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है? तो ये होता है लीवर, जिसको हिंदी में कहते हैं हम यकृत। शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? आंसर है तिल्ली, यानी कि स्प्लीन। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या है? तो यह है क्वांटोसोम। क्या है? क्वांटोसोम। शरीर में रक्त की सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? तो ये शरीर की को बीमारियों से बचाती हैं। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं, यानी कि चैम्बर? तो आंसर है टू, दो। मानव शरीर में रक्त से अवक्षानीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? आंसर है किडनी। 40 वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? तो यह है न्यूक्लियर रिएक्टर है ये एक। डायनामो का कार्य क्या है? तो देखिए डायनामो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में उत्पादन करता है, यानी कि बदलता है। पिच ब्लेड से कौन सी रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था? आंसर है रेडियम। गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है? तो देखिए उसकी त्वचा में मेलेनोफोर नामक असंख्यक रंग द्रव्य कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण यह अपना रंग बदलता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो यह है सेल्यूलोज। क्या है? सेल्यूलोज। समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय को क्यों नहीं, वार्षिक वलय क्यों नहीं होते? तो याद रखिएगा क्योंकि यहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है इसीलिए। वृद्ध अवस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत होता है? तो वृद्ध अवस्था का अध्ययन करते हैं हम जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत। डोलोमाइट किसका अयस्क है? तो डोलोमाइट है कैल्शियम का अयस्क। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? खट्टे फलों में पाया जाता है विटामिन सी। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र कहलाता है ऑडियोमीटर। क्या कहते हैं इसको? ऑडियोमीटर। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो देखिए जीवाणु के द्वारा होता है दूध खट्टा। श्वेत प्रकाश के वर्णक्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक प्रचलित होने वाला रंग कौन सा है? तो यह है बैगनी। कौन सा रंग है? बैगनी। दूध से दही बनने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? आंसर है लैक्टोबैसिल्स। क्या नाम है इसका? लैक्टोबैसिल्स। किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? तो देखिए किडनी यानी कि वृक्क के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो मनुष्य के मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है प्रामस्तिष्क। क्या कहते हैं इसको? प्रामस्तिष्क। सेरेब्रम भी कहते हैं इंग्लिश में। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? तो यह है रेखीय संवेग संरक्षण का उदाहरण। किसका? रेखीय संवेग संरक्षण का उदाहरण। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन था? तो हरगोविंद खुराना ने प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण किया था। चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का कारण क्या है? तो वहाँ सभी गैसों का वर्ग माध्य मूल वेग उनके पलायन वेग से अधिक होता है, इसीलिए चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। किस एक कोशिकीय शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष में खाद्य की समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है? तो इस, तो ये है क्लोरेला। क्या नाम है इसका? क्लोरेला। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्राकृतिक रबर है दोस्तों आइसोप्रीन का बहुलक। किसका? आइसोप्रीन का बहुलक है ये। द्रव की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? तो याद रखिएगा द्रव की चौथी अवस्था प्लाज्मा कहलाती है। प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र से की जाती है? आंसर है तप्त तार अमीटर से। किससे? तप्त ताप अमीटर से। प्रकाश तरंगों के किस गुण से उनके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है? आंसर है ध्रुवण, यानी कि पोलराइजेशन से। ठीक है। एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है? तो वलय वृत्त के केंद्र पर। ठीक है, कहाँ पर? वलय वृत्त के केंद्र पर। खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा क्या होता है? तो खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा कार्बन है। क्या है? कार्बन। ग्रह गति का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रह गति का सिद्धांत ये प्रतिपादित किया था केपलर ने। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर काम करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाइड्रोजन बम ये नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर? नाभिकीय संलयन पर। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रदरफोर्ड ने की थी दोस्तों प्रोटॉन की खोज। कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीन अवस्थाओं में पाया जाता है? तो पानी एक ऐसा पदार्थ है जो पृथ्वी पर तीन अवस्थाओं में पाया जाता है। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? तो देखिए हीरे के भार का मात्रक है कैरेट। ठीक है।
गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो गैल्वनीकृत लोहे पर होता है जिंक का लेप। भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? सही आंसर है सीवी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज करने के दिन के उपलक्ष्य में भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस के रूप में मनाते हैं। 7 नवंबर 1988 को भारत के किस महान वैज्ञानिक का जन्म दिन है? सही आंसर है सीवी रमन। ठीक है, डेट याद रखिएगा 7 नवंबर 1988। आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? आंसर है गोइटर यानी कि गल गलगंड। विद्युत मोटर का कार्य क्या है? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है क्या? विद्युत मोटर। पृथ्वी का औसतन घनत्व क्या है? तो पृथ्वी का औसतन घनत्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पांच दशमलव पांच ग्राम पर घन सेंटीमीटर होता है पृथ्वी का औसत। सूर्य सदैव पूरब में निकलता है क्यों? तो याद रखिएगा पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, इसी कारण सूर्य सदैव पूरब में निकलता है। पौधों में बाष्पो बाष्प उत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो इस यंत्र को बोलते हैं पोटोमीटर। क्या कहते हैं? पोटोमीटर। रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो P V three O four, P V three O four red lead का रासायनिक सूत्र होता है। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो कोलेन सॉरी कोलन में बैक्टीरिया द्वारा मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण होता है। डार्क एवेंजर क्या है? तो एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस है ये। क्या नाम है इसका? Dark Avenger. Phycology के तहत विज्ञान की किस शाखा का अध्ययन किया जाता है? तो देखिए फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन होता है। किसका? एल्गी का। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। मेनिनजाइटिस यानी कि तानिक शोध नामक रोग शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मेनिनजाइटिस ये होता है मस्तिष्क में। मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का प्रमुख कारण क्या है? आंसर है हिपेरिन की उपस्थिति के कारण मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता है। चाय बनाने के लिए विद्युत द्वारा केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? तो ये होता है कन्वेक्शन के द्वारा। किसके द्वारा? कन्वेक्शन के द्वारा। वृद्धों में चिकित्सीय शास्त्र अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं हम गैरियोट्रिक्स। क्या कहते हैं? गैरियोट्रिक्स। हाइपोग्लाइसेमिया क्वेश्चन है, हाइपोग्लाइसेमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो ये होता है ग्लूकोज की कमी से। H T L V second नामक वायरस से कौन सा रोग फैलता है? तो इससे फैलता है एड्स रोग। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि है पिट्यूटरी। एंजाइम मूलतः क्या है? तो देखिए याद रखिएगा, एंजाइम मूलतः प्रोटीन ही है। पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पित्त का निर्माण शरीर के यकृत में होता है। कहां पर? यकृत में। कृष्ण छिद्र यानी कि ब्लैक होल सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए ब्लैक होल यानी कि कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था एस चंद्रशेखर ने।
साइनोकोबालामिन क्या है? तो ये विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है। टेट्रा इथाइल लेड यानी कि टीईएल पेट्रोल में क्या मिलाया जाता है? तो इसमें एंटी नॉकिंग रेटिंग को बढ़ाने के लिए मिलाया जाता है। ठीक है, टेट्रा इथाइल लेड पेट्रोल में क्यों मिलाते हैं? तो एंटी नॉकिंग रेटिंग को बढ़ाने के लिए। हीरे की चमक होती है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा चमकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। आपेक्षिक आर्द्रता नापी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपेक्षिक आर्द्रता हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है तो ये वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से छोटा होता है रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब। पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पोलियो का टीका सर्वप्रथम तैयार किया जॉन्स साल्क ने। गोबर गैस में मुख्य संघटक क्या है? तो मीथेन गैस गोबर गैस का मुख्य संघटक होता है। न्यूटन पर किलोग्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो यह है त्वरण का, एक्सेलरेशन का, ठीक है, न्यूटन पर किलोग्राम। गोइटर नामक रोग शरीर में किसकी कमी के कारण होता है? तो ये होता है आयोडीन की कमी के कारण। वायरोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वायरोलॉजी नाम से ही पता चल रहा है वायरस, ठीक है, यानी कि विषाणु का अध्ययन किया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। सामान्य व्यक्ति का अनुशीलक रक्तदाब कितना होता है? तो ये होता है एक सॉरी अस्सी एम एम पारे पर। श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? आंसर है बैंगनी रंग का। कैलोमल क्या होता है? तो मर्क्यूरस क्लोराइड ही कैलेमल होता है, ठीक है। सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? सिंदूर का रासायनिक नाम है मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है, एच जी एस इसका सूत्र होता है। झूठा सोना क्या कहलाता है? तो देखिए प्रकृति में पाया जाने वाला आयरन सल्फाइड अथवा आयरन पाइराइट्स को झूठा सोना कहते हैं। पेनक्रियाटिक जूस में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो इसमें पाया जाता है ट्रिप्सिन एंजाइम। कौन सा? Trypsin enzyme. आंतों में प्रोटीन को अमीनो अम्ल में अपघटित करने वाला उत्प्रेरक होता है, तो ये होता है पेप्सिन एंजाइम। एस्ट्रोडी क्या है? तो ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाली जापानी एक्सरे उपग्रह है एस्ट्रोडी। ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे नहीं, इसका कारण? तो देखिए ध्रुव तारा पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होना इसका कारण है। मनुष्य में हृदय सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंदन यानी कि धड़कता है? तो ये धड़कता है बहत्तर बार, 72। स्फेग्नोमैनोमीटर नामक यंत्र से क्या मापते हैं? तो रक्तदाब यानी कि ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर को मापा जाता है स्फेग्नोमैनोमीटर से।
सन 1900 में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट नाम है ये, कार्ल लैंडस्टीनर। इन्होंने रक्त समूह यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज की थी। समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? तो जलों सॉरी जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण जल नीला दिखाई देता है समुद्र का। प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो प्रोटीन होता है नाइट्रोजन का प्रमुख यौगिक। इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इथोलॉजी में जानवरों के व्यवहार का अध्ययन व उनके सामान्य वातावरण में अध्ययन के बारे में बतलाया जाता है। किसमें? इथोलॉजी में। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान क्षेत्र की थी, वह कौन थी? तो उनका नाम है मैडम क्यूरी। इनको भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला था 1930 में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पर। पानी में सुई तो डूब जाती है जबकि भारी भारी समुद्र के जहाज तैरते रहते हैं, इसका कारण क्या है? तो ध्यान से सुनिएगा, जहाज के डूबे हुए भाग से हटाए गए पानी का भार सारे जहाज के बराबर होता है, इसलिए वह प्लावन करता है यानी कि तैरता है। सुई के द्वारा हटाया गए पानी का भार सुई के भार से कम होता है, जिससे सुई पानी में डूब जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्वदेश निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? तो उसका नाम है इनसेट टू ए। क्या नाम है? इनसेट टू ए। सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? सही आंसर है विटामिन डी। हेली पुच्छल तारा कितने वर्ष बाद दिखाई पड़ता है? तो ये हेली पुच्छल तारा दिखाई देता है छिहत्तर वर्ष के बाद। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ रात में सुरक्षित उड़ती है? आंसर है पराश्रव्य यानी कि अल्ट्रासोनिक तरंगों की सहायता से। एचआईवी विषाणु से कौन सा रोग होता है? तो देखिए एचआईवी विषाणु से यानी कि वायरस से एड्स नामक रोग हो जाता है। रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विटामिन के रक्त का थक्का जमने में सहायक विटामिन होता है। एम्पियर सेकंड मात्रक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एम्पियर सेकंड आवेश की मात्रा का मात्रक होता है। लाफिंग गैस है, तो देखिए नाइट्रस ऑक्साइड को ही लाफिंग गैस कहा जाता है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड को। बाह्य चुंबकीय प्रभावों से वैज्ञानिक यंत्रों की रक्षा की जाती है, तो लोहा कवर में रखकर, ठीक है। परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? आंसर है न्यूक्लियर संलयन। गामा किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? राइट आंसर है किसी प्रकार का नहीं होता है इस पर आवेश। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारण विधि का उपयोग करते हैं। सही आंसर है जीवाश्म की आयु का पता लगाने के लिए। शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शरीर का सारा रक्त किडनी यानी कि वृक्क की माध्यम से शुद्ध होता है। हाइड्रोफाइट किन्हें कहते हैं? तो जलीय पौधे को हाइड्रोफाइट नाम दिया गया है। दो समांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु के कितने प्रतिबिंब बनते हैं? आंसर है अनंत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा ये।
दो समांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो ये होता है दूसरा प्रतिबिंब। कौन सा? दूसरा। तेल का जल के तल पर फैल जाने का कारण क्या है? सही आंसर है तेल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम होना, होने के कारण ये इसके पर फैल जाता है। पेंसिल का लेड होता है तो पेंसिल का लेड बना होता है ग्रेफाइट का। किसका? ग्रेफाइट का। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन क्यों है? तो याद रखिएगा बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, इसी कारण से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1801 में किन वैज्ञानिकों वैज्ञानिकों ने किया था? सही आंसर है लेमार्क और दूसरे थे ट्रेविरिनस। क्या नाम इनका? ट्रेविरेनस। जीव विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक माना जाता है अरस्तु को। जीव विज्ञान की शाखा एपीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एपीकल्चर, तो इसके अंदर मधुमक्खी का पालन किया जाता है, ठीक है, एपीकल्चर के अंतर्गत। वनस्पति विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? वनस्पति विज्ञान के जनक माने जाते हैं थियोफ्रेस्टस। जीवन के उद्भव का आधुनिक जीव रसायन सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिया था ए आई ओपेरिन ने। चिकित्सा शास्त्र का जन्मदाता कौन है? चिकित्सा शास्त्र के जन्मदाता हैं हिप्पोक्रेटस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ध्यान रखिएगा ये। कौन सा जीव चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य करता है? आंसर है नील हरित शैवाल। चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चेचक के टीके का आविष्कार किया था एडवर्ड जेनर ने। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया है? तो चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया है नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत। स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया? आंसर है लेनी ने। टाइफाइड के जीवाणु की खोज किसने की थी? रोबर्थ ने। किसने? रोबर्थ ने टाइफाइड के जीवाणु की खोज की थी। बेरी बेरी रोग की चिकित्सा की खोज किसने की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेरी बेरी रोग की चिकित्सा की खोज की है आइजक मैन ने। किसने? आइजक रोग ने। रॉबर्ट हुक ने अपनी किस पुस्तक में कोशिका का नाम दिया है? आंसर है माइक्रो सॉरी माइक्रोग्राफिया में। क्वेश्चन है रॉबर्ट हुक ने किस पुस्तक में कोशिका नाम दिया? आंसर है माइक्रोग्राफिया में। विषाणु की खोज किसने और कब की थी? तो विषाणु की खोज की थी इवानोवस्की ने अठारह सौ बानवे में। वर्गिकी का जन्मदाता, वर्गिकी का जन्मदाता फादर ऑफ टेक्सोनोमी किसे कहा जाता है? सही आंसर है लीनियस को, कार्ल लीनियस को। हिटेकर के अनुसार समस्त जीवों को कितने जगत में वर्गीकृत किया गया है? सही आंसर है पांच, मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक और जंतु। सभी प्रो सॉरी सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीवाणु साइनोबैक्टीरिया तथा आर्की बैक्टीरिया को किस जगत में शामिल किया गया है? तो ये किया गया है मोनेरा वर्ग में। किसमें? मोनेरा वर्ग में।
पादप एवं जंतु के बीच स्थित युगलिना किस जगत में आता है? तो ये आता है प्रोटिस्टा युग, प्रोटिस्टा प्रोटिस्टा जगत में, ठीक है। किसे जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भौतिक आधार, जीवन का भौतिक आधार कहते हैं जीव द्रव्य को। सबसे लंबी कोशिका है, तो सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका तंत्र। माइटोकॉन्ड्रिया किस कोशिका में उपस्थित रहता है? तो ये रहता है यूकेरियोटिक में। किसमें? यूकेरियोटिक में। यूकेरियोटिक कोशिका में प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? तो ये होता है क्लोरोप्लास्टा में। किसमें? क्लोरोप्लास्टा में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है? तो कोशिका भित्ति बनी होती है दोस्तों सेल्यूलोज की। तारक काय के अंदर एक या दो कण जैसी रचना को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं सेंट्रियोल। क्या कहा जाता है? सेंट्रियोल। राइबोसोम किसके बने होते हैं? क्वेश्चन है राइबोसोम किसके बने होते हैं? तो राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन के बने होते हैं ये। किस वैज्ञानिक ने माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था? तो ये दिया है बेंडा ने। लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो डी डूबे ने की है दोस्तों लाइसोसोम की खोज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, डी डूबे ने। पत्तियों का पीला रंग किस कारण होता है? तो पत्तियों में कैरोटिन का निर्माण होने के कारण पत्तियों का रंग पीला हो जाता है। भोज्य पदार्थों का संग्रह करने वाला लवक कौन सा है? तो इसको बोलते हैं अवकरणी लवक। क्या कहते हैं? अवकरणी लवक। गाजर में कौन सा वर्णी लवक पाया जाता है? तो गाजर में वर्णी लवक है कैरोटीन। चुकंदर में कौन सा वर्णी लवक पाया जाता है? तो इसको, इसका नाम है बीटानीन। क्या नाम है? बीटानीन। क्रोमो सॉरी क्रोमेटिन किसका बना होता है? क्रोमेटिन किसका बना होता है? तो प्रोटीन एवं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड का बना होता है। मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं? आंसर है तेईस जोड़ी। चिंपैंजी में कितने गुणसूत्र होते हैं? राइट आंसर है चौबीस जोड़ी। बंदर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो बंदर में होते हैं इक्कीस। प्रत्येक गुणसूत्र में जेली के समान स्थित गाढ़े पदार्थ को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं मैट्रिक्स। क्या कहा जाता है? मैट्रिक्स। एडीनिन व थायमीन के बीच कितने हाइड्रोजन आबंध पाए जाते हैं? सही आंसर है दो। कितने? दो पाए जाते हैं। साइटोसिन या साइटोसिन व गुआनिन के बीच कितने हाइड्रोजन आबंध पाए जाते हैं? सही आंसर है तीन। कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम 1855 ईस्वी में किसने देखा था? तो ये देखा था बिरचाऊ ने। किसने देखा दोस्तों? बिरचाऊ ने। समसूत्री विभाजन को माइटोसिस नाम किस वैज्ञानिक ने दिया है? सही आंसर है बाल्थियर फ्लेमिंग ने। अर्धसूत्री विभाजन की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? सही आंसर है बीजमैन ने। किसने? बीजमैन ने। अर्धसूत्री विभाजन का सर्वप्रथम विस्तृत अध्ययन 1988 में किस वैज्ञानिक ने किया? सही आंसर है स्ट्रासबर्गर ने।
अर्धसूत्री विभाजन प्रथम विभाजन में कितनी अवस्थाएं होती हैं? इसमें होती है चार, prophase first, metaphase first, anaphase first और टेलोफेज फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, प्रोफेज फर्स्ट प्रावस्था कितनी उप अवस्थाओं में पूरी होती है? तो ये होती है पांच अवस्थाओं में। पहली है लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकीटीन, डिप्लोटीन, फिर है diakinesis. Crossing, crossing over, crossing over हमेशा किसके बीच होता है? जो तो ये होता है नॉन सिटर क्रोमेटिड के बीच। वे लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होते हैं क्या कहलाते हैं? तो उसको बोलते हैं अनुवांशिकी लक्षण। अनुवांशिकता का पिता किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अनुवांशिकता का पिता कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। किस वैज्ञानिक ने 1909 में सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किया? आंसर है जोहानसन ने। अनुवांशिकी संबंध प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपका पौधा था मटर का पौधा। किसका? मटर का। गुणसूत्रों में पाए जाने वाले अनुवंशिकता पदार्थ को क्या कहते हैं? आंसर है जीनोम। एस्केरिस में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? आंसर है दो। मच्छर में गुणसूत्र कितने होते हैं? आंसर है छह। मनुष्य में लगभग कितने अवशेषी अंग पाए जाते हैं? सही आंसर है सौ। सर्वप्रथम प्रकाश संश्लेषी जीव कौन से थे? आंसर है साइनोबैक्टीरिया। जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति की क्षमता होती है, यह किसका नियम है? यह है डार्विन का नियम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह कौन सा है? राइट आंसर है थैलोफाइटा। शैवाल का अध्ययन को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शैवाल के अध्ययन को बोलते हैं फाइकोलॉजी। फोराफाइरा, अल्वा, सरगासन, लेमिनोरिया और नोस्टॉक सॉरी नास्टॉक्स शैवालों का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो ये किया जाता है भोजन के रूप में। किसमें? भोजन के रूप में। लेमिनेरिया, फ्यूकस, एकलोनिया शैवाल का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है आयोडीन बनाने में। किसमें? आयोडीन बनाने में। अगला क्वेश्चन है, क्लोरेला, एस्टीटेबुलेरिया, बेलोनिया शैवाल का उपयोग किस रूप में किया जाता है? सही आंसर है अनुसंधान कार्यों में। एथलीट फूट रोग किस कवक के कारण होता है? तो ये होता है टीनिया पेडिस के कारण। गंजापन किस कवक के कारण होता है? तो ये होता है टीनिया कैपिटिस के कारण। दाद किस कवक के कारण होता है? तो दाद होता है ट्राइकोफाइटान लेस्कोसस लेस्कोसई के कारण। किस वैज्ञानिक ने कोलेरा तथा तपेदिक के जीवाणु की खोज की तथा रोग का जन्म सिद्धांत बताया? सही आंसर है रॉबर्ट कोच ने।
रेबीज का टीका तथा दूध के पाश्चुराइजेशन की खोज किसने की है? सही आंसर है लुइस पाश्चर ने। किन जीवाणुओं की कुछ जातियां वायु के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती हैं? तो देखिए इनके एक एक करके नाम पढ़ेंगे हम। एजोटोबैक्टर, दूसरा है एजोस्पाइरिलस, तीसरा है क्लोस्ट्रीडियम। ठीक है, शीत संग्रहगार में किस ताप पर सामग्री का संचय किया जाता है? तो ये होता है आपका तापमान 10 डिग्री से 18 डिग्री सी। विषाणु की खोज अठारह सौ बानवे में किस वैज्ञानिक ने की थी? सही आंसर है इवानोवस्की ने। जिस विषाणु में आरएनए अनुवांशिक आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं रेट्रो विषाणु। क्या कहते हैं? रेट्रो विषाणु। किस समूह के पौधे में मृदा अपवर्धन को रोकने में सहायता प्रदान करता है? सही आंसर है ब्रायोफाइट। सबसे छोटा अनावृत्ति बीज पौधा कौन सा है? सही आंसर है जैमिया पिग्मिया। क्या नाम है इसका? जैमिया पिग्मिया। जीवित जीवाश्म कौन कौन से हैं? तो देखिए साइकस, जिंगो बाइलोबा और मेटासिकाउ सिकोआ। जिंगो बाइलोबा को क्या कहते हैं? देखिए साफ कर दूं मैं इसको, अब क्लियर नजर आएगा। देखिए जिंगो बाइलोबा को क्या कहते हैं? तो मेडन हेयर ट्री कहते हैं इसको। क्या? Maiden hair tree. किसके बीजांड एवं नरयुग्म पादप जगत में सबसे बड़े होते हैं? राइट आंसर है साइकस के। साइकस को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो साइकस को अन्य नाम से जाना जाता है सागो पाम से। क्या? सागो पाम कहते हैं इसको। खाने वाला साबूदाना किससे बनाया जाता है? तो साइकस के तने से ही बनता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, खाने वाला साबूदाना। किस नग्न बीज के का, के पराग कण इतनी तादाद में होते हैं कि पीले बादल बन जाते हैं? आंसर है पाइनस। किन वृक्षों की लकड़ी में फर्नीचर बनाए जाते हैं? किन वृक्षों की लकड़ी से फर्नीचर बनते हैं? तो चीड़, सिकोया, देवदार और सप्रुस। तारपीन का तेल किस पेड़ से प्राप्त होता है? आंसर है चीड़ के पेड़ से। सेड्रस तेल किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो ये मिलता है देवदार के पेड़ से। सेडास्कास्ट तेल किस पेड़ से प्राप्त होता है? तो जूनिपेरस से मिलता है ये। चमड़ा बनाने तथा स्याही में क्या काम आता है? सही आंसर है टेनिन। रेजिन किस प्रकार के पौधे से निकाला जाता है? राइट आंसर है शंकु पौधों से। रेजिन का प्रयोग किसमें किया जाता है? रेजिन का प्रयोग बार्निश, पॉलिश तथा पेंट आदि में किया जाता है। लहसुन प्याज किस किस कुल के पौधे हैं? तो लिली एसी कुल के पौधे होते हैं लहसुन एवं प्याज। सुपारी, ताड़, नारियल, खजूर किस कुल के पौधे हैं? आंसर है पालमी। किसके हैं ये? पालमी। गेहूं, मक्का, बांस, गन्ना, चावल, ज्वार, बाजरा, रौ, जई किस कुल के पौधे हैं? तो ये हैं ग्रेमिनेसी कुल के पौधे। किसके हैं? ग्रेमिनेसी कुल के पौधे।
अगला क्वेश्चन है, जड़ पौधे के किस भाग से विकसित होती है? आंसर है मूलांकुर से। किससे? मूलांकुर से। गाजर की जड़ किस आकार की होती है? तो ये होती है शंकु आकार की। सलजम चुकंदर की जड़ किस आकार की होती है? ध्यान रखिएगा, सलजम चुकंदर की जड़ कुंभी रूपी होती है। कैसी? कुंभी रूपी। मूली की जड़ किस आकार की होती है? आंसर है तुर्क रूपी। तना पौधे के किस भाग से विकसित होता है? आंसर है प्राकुर से। पत्ती का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए, प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा भोजन बनाना पत्ती का मुख्य कार्य है। भूमिगत तने कंद का उदाहरण क्या है? राइट आंसर है आलू। भूमिगत तने घन कंद का उदाहरण है। आंसर है बंडा एवं केसर। भूमिगत तने शल्क कंद का उदाहरण क्या है? राइट आंसर है प्याज। भूमिगत तने प्रकंद का उदाहरण क्या है? राइट आंसर है हल्दी एवं अदरक। पुष्प में कौन कौन से भाग होते हैं? तो देखिए, बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग, जायंग, ये सभी पुष्प के भाग हैं। पुमंग किस प्रकार का जननांग होता है? तो ये होता है जर, सॉरी, नर जननांग होता है पुमंग। अगला है जायांग। जायांग किस प्रकार का जननांग है? तो ये है मादा जननांग। पौधे के किस भाग से, सॉरी, पौधे के किस भाग में एक या एक से अधिक पुंकेसर होते हैं? तो ये होते हैं पुमंग में। पुंकेसर में क्या पाए जाते हैं? आंसर है पराग कण। पौधे के किस भाग में अंडप होते हैं? आंसर है जायांग में। अंडप कितने भाग होते हैं? अंडप के कितने भाग होते हैं? तीन होते हैं। पहला है अंडाशय, वर्तिका और वर्तिकाग्र। निषेचित अंडा क्या कहलाता है? तो निषेचित अंडे को कहते हैं युग्मनज। केला, पपीता, नारंगी, अंगूर एवं अनानास किस प्रकार के फल हैं? तो ये हैं अनी, अनिषेक फल। कैसे हैं? अनिषेक फल। अमरूद, केला किस प्रकार के फल हैं? तो सरस फल होते हैं ये। कौन से? अमरूद और केला। स्ट्रॉबेरी रसभरी किस प्रकार के फल है? सही आंसर है पुंज फल होते हैं। कैसे? पुंज फल। कटहल, सहतूत किस प्रकार के फल है? आंसर है संघ्रादित फल। कुछ फलों के निर्माण के बाह्य दलपुंज, दलपुंज या पुष्पासन आदि भाग लेते हैं, ऐसे फलों को क्या कहते हैं? आंसर है असत्य फल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। सेब किस प्रकार का फल है? तो सेब असत्य फल होता है। सेब का खाने योग्य भाग कौन सा है? आंसर है पुष्पासन।
नाशपाती का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो नाशपाती का खाने योग्य भाग है पुष्पासन। समान उत्पत्ति संरचना एवं कार्यों वाली कोशिकाओं के समूह क्या कहते हैं इनको? तो इनको बोला जाता है ऊतक, यानी कि टिश्यू। पौधे के वर्धी क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो पौधे के वर्धी क्षेत्र को विभज्योतकी कहते हैं। क्या? विभज्योतकी ऊतक। जाइलम संवहनी ऊतक के मुख्य कार्य क्या है? आंसर है जल एवं खनिज लवणों का संवहन एवं यांत्रिक दृढ़ता प्रदान करना। अगला क्वेश्चन है फ्लोएम संवहनी ऊतक का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए, फ्लोएम संवहनी ऊतक का मुख्य कार्य है पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधों के अन्य भागों में पहुंचाना। क्लोरोफिल के क्वेश्चन है, क्लोरोफिल के कितने घटक होते हैं? तो ये होते हैं चार। पहला है chlorophyll A, chlorophyll B, carotene और जेंथोफिल। क्लोरोफिल के केंद्र में किस तत्व का एक परमाणु होता है? आंसर है मैग्नीशियम का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा ये। क्लोरोफिल प्रकाश में किन रंगों का ग्रहण करता है? आंसर है बैंगनी, नीला तथा लाल रंग का। प्रकाश संश्लेषण की संश्लेषण की दर किस रंग के प्रकाश में सबसे अधिक होती है? तो ये होती है लाल रंग के प्रकाश में। किसमें? लाल रंग के प्रकाश में। प्रकाश संश्लेषण की दर किस रंग के प्रकाश में सबसे कम होती है? तो सबसे कम होती है बैंगनी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। रासायनिक प्रकाशहीन प्रतिक्रिया क्लोरोफिल के किस भाग में होती है? आंसर है स्ट्रोमा में। पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है ओकिसन्स। ओकिसन्स की खोज सन 1880 में किस वैज्ञानिक ने की थी? आंसर है डार्विन ने। जीबरेलिन्स जीब्रेलिन्स की खोज 1926 ईस्वी में किस वैज्ञानिक ने की? आंसर है कुरोसावा ने। किसने की थी? कुरोसावा ने। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती है? आंसर है लोलक की लंबाई बढ़ जाने से आवर्तकाल बढ़ जाता है इसका, ठीक है, जिससे घड़ी सुस्त हो जाती है। ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री सी से कम ताप पर क्यों उबलता है? आंसर है क्योंकि वहां वायुमंडल दाब कम होता है, इसीलिए। पीतल मिश्र धातु है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीतल मिश्र धातु है जस्ता एवं तांबा की। गैसों के दाब ज्ञात करने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो देखिए गैसों का दाब ज्ञात किया जाता है मैनोमीटर से। Bhabha atomic research centre Trombay स्थित पांचवें न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम क्या है? तो इसका नाम है ध्रुव। अग्नाशयी रस में पाए जाने वाला एंजाइम ट्रिप्सिन प्रोटीन था पेप्टोन को किस में बदलता है? तो ये बदलता है छोटे पेप्टाइड्स में।
मनुष्य में दाद रोग के रोग कारक कवक का नाम क्या है? सही आंसर है माइक्रोस्पोरम। क्या नाम है इसका? माइक्रोस्पोरम। स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव से होता है? आंसर है विटामिन सी। सबसे भारी धातु कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे भारी धातु भारी धातु है ओस्मियम। विद्युत का सबसे अच्छा चालक क्या है? राइट आंसर चांदी। पोटेशियम का अयस्क कार्नेलाइट का सूत्र क्या है? तो देखिए कार्नेलाइट का सूत्र है K C L M G C L two six H two O. Uranium के नाभिकीय विघटन में अनंतता क्या प्राप्त होता है? तो इससे मिलता है सीसा। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ध्वनि को मापने की इकाई है डेसिबल। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं को मिश्रित करके बनाया जाता है? तो देखिए स्टेनलेस स्टील में लोहा, क्रीमियम और निकेल होता है। वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का क्या नाम है जिसपे शैवाल का अध्ययन होता है? तो देखिए शैवाल का अध्ययन हम करते हैं फाइकोलॉजी में। दूध से दही बनने वाले जीवाणु का नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं बैक्टीरियम लैक्टिसी एसिडाई। मधुमेह के रोगी के पेशाब में किसकी अधिकता हो जाती है? आंसर है शर्करा, यानी कि शुगर की। स्वचालित ब्रेक किस नियम के आधार पर बने हैं? तो ये बने हैं पारकेल के नियम के आधार पर। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? आंसर है कॉर्नबर्ग ने। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए हाइपो का रासायनिक नाम है सोडियम सोडियम थायोसल्फेट। गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गेहूं का वैज्ञानिक नाम है ट्रीटिकम एस्टिकम, ठीक है, ट्रीटिकम एस्टिकम तथा ट्रीटिकम क्लेगेयर। ऑक्जेनोमीटर से क्या मापा जाता है? आंसर है पौधों की रेखीय वृद्धि मापी जाती है इससे। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलने से कमरे के तापमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आंसर है ताप बढ़ जाता है। ताप बढ़ने पर अर्धचालक की चालकता क्या होती है? आंसर है ताप बढ़ने पर अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है। मनुष्य की श्रव्यता की सीमा कितनी है? तो यह है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। हरा कसीस का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो देखिए हरा कसीस का रासायनिक सूत्र F E S O four seven H two होता है और ये इंपॉर्टेंट है, सूत्र ध्यान रखिएगा। कैलोमल का रासायनिक नाम क्या है? कैलोमल का रासायनिक नाम है दोस्तों मर्क्यूरस क्लोराइड। क्या है? Mercurous chloride. हीरे की चमक का कारण क्या है? प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हीरे की चमक का कारण होता है। विद्युत तीव्रता का मात्रक है, विद्युत तीव्रता का मात्रक है न्यूटन पर किलोग्राम, न्यूटन बटे किलोग्राम, ठीक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टेको सॉरी टेकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है। भारी जल क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड को कहते हैं भारी जल।
ट्रैकोमा रोग किस अंग से संबंधित है? ट्रैकोमा रोग है आंख से संबंधित। हेपेटाइटिस बी का वायरस किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? आंसर है पीलिया। एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे है? तो नाड़ी संस्थान से संबंधित है एपिलेप्सी रोग। एबी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है? आंसर है ए, बी तथा ओ रक्त समूह के व्यक्ति से। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चेचक के टीके की खोज की थी एडवर्ड जेनर ने। दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किन तत्वों की कमी होती है? आंसर है आयरन तथा कॉपर की। सेलिंग प्रतिशत मूंगफली की गुणवत्ता ज्ञात करने का एक आधार है। सेलिंग प्रतिशत से क्या ज्ञात किया जाता है? आंसर है मूंगफली में दानों का प्रतिशत। विश्व का सबसे पुराना खदान कौन सा है? आंसर है जौ। किस बकरी को विश्व की दूध की रानी के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका नाम है सानेन। क्या नाम है इस बकरी का? सानेन। विश्व की दूध की रानी कहते हैं इसको। हस्तचालित चार काटने की मशीन में व्हील हील किस प्रकार के लोहे का बना होता है? तो ये बनता है ढलवा लोहा से। प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? आंसर है लगभग 90 ग्राम, सॉरी 90 कैलोरी। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या है? तो हीमोग्लोबिन के कारण मनुष्य का रक्त लाल होता है। मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस रंग अंग से स्रावित होता है? आंसर है आमाशय से। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों डार्विन। प्रोसेसर की गति किस मात्रक में मापी जाती है? आंसर है मेगाहर्ट्ज में। डीपीटी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? आंसर है टिटनेस, डिप्थीरिया तथा हुपिंग कफ से। मनुष्य, वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र का कितने समय होता है? आंसर है पॉइंट एट सेकेंड। मछलियों में श्वसन हेतु अंग कौन सा है? तो यह है गिल्स, जिसको हम कहते हैं क्लोम। क्या कहते हैं? क्लोम। वाटसन एवं क्रिक को जीव विज्ञान की किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? आंसर है डीएनए के डबल हेलिकल मॉडल की खोज के लिए। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? तो देखिए बैक्टीरिया की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की थी। विज्ञान की किस शाखा में एस एग्रोस्टोलॉजी में, सॉरी विज्ञान की शाखा एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो इसमें होता है घास का अध्ययन। किसमें? एग्रोस्टोलॉजी में। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? आंसर है कोलन में बैक्टीरिया द्वारा। पीडियाट्रिक्स का संबंध किससे है? तो बच्चों के रोग से संबंधित है पीडियाट्रिक्स। हाइपोग्लासीमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो ये होता है ग्लूकोज की कमी से, ठीक है, ग्लूकोज की कमी से।
अगला क्वेश्चन है, हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो हाइग्रोमीटर से मापते हैं हम आपेक्षिक आर्द्रता। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो हाइड्रोमीटर से आपेक्षिक घनत्व मापा, मापा जाता है। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो चीनी कार्बोहाइड्रेट है। किस खनिज को बेवकूफों का सोना कहते हैं? तो पाइराइट को बेवकूफों का सोना कहा जाता है। एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है तो बुखार कम करने के लिए एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है। मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूरोक्रोम के कारण मूत्र का रंग पीला होता है। हाइपोकोड्रिया क्वेश्चन है, हाइपोकोड्रिया बीमारी क्या है? देखिए, अपने स्वास्थ्य के विषय में असामान्य मानसिक चिंता की बीमारी ये होती है आपकी हाइपोकोड्रिया। नेत्रदान में रोगी में आंख के किस भाग का प्रतिरोपण यानी कि ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है? तो ये किया जाता है कॉर्निया का। पेलाग्रा रोग किसकी कमी के कारण होता है? आंसर है नियासिन की कमी के कारण। चंद्रमा के तल से आकाश का काला दिखना किस कारण होता है? तो ये होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। खसरा होने का कारक क्या है? तो वायरस के कारण होता है खसरा। सामान्य स्थितियों में हृदय से आने वाले रक्त का कितने प्रतिशत भाग गुर्दे को मिलता है? तो ये मिलता है 24 परसेंट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, कितना? 24 परसेंट। नाइलॉन प्लास्टिक्स के आविष्कारक कौन थे? आंसर है कार्थोथर्स का सॉरी कारोथर्स। उन्नीस सौ सैंतीस समय भी याद रखिएगा। रूटाइल किस धातु का अयस्क है? तो यह है टिटेनियम का। किसका? टिटेनियम का। लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम क्या है? तो लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम होता है litharge. Hindustan organic chemicals limited कहां पर स्थित है? तो महाराष्ट्र के कोलाबा में स्थित है ये। स्तनधारी प्राणियों में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस पशु में होता है? तो ये होता है वेल में। रेडियोएक्टिवता की इकाई क्या है? आंसर है बेक्यूरेल। ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? तो ध्वनि से संबंधित विज्ञान विज्ञान कहलाता है एकोस्टिक्स। इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा होती है तो पॉइंट फाइव वन एमईवी ये होती है इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा। प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक क्या होता है? आंसर है लक्स। ठीक है, प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक क्या है? लक्स। जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया? तो ये किया ए आई ओपेरिन ने। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एफ जी बेंटिंग ने इंसुलिन की खोज की थी। सुपर फॉस्फेट उर्वरकों का सूत्र है, तो इसका सूत्र है C A H two P O four का होल ट्वाइस। पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानी का अधिकतम घनत्व होता है फोर डिग्री सी तापमान पर। एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे है? तो यह है नाड़ी संस्थान से।
ड्रोप्सी की बीमारी के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदायी है? आंसर है आर्जीमोन। हड्डियों में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है? सही आंसर है कैल्शियम फास्फेट के रूप में। किस उपकरण द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई नापी जाती है? तो यह है आपका सोनार। क्या कहते हैं इस उपकरण को? सोनार। मूत्र में एल्बुमिन, मूत्र में एल्बुमिन आने से किस अंग के गड़बड़ होने की संभावना होती है? तो ये होती है किडनी यानी कि वृक्क। मैनोमीटर से क्या नापते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैनोमीटर से नापते हैं गैसों का दाब। पायरिडॉक्सिन किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी सिक्स का नाम है पायरिडॉक्सिन। चार चार अर्धायु के पश्चात किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग अवघटित रह जाएगा? आंसर है एक बटे सोलह भाग, यानी कि six point two five percent. शुष्क छिपाक का कारण क्या है? सही आंसर है विटामिन ए की कमी। सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? ध्यान रखिएगा, सोडियम के सोडियम सिलिकेट को वाटर ग्लास कहा जाता है। चुंबक की दृष्टि से ऑक्सीजन क्या है? तो देखिए, चुंबक की दृष्टि से ऑक्सीजन अनुचुंबकीय होता है, पैरामैग्नेटिक। एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु क्रमांक जेड है, इसे बीटा कण उत्सर्जित होने में यह कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा जेड प्लस वन। रदरफोर्ड ने भौतिकी में किस मूल कण की खो, खोज की थी? सही आंसर है प्रोटॉन की। रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता है? आंसर है हीमोफीलिया में। डीएनए उपस्थित रहता है, ध्यान रखिएगा, डीएनए उपस्थित रहता है केंद्रक में। अनुवांशिकता की भूमिका किसने निर्दिष्ट की थी? आंसर है ग्रेगर जॉन मेंडल ने। एक परमाणु द्रव्यमान इकाई एक ए एम यू को पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करने पर कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? तो ये होती है 931 एमईवी। पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार के लेंस की भांति कार्य करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पानी में हवा का बुलबुला अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? आंसर है ऊर्जा का। साबुन के बुलबुले में प्रकाश की घटना के कारण रंग दिखाई देता है। आंसर है व्यतिकरण से। गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, तो चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों ही गतिमान आवेश उत्पन्न करते हैं। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने। किसी तारे का रंग किसका परिचायक यानी कि सूचक होता है? तो ये होता है तारे के ताप का। भारी जल होता है डी टू ओ, ठीक है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी इसको कहा जाता है। अर्जेंटाइन किस धातु का अयस्क है? आंसर है चांदी का। क्या है इसका नाम? अर्जेंटाइन, अर्जेटाइट। अर्जेंटाइट किस धातु का अयस्क है? चांदी का। दूध का पीएच मान कितना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूध का पीएच मान है 6.6, 6.6।
मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है और कहाँ इकट्ठा होता है? देखिए, पित्त यकृत में बनता है और गॉल ब्लैडर में इकट्ठा होता है। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का नाम क्या है? तो देखिए, इसका नाम है स्टेपीडियस। क्या नाम है? स्टेपीडियस। हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? याद रखिएगा, हिस्टोलॉजी में ऊतक का अध्ययन करते हैं। न्यूटन सॉरी न्यूटन पर, पर किलोग्राम किसकी भौतिक राशि है? तो यह है त्वरण की। आयोडीन टिक्चर क्या है? तो आयोडीन का एल्कोहली विलयन को हम कहते हैं आयोडीन टिक्चर। रेडियो तरंगें वायुमंडल के किस मंडल से परावर्तित होती हैं? आंसर है आयन मंडल से। टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है? सही आंसर है क्रोमोप्लास्ट के कारण। किसके कारण? क्रोमोप्लास्ट के कारण टमाटर का रंग लाल हो जाता है पकने पर। पारिस्थितिकी इकोलॉजी संबंधित है तो जीव एवं पर्यावरण के सह संबंधों से संबंधित है ये। भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब हुई? तो जून 1972 में भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना हुई। सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान भारत में कब प्रारंभ किया गया? सही आंसर है 1942 में, सन 1942। आई राइट क्या है? तो विकलांगों का कंप्यूटर है ये आई राइट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वी से पलायन वेग का मान कितना होता है? तो 11.2 किलोमीटर पर सेकंड पृथ्वी से पलायन वेग का मान है। इंद्रधनुष किसका उदाहरण है? तो देखिए, अपवर्तन, विक्षेपण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण होता है इंद्रधनुष। मनुष्य विभिन्न रंगों के होते हैं क्योंकि उनमें पाया जाता है। आंसर है एंथोसाइनिन। सेब का खाने योग्य भाग है। आंसर है रसदार थैलामस। क्या है? रसदार थैलामस। मानव शरीर एक मिनट में कितनी बार हार्ट बीट्स होती है, यानी कि हृदय धड़कता है? तो बहत्तर बार। स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया की दर में परिवर्तन लाने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं उत्प्रेरक। फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य क्वथनांक कितना होता है? तो ये होता है 212 फ़ारेनहाइट। कितना? 212 फ़ारेनहाइट। समान परमाणु संख्या लेकिन अलग द्रव्यमान संख्या वाले अणु कहलाते हैं, तो ये होते हैं आइसोटोप, यानी कि समस्थानिक। जिब्रेलिन्स के मुख्य कार्य क्या हैं? तो बौने पौधे को लंबा करना, फूल बनाने में मदद करना और बीजों के अंकुरण को प्रोत्साहन करना जिब्रे जिब्रेलिन्स का मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन है, एब्सिसिक एसिड के मुख्य कार्य क्या है? तो बीजों को सुपुष्पावस्था में रखना, पत्तियों के विलगन में मुख्य कार्य की भूमिका और पुष्पासन में बाधक। एथिलीन के मुख्य कार्य क्या हैं? तो देखिए, एथिलीन के मुख्य कार्य ये लिखे हुए हैं, एक एक करके पढ़ेंगे हम। फलों को पकाने में सहायक एथिलीन, मादा पुष्पों की संख्या में वृद्धि करता है और पत्तियों तथा पुष्पों एवं फलों के विलगन को प्रेरित करता है। क्या? एथिलीन।
फूल खिलाने वाला हार्मोन कौन सा है? तो फ्लोरिजेंस, फ्लोरिजेंस होता है फूल खिलाने वाला हार्मोन। किस हार्मोन की सहायता से पौधे के जख्म भर जाते हैं? आंसर है ट्राउमेटिन। क्या नाम है इसका? ट्राउमेटिन के कारण पौधे के जख्म भर जाते हैं। तंबाकू का मोजेक रोग किस कारण होता है? आंसर है विषाणु के कारण। किस रोग में पत्तियों में चितक बर, बरेपन का बोनापन के लक्षण प्रदर्शित होते हैं? तो ये होते हैं पोटैटो मोजेक रोग में। आलू के सैथिल रोग का कारक कौन सा जीवाणु है? तो देखिए इसका नाम है स्यूडोमोनास, स्यूडोमोनास सोलेनेसियरम। क्या नाम है? Pseudomonas solanacearum. Black arm of cotton रोग किस कारक, किस कारक कौन सा जीवाणु है? तो यह है Xanthomonas. Citrus cancer, citrus cancer रोग का कारक कौन सा जीवाणु है? तो ये है आपका जेंथोमोनास सिट्री। गेहूं के टुंडू रोग का कारक कौन सा जीवाणु है? आंसर है कोरिनो बैक्टीरियम ट्रिटिकी। आम एवं बैगन में लिटिल लीफ रोग किस तत्व की कमी से होता है? तो ये होता है जस्ता की कमी से। नींबू में डाइवेक रोग किस तत्व की कमी से होता है? आंसर है तांबा। सबसे बड़ा आवृत्ति बीज वृक्ष कौन सा है? आंसर है यूकेलिप्टस। सबसे कम गुणसूत्र वाला पादप कौन सा है? तो उसका नाम है हैप्लोपोपस ग्रेसिलिस। ठीक है, क्या नाम है? हैप्लोपोपस ग्रेसिलिस सबसे कम गुणसूत्र वाला, गुणसूत्र वाला पादप है ये। सबसे छोटा नग्न बीज पादप कौन सा है? तो देखिए जेमिया पिग्मिया सबसे छोटा नग्न नग्न बीज वाला पादप है। सबसे भारी कास्ट वाला पौधा कौन सा है? आंसर है हार्ड बीचिया बाइनेका। सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? आंसर है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकस। ठीक है, गैलिसेप्टिकस। टेनिस गेंद जैसा फल कौन सा है? आंसर है कैथा। जंगल की आग किस पौधे को कहा जाता है? तो ढाक के पौधे को कहते हैं दोस्तों जंगल की आग। कॉफी देने वाले पौधे में कौन सा तत्व मौजूद रहता है? आंसर है कैफीन। अफीम किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? सही आंसर है पोपी, यानी कि पेपावर सोमेनिफेरम के से। ठीक है, अफीम पैदा होता है, प्राप्त होता है। मसाला लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? राइट आंसर है फूल की कली से। हेरोइन किससे प्राप्त होता है? तो हेरोइन अफीम पोस्ता से प्राप्त होता है।
पारिस्थितिकी तंत्र या परितंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? आंसर है टेंसेले ने। उपभोक्ता के कितने प्रकार हैं? तो देखिए तीन प्रकार हैं, पहला है प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? तो वे जो हरे पौधे या किसी भाग को खाते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि। द्वितीय उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? तो वे जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को अपने भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं, जैसे लोमड़ी और भेड़िया। तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? तो देखिए जो द्वितीय उपभोक्ता को खाते हैं, जैसे कि बाघ, शेर, चीता आदि। अपघटक क्या है? सॉरी, अपघटक का क्या कार्य है? तो ये मृतक उत्पादक एवं उपभोक्ताओं का अपघटन कर उन्हें भौतिक तत्वों में परिवर्तित करते हैं। पर्यावरण के अजैविक घटक कौन कौन से हैं? तो देखिए जलवायवीय ताप व जल, अकार्बनिक पदार्थ नाइट्रोजन, कैल्शियम, सल्फर व फास्फोरस, कार्बनिक पदार्थ, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और लिपिड्स, ये सभी पर्यावरण के अजैविक घटक हैं। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा की पहली संगोष्ठी कहाँ आयोजित हुई थी? तो ये हुई थी स्टॉकहोम में उन्नीस सौ बहत्तर में। क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस के स्थान पर किस गैस का प्रयोग किया जा सकता है? आंसर है एच एफ सी एक सौ चौंतीस ए का। रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है जीरोफाइट। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पांच जून को मनाया जाता है। क्या? विश्व पर्यावरण दिवस। पर्यावरण अधिनियम कब पारित हुआ था? राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी में। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पारित हुआ। पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? सही आंसर है रिटर ने। पर्यावरण विकास हेतु राष्ट्रीय संरक्षण नीति की स्थापना कब हुई? सही आंसर उन्नीस सौ बानवे में। Sulphur dioxide, sulphur trioxide, nitrogen oxide वातावरणीय जल के साथ क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण करते हैं। वर्षा जल के साथ ये अम्ल पृथ्वी पर आ जाते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है अम्ल वर्षा। क्या कहते हैं? अम्ल वर्षा। वायु, देखिए अच्छा क्वेश्चन है, प्रमुख वायु प्रदूषक कौन से हैं? अब ध्यान से सुनिएगा, ये सभी हैं, ये जितने भी लिखे हुए हैं एक एक करके पढ़ेंगे इसे हम। देखिए carbon monoxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide, hydrogen fluoride, nitrogen के ऑक्साइड, हाइड्रोजन कार्बन अमोनिया, तंबाकू का धुआं, क्लोराइड्स, धूल तथा धुएं धुएं के कण और एरोसोल्स आदि, ये सभी वायु प्रदूषक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर उपलब्ध जल की मात्रा का कितना प्रतिशत भाग स्वच्छ जल है? तो स्वच्छ जल होता है 2.8 परसेंट। जल प्रदूषण के प्रमुख स्रोत कौन से हैं? तो देखिए, कार्बोनेट, क्लोराइड, सोडियम और बाइकार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटेशियम के sulphites, sulphates, ammonia, carbon monoxide और कार्बन डाइऑक्साइड आदि, ये सभी जल के प्रदूषण के मुख्य स्रोत हैं। वायु प्रदूषक का विश्वसनीय कारक क्या है? आंसर है लाइकेन तथा मॉस। कौन सा प्रदूषण जैव अक्षयकारी प्रदूषण है? तो यह है डीडीटी, प्लास्टिक एवं पारा। मानव जनित प्रदूषण क्या कहलाते हैं? तो उसको बोलते हैं परजैविक। क्या कहते हैं दोस्तों? परजैविक। मानव जनित प्रदूषण को परजैविक कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुसार कितने डेसिबल से अधिक की ध्वनि प्रदूषक मानी जाती है? आंसर है 45 डेसिबल। भूस्खलन की घटना किस मौसम में सर्वाधिक होती है? सही आंसर है वर्षा काल में। जल प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम कब पारित हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ सतासी में। जल को प्रदूषित करने वाला धातु युग्म कौन सा है? तो यह है पारा सीसा। हरित गृह प्रभाव का नाम किसने दिया था? तो यह दिया है हैंसन ने। धूल प्रदूषण को कौन सा वृक्ष रोकने में सहायक है? आंसर है नीम का वृक्ष। शुद्ध जल की प्रकृति कैसी होती है? तो देखिए, शुद्ध जल होता है उदासीन। हरित गृह में कौन सी गैसें होती हैं? यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव की बात कर रहा है तो chlorofluorocarbon, CFC, CO2, carbon dioxide और CH4 यानी कि मीथेन और NO2। Taj Mahal को क्षति किसके कारण पहुंच रही है? तो देखिए, मथुरा तेल शोधनशाला से निकलने वाले वायु प्रदूषण के कारण। सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से शरीर में कौन सी बीमारी हो जाती है? तो इससे होता है त्वचा का कैंसर। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कहां पर स्थित है? आंसर है नई दिल्ली में। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण कहां पर स्थित है? तो केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ये भी नई दिल्ली में है। जीबी पंत हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान कहां पर स्थित है? आंसर है अल्मोड़ा में। भारतीय वन वन अनुसंधान और शिक्षण परिषद कहां पर है? सही आंसर है देहरादून। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। भारतीय वन प्रबंध संस्थान कहां है? तो यह है भोपाल में। वन अनुवांशिकी तथा वृक्ष प्रजनन संस्थान कहां पर है? सही आंसर है कोयम्बटूर में। वन उत्पादकता केंद्र कहां है? तो वन उत्पादकता केंद्र है दोस्तों रांची में। कहां पर है? रांची में। राष्ट्रीय विज्ञान औद्योगिकी संस्थान कहां पर स्थित है? सही आंसर है फरीदाबाद।
चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना 1986 का संबंध किस देश से है? तो यह है यूक्रेन से। संसार के समस्त जंतु जगत को कितने उप जगतों में विभाजित किया गया है? आंसर है दो। पहला है एक कोशिकीय प्राणी, दूसरा है बहुकोशिकीय प्राणी। एक कोशिकीय प्राणी किस संघ में रखे जाते हैं? तो एक कोशिकीय प्राणी रखे जाते हैं प्रोटोजोआ संघ में। बहुकोशिकीय प्राणियों को कितने संघों में विभाजित किया गया है? आंसर है नौ संघ में। संघ प्रोटोजोआ समूह के जंतुओं का शरीर किस प्रकार का होता है? तो ये होता है केवल एक कोशिकीय। संघ पेरीफेरा के उदाहरण प्रमुख उदाहरण क्या है? तो देखिए साइकन, मायोनिया, स्पंज आदि। घटिया स्पंज का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो देखिए घटिया स्पंज का प्रयोग ध्वनि के अवशोषण के लिए करते हैं। संघ सीलेंट्रेटा का प्रमुख उदाहरण कौन से है? तो देखिए हाइड्रा, जेलीफिश, सी एनीमोन और मूंगा। संघ प्लेटी हेलमिन्थीज के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? आंसर है प्लेनेरिया। लिवर फ्यूलक फलयुक, सॉरी फल, लीवर फलयुक और फीता कृमि। संघ एसके लिमनिथिज के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? तो गोल कृमि जैसे कि एस्केरिस, थ्रेडवर्म और बुचरिया, ठीक है, बुचरेरिया द्वारा कौन सा रोग होता है? तो इससे फाइलेरिया होता है। संघ एनिलीडा के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? राइट आंसर केंचुआ, जोंक, नेरिस। केंचुए में कितने जोड़ी हृदय होते हैं? आंसर है चार जोड़ी। कितने होते हैं? चार जोड़ी। किसके जीव द्रव में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है? आंसर है केंचुए की जीव द्रव में। संघ आर्थ्रोपोडा के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? देखिए तिलचिट्टा, झींगा मछली, केकड़ा, खटमल, मक्खी, मच्छर, मधुमक्खी, टिड्डी इत्यादि, ये सभी संघ आर्थ्रोपोडा में आते हैं। कीट में क्रमशः कितने पाद व पंख होते हैं? तो देखिए छह पाद एवं चार पंख होते हैं कीट में। कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? आंसर है तेरह। संघ मोलास्का के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? आंसर है घोंगा तथा सिप्पी, ठीक है, सीपी। ऑक्टोपस मोलास्का का प्रचलित नाम क्या है? तो इसका नाम है श्रृंग, श्रृंगमीन। सीपिया मोलास्का का प्रचलित नाम क्या है? आंसर है कैटल फिश। सभी जंतु समुद्री जल संवहन तंत्र, नाल तत्पद उपस्थित आदि किस संघ के प्रमुख लक्षण हैं? तो ये है इकाइनोडोमेंटा के, ठीक है, का किसके है? इकाइनोडोमेंटा के।
संघ इकाइनोडोमेंटा के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? आंसर है सितारा मछली, समुद्री आर्चिन, समुद्री खीरा, पंखतार, ब्रिटिल स्टार। असमान तापी जंतु हृदय द्विमेवेसी गिल्स द्वारा श्वसन किस वर्ग के लक्षण हैं? तो यह है मत्स्य वर्ग के। मत्स्य वर्ग के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? आंसर है स्लोलियोडन, दरियाई घोड़ा तथा टारपीडो। उभयचर असमान तापी तथा हृदय तीन बेसमी और श्वसन क्लोमो त्वचा एवं फेफड़ों द्वारा किस वर्ग के लक्षण हैं? तो यह है एम्फीबिया वर्ग के। किसके? एम्फीबिया वर्ग के। सरीसृप वर्ग के अंतर्गत कौन से जंतु आते हैं? तो इसके अंदर छिपकली, घड़ियाल, सांप तथा कछुआ आता है। रेप्टाइल का युग किस युग को कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह है मीसोजोइक युग। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है नागराज। संसार का सबसे जहरीला सांप कौन सा है? तो इसको बोलते हैं हाइड्रोफिस। हृदय चार बेसमी समतापी श्वसन अंग फेफड़ा मूत्राशय अनुपस्थिति किस वर्ग के लक्षण में होती है? तो ये होती है पक्षी वर्ग में। पक्षी वर्ग के प्रमुख उदाहरण कौन से हैं? आंसर है कौआ, मोर, चिड़िया, तोता। तीव्रतम पक्षी कौन सा है? आंसर है अबाबिल। अबाबिल तीव्रतम पक्षी है। उड़ ना सकने वाला पक्षी कौन सा है? तो पहला है कीवी और दूसरा है एमू शुतुरमुर्ग। सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? आंसर है हमिंग बर्ड। वर्ग स्तनधारी कितने उपवर्गों में बटा है? तो ये बटा है तीन। पहला है प्रोटोथीरिया, दूसरा है मेटाथीरिया और तीसरा है यूथीरिया। प्रोटोथीरिया स्तनधारी कौन सा है? तो देखिए अंडे देता है ये, ठीक है, एकिडना नाम है इसका। मेटाथीरिया स्तनधारी कौन सा है? तो ये है कंगारू। अपरिपक्व शिशुओं को जन्म देता है ये। तीसरा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देते हैं, स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किसमें होता है? तो यह होता है बकरी में। औसत तापमान होता है इसका उनतालीस डिग्री सी, ठीक है। स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किसमें होता है? बकरी में। हृदयक ऊतक कहाँ पाया जाता है? तो केवल हृदय की दीवारों में। मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या है छह सौ उनतालीस। मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है? तो उसका नाम है ग्लूटियस मैक्सिमस, कूल्हे की मांसपेशी है ये। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का नाम क्या है? तो देखिए सबसे छोटी मांसपेशी का नाम है स्टेपीडियस।
तंत्रिका ऊतक किन कोशिकाओं का बना होता है? तो देखिए न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लिया का बना होता है ये। रक्त का पीएच मान कितना है? तो 7.4 होता है रक्त का पीएच मान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक वयस्क मनुष्य में कितने लीटर रक्त होता है? तो एक वयस्क मनुष्य में पांच से छह लीटर रक्त होता है। महिलाओं में पुरुषों की तुलना में कितना लीटर रक्त कम होता है? सही आंसर है आधा लीटर। रक्त का लगभग कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा है? सही आंसर है साठ परसेंट। प्लाज्मा का वर्गीकरण क्या है? तो देखिए 90 परसेंट जल, सात परसेंट प्रोटीन, पॉइंट नाइन परसेंट लवण और पॉइंट वन परसेंट ग्लूकोज। प्लाज्मा के मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए प्लाज्मा के मुख्य कार्य हैं पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन प्लाज्मा द्वारा ही होता है। अगला क्वेश्चन है, जब प्लाज्मा में से फाइब्रोनोजेन नामक प्रोटीन निकाला जाता है तो शेष प्लाज्मा को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं सीरम। रुधिराणु को कितने भागों में बांटा जाता है? सही आंसर है लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं और रक्त बिंबाणु में बांटा गया है इसको। ठीक है, देखिए हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। आरबीसी यानी कि लाल रक्त कणिका किसमें होता है? तो ये होता है अस्थि मज्जा में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा ये। आरबीसी के निर्माण में सहायक तत्व कौन से हैं? तो प्रोटीन, आयरन तथा विटामिन बी ट्वेल्व एवं फोलिक अम्ल, ये सभी आरबीसी के निर्माण में सहायक होते हैं। भ्रूण अवस्था में आरबीसी का निर्माण किसमें होता है? आंसर है यकृत और प्लीहा में, यानी कि स्प्लीन में। हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला लोहा यौगिक कौन सा है? तो ये इसको बोलते हैं हीमेटिन। क्या कहते हैं? हीमेटिन। इंसुलिन की खोज किसने की थी? एफ जी बेंटिंग ने हीमोग्लोबिन सॉरी इंसुलिन की खोज की थी। बोकारो स्टील प्लांट किस देश की सहायता से लगाया गया? आंसर है पूर्व सोवियत संघ की सहायता से। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। राइबोफ्लोविन क्या है? तो विटामिन बी टू का नाम है ये राइबोफ्लोविन। मधुमक्खियों के काटने से किसके कारण दर्द होता है? आंसर है फॉर्मिक अम्ल के कारण मधुमक्खी का काटने से दर्द होता है। संवेग कैसी राशि है? सदिश अथवा अदिश? तो याद रखिएगा संवेग सदिश राशि है ये। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है। भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? Right answer oxygen. Important question दोस्तों, ध्वनि का वेग अनुमानता कितना होता है? तो ये होता है 330 मीटर पर सेकंड। पानी पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? सही आंसर चार डिग्री सी पर। सर सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो 1930 में सर सीवी रमन को भौतिक का नोबेल पुरस्कार मिला था। कंप्यूटर के इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड सर्किटों के लिए चिप्स साधारणतः किससे बनाए जाते हैं? तो ये बनते हैं सिलिकॉन से।
मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो यह है फीमर, जांघ में होती है। ब्लू बीट्रॉल के नाम से किसे जाना जाता है? आंसर है कॉपर सल्फेट को। किसको? कॉपर सल्फेट को। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? राइट आंसर है तना से। होलोग्राफी किसकी तकनीक है? तो वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित करने एवं पुनर्वृत्ति करने की ये विधि है होलोग्राफी। हड्डियों में फास्फेट फास्फेट किस रूप में पाया जाता है? तो कैल्शियम फास्फेट के रूप में पाया जाता है। टेरामाइसिन नामक एंटीबायोटिक किस जीवाणु से प्राप्त होता है? तो ये होता है स्ट्रेप्टो स्ट्रेप्टोकोकस रिमोसस से प्राप्त होता है। ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? ध्यान रखिएगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की थी? आंसर है आर ए मिलिकन ने। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक क्या है? तो चालक की विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक है ओम। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो पांच दशमलव पांच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये होता है पृथ्वी का औसत घनत्व। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। जर्मन सिल्वर में कौन कौन से घटक होते हैं? तो देखिए तांबा, निकल, जिंक, ये सभी घटक जर्मन सिल्वर में पाए जाते हैं। चुंबक झुकाव की समान स्थिति दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं आइसोक्लिनिक रेखा। पक्षियों की पुच्छ उनके किस काम आती है? आंसर है हवा में उड़ते समय संतुलन बनाए रखने के। कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोश, कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं। घरों में बिजली सप्लाई की तीन तरह के तारों का प्रयोग होता है, लाइव, न्यूट्रल और अर्थ। इसी क्रम में तारों का रंग क्या है? तो क्रम है इनका लाल, काला और हरा। ध्रुव तारा अपने स्थान पर स्थिर प्रतीत क्यों होता है? तो देखिए पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की सीध में होने के कारण ये स्थिर दिखाई देता है। तारा बनाने की प्रक्रिया का प्रारंभ किन गैसों से होता है? आंसर है हाइड्रोजन व हीलियम। कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? राइट आंसर है सौर बैटरी। आकाश का सबसे चमकीला सितारा कौन सा है? सही आंसर है साइरस। ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन में क्या होता है, लाभ या हानि? तो देखिए ऑक्सीकरण की क्रिया में इलेक्ट्रॉन में हानि होती है। ठीक है, क्या होती है? हानि। नोबेल गैस किसी अन्य परमाणु से क्रिया क्यों नहीं करती? तो याद रखिएगा क्योंकि इनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए ये क्रिया नहीं करती। पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है पृष्ठ तनाव घट जाता है पानी में साबुन घोलने से। अगला क्वेश्चन है, पटाखों में लाल रंग किस तत्व के कारण होता है? तो देखिए पटाखे में लाल रंग स्ट्रोंशियम की उपस्थिति के कारण होता है।
फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? आंसर है एथिलीन। फलों का अध्ययन किया जाता है तो याद रखिएगा पोमोलॉजी में, पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलकर रखा जाता है? याद रखिएगा सोडियम नाइट्रेट व ड्रेक्स ट्रेट के साथ। किसके साथ? ड्रेक्स ट्रेट के साथ। प्रकाश में ध्रुवण की घटना क्या सिद्ध करती है? तो ये प्रकाश की तरंग अनुप्रस्थ तरंग होती है, ये सिद्ध करती है। एक प्रकाश वर्ष में होते हैं तो 9.46 into ten to the power eleven, sorry ten to the power twelve kilometre. सूर्य से तीसरा ग्रह है, सही आंसर है पृथ्वी। हुक का नियम विज्ञान की किस शाखा से संबंधित है? तो यह है भौतिकी से। डॉपलर प्रभाव किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ध्वनि एवं प्रकाश से संबंधित है डॉपलर प्रभाव। स्टील पर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है गैल्वेनाइजेशन। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र कौन सा है? राइट आंसर है डायनामो। सूक्ष्म कणों की किसी द्रव या गैस में दिशाहीन स्वच्छंदा गति को कहते हैं, तो इसको बोलते हैं ब्राउनियन मूवमेंट। विज्ञान की शाखा फोटोसोनिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? तो पौधों पर ध्वनि प्रभाव का। क्रेस्कोग्राफ यंत्र से क्या जाना जा सकता है? आंसर है पौधे के बढ़ने की दर। प्रोटीन किन से मिलकर बने होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रोटीन अमीनो अम्ल से मिलकर बने होते हैं। बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर से क्या मापा जाता है? आंसर है क्षणिक आवेश। संट, संट का स्थायी रूप से उपयोग किस यंत्र में होता है? आंसर है अमीटर में। कॉपर सल्फेट को किस अन्य नाम से जाना जाता है? आंसर है ब्लू बीट्राल से। कंप्यूटर से संबंधित शब्द कोबाल का क्या अर्थ है? देखिए इसका फुल फॉर्म है common business, business oriented language. Gas का विसरण नियम किसने प्रतिपादित किया था? आंसर है ग्राहम ने। खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है sodium bicarbonate. I M S into under root two कितनी धारा के बराबर होता है? तो ये होता है धारा के अधिकतम मान फर्स्ट ए के बराबर। केल्विन पैमाने पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर पानी का क्वथनांक कितना है? तो यह है 373 केल्विन। भारतीय मोर का जीव, मोर जी का जीव वैज्ञानिक नाम क्या है? सही आंसर है पावो क्रिस्टेटस।
शरीर में रक्तअल्पता की बीमारी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो इसको बोला जाता है एनीमिया। लाइटिंग कंडक्टर का आविष्कार करने वाला अमेरिकी वैज्ञानिक कौन था? सही आंसर है बेंजामिन फ्रैंकलिन। 98.6 फ़ारेनहाइट तापक्रम का मान सेंटीग्रेड इकाई में कितना होता है? तो ये होता है 37 डिग्री सी। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? सही आंसर है सेल्यूलोज। विद्युत की वह मात्रा जिसमें 108 ग्राम चांदी कैथोड पर जमा होती है, क्या कहलाती है? इसको बोलते हैं एक फेराडे। पृथ्वी की आयु किस विधि से ज्ञात करते हैं? तो पृथ्वी की आयु को हम करते हैं यूरेनियम डेटिंग विधि से ज्ञात। नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम में किसका प्रयोग किया गया था? आंसर है प्लूटोनियम का। किस वैज्ञानिक के प्रयोग से यह साबित हुआ कि डीएनए एक अनुवांशिकी पदार्थ है? तो हर्षे एवं चेंज के प्रयोग से। सिरके में कौन सा अम्ल होता है? तो सिरके में होता है एसिटिक अम्ल। हेमेटाइट खनिज से कौन सी धातु प्राप्त होती है? सही आंसर है लोहा। कौन सा कार्बनिक यौगिक सर्वप्रथम संश्लेषित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये था आपका यूरिया। सोडियम की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोडियम की खोज की थी हम्फ्री डेवी ने। जिन तत्वों की परमाणु संख्या समान परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न है वे कहलाते हैं, तो इसको बोलते हैं हम समस्थानिक या फिर आइसोटोप्स। किसी तत्व के एक ग्राम परमाणु या एक मोल में उपस्थित परमाणु की संख्या छह दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस की घात तेईस को क्या कहते हैं? तो इसे बोला जाता है एवोगाड्रो संख्या। केवराटोमिलेशिया या फिर जीरो फैथेलेमिया संग किस विटामिन की कमी के लक्षण हैं? तो यह है विटामिन ए की कमी के लक्षण। टमाटर के फलों का लाल रंग किसके कारण होता है? आंसर है लाइकोपिन के कारण। क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन किस परिवार के तत्व हैं? तो क्लोरीन एवं ब्रोमीन और आयोडीन ये हेलोजन परिवार के तत्व हैं। बिजली चमकने के कारण हवा में मौजूद ऑक्सीजन व नाइट्रोजन का कुछ भाग किसमें परिवर्तित हो जाता है? सही आंसर है नाइट्रोजन ऑक्साइड में। संकट अवस्था में हमें प्रतिकूल परिस्थितियों से निपटने के लिए कौन सी ग्रंथि का स्रावण तैयार करता है? तो यह है एड्रीनल। मादा एनोफ्लीज मच्छर के मुखांग में चुभने वाले अंग होते हैं, तो इसको बोलते हैं मैक्सिला और मैंडिबल। माइक्रोकॉस्मिक लवण का सूत्र क्या है? तो Na two S two O three H two O.
परमाणु भट्टियों में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? आंसर है मंदक के रूप में। गोताखोर समुद्र के अंदर सांस लेने के लिए किन गैसों का मिश्रण का प्रयोग करते हैं? तो देखिए ये होती है हीलियम गैस और ऑक्सीजन गैस का मिश्रण होता है ये। जूल पर सेकंड किसका मात्रक है? आंसर है शक्ति का। फेरल का नियम हवा के किस भौतिक कार्य से संबंधित है? आंसर है दिशा से। इंजेक्शन देते समय प्रयुक्त जल किस विधि द्वारा तैयार होता है? आंसर है आसवन। गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? आंसर है वल्कनीकरण। बैक्टीरियोफेज क्या है? तो बैक्टीरिया का परजीवी वायरस होता है ये। रेडियो एक्टिवता में बीटा किरणें होती हैं। आंसर है ऋण आवेशित। कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए ये अम्ल है हाइड्रोजन फ्लोराइड अम्ल, ठीक है, जिसकी सहायता से कांच पर लिखा जा सकता है। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? आंसर है 24 कैरेट। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है, तो यह है ओम का नियम। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है, आंसर है एमिलेस। परमाणु घड़ी किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है? तो परमाणु घड़ी दोस्तों पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है। प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है, यह सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया? आंसर है आइंस्टीन ने। आग लगाने वाला नापाम बम में आग उत्पन्न करने वाला मुख्य पदार्थ कौन सा है? आंसर है नेफ्थेनेट पामिटेट। हवाई जहाज को बनाने में कौन से फाइबर का प्रयोग होता है? आंसर है कार्बन फाइबर। जल के प्रभाव में कौन सा नियम लागू होता है? आंसर है बर्नौली का नियम। ध्वनि, वायु में ध्वनि का वेग किस अवस्था में बढ़ जाता है? राइट आंसर है आर्द्रता बढ़ जाने पर। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? सही आंसर है लाइसोजाइम। परमाणु रिएक्टर तथा परमाणु बम में मूल अंतर क्या है? तो देखिए ध्यान रखिएगा, परमाणु रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित होती है जबकि परमाणु बम में अनियंत्रित। किसी वस्तु का वेग दुगना करने से उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी? सही आंसर है चार गुना। किसकी कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है? आंसर है घर्षण की कमी के कारण। झील में फेंके हुए पत्थर के डूबने पर उत्क्षेप बल का क्या होता है? तो ये नियत रहता है। बिजली के बल्ब में फिलामेंट से कांच तक ऊष्मा किस विधि से संचरण संचरित होती है? तो ये होती है विकिरण से।
अगर वायुमंडल ना होता तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता? सही आंसर है कम हो जाती है। किसके कारण खुले में रखा दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है? राइट आंसर है लैक्टिक अम्ल बन जाने के कारण। अभ्रक ऊष्मा और विद्युत के लिए क्रमशः होता है, तो ये होता है सुचालक, ठीक है, और कुचालक यानी कि अचालक। जब दो हल्के नाभिक मिलकर नाभिक की रचना करते हैं तो उनमें कौन सी क्रिया होती है? तो उसमें होती है नाभिकीय संलयन की क्रिया। अत्यंत निम्न ताप पर भौतिक के अध्ययन को क्या कहते हैं? आंसर है क्रायोजेनिक्स। किसी तारे का रंग किससे निर्धारित होता है? तो ये होता है तारे के ताप से। रासायनिक दृष्टि से भारी जल क्या है? तो यह है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों की बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? आंसर है आठ। हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप हैं? कार्बन के होते हैं ये। किस गैस में सड़े अंडे की गंध आती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हाइड्रोजन सल्फाइड में सड़े अंडे जैसी गंध आती है। न्यूरॉन किसकी इकाई का नाम है? तो तंत्रिका तंत्र की इकाई का नाम है न्यूरॉन। लौंग के तेल का प्रमुख घटक जो दांत के दर्द को दूर करने में प्रयुक्त होता है कौन सा है? तो इसको बोलते हैं यूरेनाल, ठीक है। आइकोनोग्राफी के अंतर्गत किस चीज का अध्ययन किया जाता है? तो इस शाखा के अंतर्गत मूर्तियों एवं प्रतिमाओं का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जल में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो दो लाख दो, दो लाख पच्चीस हजार एम एम से एम एम पर सेकंड होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक पारासेक कितने मीटर के बराबर है? तो एक पारासेक तीन दशमलव जीरो नौ गुणे एक जीरो एक छह मीटर, ठीक है, पारासेक दूरी का मात्रक है जो कि पारालेटिक सेकंड का संक्षिप्त रूप है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका का ऊर्जा गृह कहे जाने वाले माइटोकॉन्ड्रिया कॉन्ड्रिया नाम सर्वप्रथम किसने दिया था? तो ये नाम दिया है सी बेंडा ने। हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होने पर कौन सा रोग होता है? तो रक्त क्षीणता, जिसको हम बोलते हैं एनीमिया। आरबीसी की संख्या किससे ज्ञात की जाती है? तो आरबीसी की संख्या ज्ञात की जाती है हीमोसाइटोमीटर से। डब्ल्यूबीसी का सबसे अधिक भाग किन कणिकाओं का बना होता है? तो ये होता है न्यूट्रोफिल्स का बना हुआ, साठ से सत्तर परसेंट। न्यूट्रोफिल्स कणिकाओं का क्या कार्य है? तो रोगाणुओं तथा जीवाणुओं का बक्षण भक्षण बाझण करना। आरबीसी तथा डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना होता है? देखिए इनका अनुपात हुआ है छह सौ अनुपात एक। रक्त बिंबाणु का जीवन काल कितना है? आंसर है तीन से पांच दिन। रक्त बिंबाणु की मृत्यु कहाँ होती है? तो ये होती है स्प्लीहा में, यानी कि स्प्लीन में। रक्त बिंबाणु का मुख्य कार्य क्या है? तो रक्त का थक्का बनने में मदद करता है ये, ठीक है, रक्त बिंबाणु।
रक्त के मुख्य कार्य क्या है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रक्त के मुख्य कार्य हैं शरीर के ताप का नियंत्रण करना, शरीर की रोगों से रक्षा करना, रक्त का थक्का बनाना, रक्त के वातावरण को स्थायी बनाए रखना, घाव भरना, लैंगिक वरण में सहायता करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनने में महत्वपूर्ण प्रक्रिया क्या है? तो देखिए पहले ध्यान से सीखिए, थ्रोम्बोप्लास्टिन प्लस प्रोथो प्रोथ्रोम्बिन प्लस कैल्शियम बराबर थ्रोम्बिन। ठीक है, थ्रोम्बिन माइनस लगा यहां पर देखिए, थ्रोम्बिन प्लस फाइब्रोजन बराबर फाइब्रिन। इसके बाद देखिए फ्राई फाइब्रिन प्लस रक्त बिंबाणु बराबर रक्त का थक्का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के रक्त की भिन्नता का मुख्य कारण क्या है? सही आंसर है लाल रक्त कणिकाएं में पाई जाने वाली, लाल रक्त कणिकाओं में पाई जाने वाली ग्लाई ग्लाइकोप्रोटीन। ग्लाइकोप्रोटीन का अन्य नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं एंटीजन। क्या कहते हैं? एंटीजन। अगला क्वेश्चन है, एंटीबॉडी कितने प्रकार के होते हैं? सही आंसर है दो, एंटीबॉडी अल्फा और एंटीबॉडी बीटा। स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग कितने लीटर आंतरिक रस स्रावित होता है? सही आंसर है दो लीटर। कितना? दो लीटर। पचे हुए भोजन का रुधिर में पहुंचना क्या कहलाता है? तो इसको बोलते हैं अवशोषण। अवशोषण, अवशोषित भोजन का शरीर के उपयोग में लाया जाना क्या कहलाता है? आंसर है स्वांगीकरण। यकृत का वजन लगभग कितना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 1.5 से 2.0 किलोग्राम। कार्बोहाइड्रेट उपापचय के अंतर्गत यकृत रक्त के ग्लूकोज वाले भाग को किसमें परिवर्तित कर देता है? तो ये करता है ग्लाइकोजन में। पित्त का पक्वाशय में गिरना किस क्रिया द्वारा होता है? तो ये होता है प्रतिवर्ती क्रिया के द्वारा। भोजन के साथ आए हानिकारक जीवाणु को नष्ट करना, वसाओं का इमल्सीकरण करना, विटामिन के तथा वसाओं में घुले अन्य विटामिन के अवशोषण में सहायता करना यकृत के किस स्राव के कार्य हैं? तो यह है पित्त के कार्य हैं। किसके? पित्त के। पित्त वाहिनी में अवरोध हो जाने पर यकृत कोशिकाएं रुधिर से बिलीरुबिन लेना बंद कर देती हैं। फलस्वरूप बिलीरुबिन संपूर्ण शरीर में फैल जाता है। इसे क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं पीलिया। लैंगरहैंस की द्वीपिका किस ग्रंथि का एक भाग है? तो यह है अग्नाशय ग्रंथि का। भोजन के स्वांगीकरण की अवधि का कौन सा हार्मोन बढ़ता है? तो ये बढ़ता है, इसका नाम है सोमेटोस्टेटिन। रक्त परिसंचरण की खोज 1628 में किसने की थी? आंसर है विलियम हार्वे ने।
हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाहिनी को क्या कहते हैं? तो उसको बोल, बोला जाता है कोरोनरी वाहिनी, या सॉरी कोरोनरी धमनी, कोरोनरी धमनी। सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? आंसर है बहत्तर बार और भ्रूण भ्रूण अवस्था में 150 बार। लसिका के मुख्य कार्य क्या है? आंसर है लिम्फोसाइट्स का निर्माण, घाव भरने में सहायक होता है ये। वृक्क की कार्यात्मक इकाई क्या है? आंसर है नेफ्रॉन। प्रत्येक नेफ्रॉन में एक छोटी प्याली नुमा रचना होती है, उसे क्या कहते हैं? आंसर है बोमेन संपुट। यूरोक्रोम किस प्रकार बनता है? तो ये बनता है हीमोग्लोबिन के विखंडन से। मनुष्य का मस्तिष्क अस्थियों के किस खोल में बंद रहता है? तो ये रहता है क्रेनिया में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो लगभग होता है 1400 ग्राम। मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग है तो यह है सेरिब्रम। क्या कहते हैं इसको? सेरिब्रम। सेरिब्रम के मुख्य कार्य क्या हैं? सेरिब्रम के मुख्य कार्य हैं ज्ञान केंद्रियों से प्राप्त प्रेरणाओं का विश्लेषण करना एवं समन्वय करना। मेंड्यूला ओवोला ओवोला गेंटा का क्या कार्य है? तो देखिए, उपापचय, रक्तदाब, आहार नाल के क्रमानुकुंचन, ग्रंथि स्राव तथा हृदय की धड़कन को नियंत्रण करना। मेरुरज्जा का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रति प्रतिवर्ती क्रियाओं के केंद्र का कार्य और मस्तिष्क से आने जाने वाले उद्दीपित। क्वेश्चन था आपका, मेरुरज्जा का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रतिवर्ती क्रियाओं के केंद्र का कार्य मस्तिष्क से आने वाले आने जाने वाले उद्दीपन का संवहन करना। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं और मेरुरज्जा तंत्रिकाएं होती हैं? तो देखिए, क्रमशः कपाल तंत्रिकाएं होती हैं बारह जोड़ी और मेरुरज्जा तंत्रिकाएं होती हैं इकतीस जोड़ी। तंत्रिका ऊतक की इकाई को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको बोला जाता है न्यूरॉन। स्वायत्तता तंत्रिका तंत्र की अवधारणा को सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था? सही आंसर है लैंग गली ने। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? राइट आंसर है ट्वेंटी नाइन, उनतीस। एटलस कशेरुकु का क्या कार्य है? आंसर है खोपड़ी को साधना। मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? राइट आंसर है दो सौ छह। अस्थि से अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? तो इसको बोल, बोला जाता है लिंगामेंट्स। क्या कहते हैं? लिंगामेंट्स। दुग्ध ग्रंथियां, सफेद ग्रंथियां, आशु ग्रंथियां, श्लेष्म ग्रंथियां और लाल ग्रंथियां किस प्रकार की ग्रंथियां हैं? तो ये हैं बाह्य स्रावी ग्रंथियां। पीयूष ग्रंथि, अपटु ग्रंथि, परा अवटु ग्रंथि किस प्रकार की ग्रंथियां हैं? तो ये हैं अंतःस्रावी ग्रंथियां। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है? सही आंसर है पीयूष ग्रंथि को। एस टी एच हार्मोन का मुख्य कार्य क्या है? आंसर है हड्डियों की वृद्धि का नियंत्रण करना।
देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एच टी एच हार्मोन की कमी से मनुष्य में कौन सा रोग होता है? सही आंसर है बौनापन। टी एस एच का मुख्य कार्य क्या है? आंसर है थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करना। ए सी टी एच का मुख्य कार्य क्या है? तो उसका मुख्य कार्य है एड्रीनाल कार्टेक्स के स्राव को नियंत्रण करना। जी टी एच का कार्य क्या है? तो सही आंसर है जनन अंगों के कार्य को नियंत्रण करना। एल टी एच का कार्य क्या है? तो शिशुओं, शिशु के लिए स्तनों में दुग्ध स्राव उत्पन्न करना। ए डी एच का कार्य क्या है? क्वेश्चन है ए डी एच का कार्य क्या है? तो शरीर में जल संतुलन को बनाए रखना ए डी एच का कार्य है। थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता के कारण होने वाले रोग कौन से हैं? आंसर है टॉक्सिन ग्वाइटर और एक्सोप्लेथेमिया। अगला क्वेश्चन है कैल्सीटोनिन हार्मोन कब स्रावित होता है? तो ध्यान रखिएगा जब रुधिर में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है तब। ग्लूकोकोर्टिकोइड्स हार्मोन क्या कार्य करता है? तो ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं वसा उपापचय को नियंत्रित करता है। कॉर्टेक्स के विकृत हो जाने पर उपापचयी प्रक्रमों में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। इस रोग को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं एडिसन रोग। क्या कहते हैं? एडिसन रोग। अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को क्या कहते हैं? सही आंसर है लड़ो एवं उड़ो हार्मोन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ध्यान रखिएगा ये। एड्रीनेलिन हार्मोन अधिक मात्रा में कब उत्सर्जित होता है? आंसर है उत्तेजना के समय। अंडवाहिनी के परिवर्धन को कौन सा हार्मोन पूर्ण करता है? तो ये करता है एस्ट्रोजेन हार्मोन। ठीक है, कौन सा हार्मोन एस्ट्रोजेन से सहयोग का स्तन वृद्धि में सहायता करता है? आंसर है प्रोजेस्टेरोन। वृषण से निकलने वाले हार्मोन को क्या कहते हैं? आंसर है टेस्टोस्टेरोन। मनुष्य के श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? सही आंसर है फेफड़ा। ठीक है, लंग्स, और इसको फुफ्फुस भी कहते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये शब्द भी यूज हो जाएगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अनॉक्सी श्वसन के अंत में कौन सा अम्ल बनता है? आंसर है पाइरुविक अम्ल। ग्लाइकोलिसिस का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था? सही आंसर है एमडेन, मेयरहाफ और पार्सन ने। कार्बोहाइड्रेट कितने प्रकार के होते हैं? सही आंसर है तीन प्रकार के, मोनो, डाई, पॉलीसेकेराइड्स। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोत क्या हैं? सही आंसर है गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, आलू, शकरकंद और शलजम। प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए। तो प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था जे बर्जिलियन ने।
मानव शरीर का लगभग कितने प्रतिशत भाग प्रोटीन से निर्मित है? आंसर है पंद्रह परसेंट। शरीर की मरम्मत के लिए क्या आवश्यक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो शरीर की मरम्मत के लिए आवश्यक है प्रोटीन। क्या है दोस्तों? प्रोटीन। वे प्रोटीन जिनके अणुओं के साथ समूह भी जुड़े रहते हैं क्या कहलाते हैं? तो उसको बोलते हैं संयुग्मी प्रोटीन, जैसे क्रोमोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस रोग में बच्चों की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं? तो देखिए इसका नाम है मरास्मस रोग। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है। असंतृप्त वसा अम्ल किसमें पाया जाता है? सही आंसर है मछली के तेल एवं वनस्पति तेल में। विटामिन की खोज किसने की थी, किस वैज्ञानिक ने की थी? सही आंसर है फंक ने। जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? सही आंसर है विटामिन बी और सी जल में घुलनशील हैं। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगला भी इंपॉर्टेंट है, वसा या कार्बनिक घोलकों में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? आंसर है ए, डी, ई, के। विटामिन डी का संश्लेषण किस प्रकार होता है? तो देखिए सूर्य के प्रकाश में उपस्थित, सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा होता है ये। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। क्या कहते हैं इसको? रेटिनॉल। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? सही आंसर रतौंधी, संक्रमणों का खतरा और जीरोप्लेथेमिया। ठीक है, ध्यान रखिएगा इनको। विटामिन ए के मुख्य स्रोत क्या हैं? सही आंसर है दूध, अंडा, पनीर, हरी साग सब्जी और मछलीकृत तेल। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है थायमीन। विटामिन बी वन की कमी से कौन होने वाला रोग कौन सा है? सही आंसर है berry berry. Vitamin B B one के मुख्य स्रोत क्या है? आंसर है मूंगफली, तिल, सूखी मिर्च, अंडा और सब्जियां। अगला क्वेश्चन है विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? आंसर है त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना और जीहा का फटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है पेंटोथेनिक अम्ल। ये विटामिन बी थ्री का नाम है। विटामिन बी थ्री की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? राइट आंसर है बाल सफेद होना, मंद बुद्धि होना। ठीक है, ये विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। अगला क्वेश्चन है विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? आंसर है निकोटिनेमाइड या फिर नियासिन। ठीक है, ये विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम है। विटामिन बी फाइव की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? आंसर है पेलेग्रा, त्वचा में दाद, ठीक है, अथवा या फोर डी सिंड्रोम, ये विटामिन बी के बी फाइव की कमी से होते हैं। अगला क्वेश्चन है विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है pyridoxine. Vitamin B six B six की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? आंसर है त्वचा रोग।
नेक्स्ट है विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है बायोटीन। विटामिन बी सेवन की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? आंसर है लकवा, शरीर में दर्द और बालों का गिरना। नेक्स्ट है question, vitamin B nine folic अम्ल का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है टेरोइल, टेरोइल ग्लूटेमिक। अगला क्वेश्चन है विटामिन बी नाइन की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? आंसर है एनीमिया और पेचिस रोग। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? आंसर है साइनोकोबालामिन। क्या नाम है इसका? साइनोकोबालामिन। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? तो इससे एनीमिया होता है इसकी कमी से, ठीक है, या फिर और पांडु रोग। विटामिन बी, विटामिन बी ट्वेल्व के मुख्य स्रोत क्या है? आंसर है मांस, कलेजी और दूध। क्या है? मांस, कलेजी, दूध। नेक्स्ट है विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर है टोकोफेरोल। विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? सही आंसर है जनन शक्ति में कमी हो जाना। अगला क्वेश्चन है खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर है सोडियम बेंजोइट का। डायरिया रोग किस परजीवी के कारण होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायरिया रोग किस परजीवी के कारण होता है? तो ये होता है एंट अमीबा जिंजेवेलिस के कारण। निद्रा की बीमारी किस परजीवी के कारण होती है? तो ये होती है सीसी मक्खी के द्वारा और इसका नाम है ट्रिपेनोसोमा। ठीक है, सीसी मक्खी के द्वारा होता है, ये परजीवी का नाम है। पेचिस रोग किस परजीवी के कारण होता है? तो ध्यान रखिएगा, पेचिस रोग एंट अमीबा हिस्टोलिका परजीवी के कारण होता है। काला जार रोग किस परजीवी के कारण होता है? सही आंसर है लीसेमेनिया डोनावानी। ठीक है, और इसका कारक क्या है, कहां से आता है? बालू मक्खी से होता है ये, और ये इसका परजीवी है। मलेरिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मलेरिया, मलेरिया शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था मैकू, मैकुकोलाच ने। ठीक है, किसने मलेरिया से पीड़ित व्यक्ति के रुधिर में मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम की खोज की थी? तो ये की थी लेवरन ने। किसने की दोस्तों? लेवरन ने। किस वैज्ञानिक ने यह बताया कि मलेरिया का वाहक मच्छर है? तो ये बताया है रोनाल्ड रोस ने। ठीक है, किसने? रोनाल्ड रोस ने। अगला क्वेश्चन है टिटनेस रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो देखिए टिटनेस रोग का जीवाणु है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी। क्या नाम है इसका? Clostridium tetani. टिटनेस रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? सही आंसर है तंत्रिका तंत्र। हैजा रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो हैजा रोग होता है विब्रियो कोलेरी के कारण। ठीक है, अगला क्वेश्चन है टाइफाइड रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो टाइफाइड होता है सालमोनेल टाइफी के कारण। किसके कारण? सालमोनेल मोनेला टाइफी के कारण। टाइफाइड रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? राइट आंसर है आंत।
डिप्थीरिया रोग किस जीवाणु के कारण होता है? देखिए इसका नाम है जीवाणु का कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी, ठीक है, ये डिप्थीरिया रोग के जीवाणु का नाम था। अगला है बेस्केटोमी तथा ट्यूबो ट्यूबेक्टोमी क्या है? तो देखिए संतानोत्पत्ति की क्षमता को रोकने के लिए पुरुषों की नसबंदी को बेसिकेटो बेस्केटोमी और महिलाओं की नसबंदी को ट्यूबेक्टोमी कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम में। साबुनी घोल के बुलबुले रंगीन प्रतीत होते हैं क्यों? तो याद रखिएगा प्रकाश के व्यतिकरण के कारण ऐसा होता है। विटामिन ए का संग्रह किस अंग में होता है? सही आंसर है यकृत में। यदि हवा में O2 की सामान्य मात्रा के साथ CO भी हो तो मनुष्य का दम घुटने लगता है क्यों? याद रखिएगा हीमोग्लोबिन O2 की बजाय CO से अधिक तत्परता से सहयोग करता है, ये इसका कारण है। जीवाणुओं को किन कारणों से एक पादप माना गया है? तो कोशिका भित्ति की उपस्थिति के कारण जीवाणुओं को एक पादप माना गया है। अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खी की भाषा का अनुवाद करने वाला वह वैज्ञानिक कौन था जिसे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मधुमक्खी की भाषा का अनुवाद किया, इस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार भी मिला, इनका नाम है कार्ल वॉन फ्रिस्च। खसरा रोग किससे फैलता है? तो ध्यान रखिएगा वायरस से फैलता है खसरा रोग। किससे? वायरस से। हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है बिना मिट्टी पानी के की खेती से, ठीक है। कॉड लीवर तेल किस विटामिन का प्रचुर स्रोत होता है? तो ये होता है विटामिन ए और विटामिन डी का। किस ताप पर एंजाइम सर्वाधिक सक्रिय होते हैं? आंसर है 40 डिग्री सी पर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। जब दो वस्तुएं किसी तीसरी वस्तु के तापीय संतुलन में हों तो वे परस्पर भी तापीय संतुलन में होती हैं, यह नियम किसका है? तो यह है ऊष्मागतिकी का शून्यांक नियम है ये। रमन प्रभाव जिसके लिए सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया का संबंध भौतिक विज्ञान के किस विज्ञान से था? तो ये था किस विषय से था? तो ये था अल्फा किरणों से। पटाखों में बारूद में लाल रंग किस कारण से होता है? तो देखिए लाल रंग पटाखों में किस कारण होता है? स्ट्रांसियम के कारण। जेट इंजन की कार्यप्रणाली किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है? तो यह है संवेग संरक्षण के आधार पर। जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? आंसर है डब्ल्यू जोहेनसेन ने। भारत की सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो भारत की सिलिकॉन वैली दोस्तों बेंगलोर में है। भोपाल गैस दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ? तो इस गैस का नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जाती है, इसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनेट।
कांच की समतल प्लेट की फोकस दूरी कितनी होगी? तो ये होगी अनंत, ठीक है। कांच की समतल प्लेट की फोकस दूरी कितनी होगी? अनंत। यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष है? तो देखिए, यदि दूर की वस्तु नहीं देख पाता है तो हम उसको बोलते हैं निकट दृष्टि दोष, यानी कि मायोपिया। पौधे के किस भाग में प्रायः परागकणों का निर्माण होता है? तो ये होता है फूल में। एक इंच में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो एक इंच में होते हैं 25.4 मिलीमीटर। एलपीजी का पूरा नाम क्या है? तो एलपीजी का नाम है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। लाल, नारंगी, पीले, हरे रंग के प्रकाश के फोटोन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होती है? तो ये होती है हरे रंग में। चिकित्सा विज्ञान का जनक किस जंतु वैज्ञानिक को कहा जाता है? तो देखिए, चिकित्सा विज्ञान के जनक कहे जाते हैं हिप्पोक्रेटस। कौन कहलाते हैं? हिप्पोक्रेटस। अनुवांशिकी के नियम बनाने का श्रेय किस वैज्ञानिक को है? तो यह है ग्रेगोर मेंडल को। मैमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैमोलॉजी में दोस्तों स्तनधारियों का अध्ययन किया जाता है, ध्यान रखिएगा। ओजोन गैस में किस तरह की गंध आती है? आंसर है सड़ी मछली की तरह। बोरेक्स रासायनिक दृष्टि से क्या है? तो यह है सोडियम टेट्राबोरेट। मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? तो मक्खी के लार्वा को कहते हैं मैगेट। बरगद के पेड़ के नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती हैं? तो उसको बोलते हैं प्रॉप, प्रॉप जड़ें, ठीक है, प्रॉप रूट्स। फार्माकोग्नोसी का अद, में अध्ययन किया जाता है, तो इसमें किया जाता है औषधीय पौधों का अध्ययन। कैलोमल का रासायनिक नाम है, सही आंसर है मर्क्यूरस क्लोराइड। गैलीलियो दूरदर्शी के अभिदर्शक की फोकस दूरी 100 सेंटीमीटर तथा नेत्रका की 2 सेंटीमीटर, सामान्य दृष्टि के लिए दूरदर्शी लंबाई क्या होगी? तो ये होगी 98 सेंटीमीटर। मैडम क्यूरी ने किस अयस्क से रेडियम प्राप्त किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इन्होंने रेडियम को प्राप्त किया था पिच ब्लेड से। किससे? पिच ब्लेड से। रेशम का कीट अपने भोजन के लिए किस पौधे अथवा पेड़ की पत्तियों पर का प्रयोग करता है? तो ये करता है सहतूत की पत्तियों का। खाद्य तेलों को किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसको बोला जाता है हाइड्रोजन, हाइड्रोजनेशन की प्रक्रिया से। ध्रुवण किस प्रकार की तरंगों का गुण है? तो अनुप्रस्थ तरंगों का गुण होता है ध्रुवण, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। धातुओं के विद्युत की सुचालक होने का कारण क्या है? तो उनमें अधिक संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण धातुओं की विद्युत सुचालक होती है धातु। कौन सी धातु मजबूती में स्टील के बराबर किंतु भार में उससे लगभग आधी होती है? तो यह है टाइटेनियम।
पेलेग्रा रोग किसकी कमी से होता है? आंसर है नियासिन की कमी से। विटामिन का नाम है ये नियासिन। चौदह बाष्प घनत्व वाली गैस का अणुभार कितना होगा? सही आंसर है अट्ठाईस। सोने के आभूषण बनाने के लिए सोने में कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें तांबा मिलाया जाता है। क्या? तांबा। विषाणु को क्रिस्टल के रूप में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इनका नाम था स्टैनले। क्या नाम था इनका? स्टैनले। अम्लीय मृदा यानी कि एसिड सोल को सुधारने के लिए प्रयोग में लाते हैं। सही आंसर है चूना। किसको लाते हैं प्रयोग में? चूना को। स्टार्च को माल्टेज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम कौन है? सही आंसर है एमाइलेज। किस अंग की गड़बड़ी से मधुमेह की बीमारी होने की संभावना होती है? तो आंसर है पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय। अवतल तोल, अवतल उत्तोल लेंस कैसा है? अभिसारी या अपसारी? तो याद रखिएगा ये होता है अभिसारी। प्रेरित विद्युत दाहक बल फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है, यह किसका नियम कहलाता है? तो यह फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये नियम। पॉजिट्रॉन की खोज किसने और कब की थी? आंसर है 1932 में एंडरस ने की थी इसकी खोज। किसकी? पॉजिट्रॉन की। किस प्रकार के लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है? आंसर है पिटवा लोहा। किसमें होती है? पिटवा लोहा में। वाटर गैस में किन दो गैसों की मिश्रण होती है? तो देखिए वाटर गैस में होता है कार्बन मोनो ऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण। एंटीपायरेटिक्स का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? सही आंसर है शरीर का दर्द और बुखार उतारने के लिए। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने प्रस्तुत किया था? आंसर है वॉटसन एवं क्रिक ने। रॉबर्ट कोच को 1905 में नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए मिला? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है सर्वप्रथम जीवाणुओं को कृत्रिम संवर्धन तथा एंथ्रेक्स और टीबी के जीवाणुओं को अलग करने के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है टोकोफेरोल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? सही आंसर है विटामिन ई का। कोलाइटिस रोग में प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो यह है छोटी एवं बड़ी आंतें। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? राइट आंसर है गहरा नीला। गुप्त ऊष्मा का ऊष्मीय सॉरी गुप्त ऊष्मा का विमीय सूत्र क्या है? तो एम एल एम एल की पावर दो टी की पावर माइनस टू। रॉकेट के ऊपर जाने का सिद्धांत है तो यह है रेखीय संवेग संरक्षण का सिद्धांत। डेनियल सेल में प्रयुक्त धातु कौन सी है? तो डेनियल सेल में प्रयुक्त धातु का नाम है तांबा एवं जस्ता। नीले लिटमस पत्र को लाल कौन करता है? सही आंसर है अम्ल। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस बुक के राइटर हैं दोस्तों डार्विन। कौन है? डार्विन। पौधे में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक तत्व क्या है? तो ध्यान रखिएगा पौधे में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक तत्व है नाइट्रोजन।
हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? तो पौधे के मृदा विहीन संवर्धन को हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। जंपिंग जीन, जंपिंग जीन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया? आंसर है बारबरा मैक्लिंटॉक ने। मानव रक्त में प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला स्कंदरोधी क्या है? तो इसका नाम है हेपेरिन। मोतियाबिंद से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? राइट आंसर है आंख। प्लावन करती हुई वस्तु का भार होता है, तो देखिए प्लावन करती हुई वस्तु का भार होता है शून्य। दो आवेशित चालकों को जोड़ने पर शून्य आवेश प्रभावित प्रभाव की शर्त है, तो या इसकी शर्त है दोनों समान विभव के होना चाहिए। जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी क्या है? तो देखिए जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है वायरस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्र की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो ध्यान रखिएगा केंद्र की खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। किसने? रॉबर्ट ब्राउन ने। डायस्टेज एंजाइम किसका पाचन करता है? तो डायस्टेज एंजाइम ये करता है स्टार्च का पाचन। किसका? स्टार्च का। डीएनए का द्विकुंडलित संरचना किसकी देन है? तो यह है वाटसन एवं क्रिक की। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? सही आंसर है सैक्रोज। नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है? सही आंसर है मंदक के रूप में। लेंसर बीम की सहायता से त्रिविमीय यानी कि थ्री डी प्रतिबिंब बनाने की विधि क्या कहलाती है? तो उसको बोला जाता है होलोग्राफी। क्या कहते हैं? होलोग्राफी। गन मेटल के संगठक तत्व हैं, तो गन मेटल के संगठक तत्व हैं तांबा, टिन एवं जस्ता। सबसे बड़ा फूल किस पौधे का होता है? आंसर है रेफेलिसिया। ठीक है, रेफली रेफलीसिया का। किसका? रेफलीसिया। एक्सोबायोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? तो अन्य ग्रहों के जीवों का अध्ययन एक्सोबायोलॉजी कहलाता है। पेशियों में लैक्टिक एसिड के जमा होने के होने से हमें क्या होता है? सही आंसर है थकान महसूस होती है। ठीक है, कालाजार नामक बीमारी का संक्रमण किसके द्वारा होता है? सही आंसर है सैंड फ्लाई के द्वारा। किसके द्वारा? सैंड फ्लाई के द्वारा कालाजार नामक बीमारी फैलती है। ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या मतलब है? तो देखिए वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि से ताप में वृद्धि। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? राइट आंसर है ऊर्जा का। फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में कौन सा ईंधन प्रयुक्त किया जाता है? सही आंसर है यूरेनियम प्लूटोनियम कार्बाइड। किस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस के चश्मे दिए जाते हैं? सही आंसर है दृष्टि वैषम्य वैषम्य।
कुंदनकुलन न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थापित करने का प्रस्तावित है? आंसर है तमिलनाडु। लेजर का संक्षिप्त रूप क्या है, यानी कि लेजर का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है ये। तो इसका फुल फॉर्म है light amplification by stimulated emission of radiation. अधिकांश ओजोन किस मंडल में संकेंद्रित रहती है? सही आंसर है स्ट्रेटोस्फीयर में। टेस्ला किसका मात्रक है? तो फ्लक्स घनत्व का होता है मात्रक क्या? टेस्ला। अगला क्वेश्चन है, ऑस्टियोपोरोसिस की बीमारी किसे प्रभावित करती है? तो ये करती है हड्डियों को। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में एसिटिलीन गैस का प्रयोग करते हैं। पौधों में शर्करा एवं पोषक तत्वों के स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य है? आंसर है पोटास की। लोहा पौधे में क्या भूमिका निभाता है? तो देखिए लोहा पौधे में ऑक्सीजन का स्थानांतरण एवं क्लोरोफिल तथा प्रोटीन के निर्माण में सहायक है। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में पाया जाता है टायलिन। जिस स्थिति में रक्त का थक्का नहीं जमता उसे क्या कहते हैं? तो ये स्थिति है हीमोफीलिया की। शरीर के किस भाग को स्ट्रेटम कार्नियम कहते हैं? तो सबसे बाहरी परत को बोला जाता है क्या? स्ट्रेटम कार्नियम। ऊपरी बाहु की अस्थि किस नाम से जानी जाती है? तो ऊपरी बाहु की अस्थि को जाना जाता है ह्यूमरस के नाम से, ह्यूमरस के नाम से, ठीक है। डीएनए का अनुवांशिक कोड किस वैज्ञानिक ने किस वर्ष में ज्ञात किया? सही आंसर है डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने। कब किया था? 1965 ईस्वी में। चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो सक्रिय आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? Right answer uranium. किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? तो आत्महत्या की थैली कहते हैं लाइसोसोम को। किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर के नाम के साथ किसका आविष्कार जुड़ा है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है परमाणु बम। सिलिकोसिस की बीमारी कहां पर काम करने वाले लोगों को होने की संभावना रहती है? तो सही आंसर है सिलिका की खानों में काम करने वाले लोगों में। एक हरी पत्ती अंधेरे कमरे में रखकर लाल प्रकाश से प्रकाशित की जा जाती है, पत्ती कैसी दिखाई देगी? तो याद रखिएगा ये काली दिखाई देगी। कैसी? काली। जब जर्मेनियम क्रिस्टल से सूक्ष्म मात्रा में आर्सेनिक की अशुद्धि मिला दी जाती है तो बनता है, तो ये बनता है एन टाइप का सेमीकंडक्टर। ट्रांसफार्मर का क्रोड किस धातु का बना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है नर्म लोहे का।
रेडियो एक्टिविटी की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? सही आंसर है हेनरी बेकुरल ने। यदि किसी कॉनकेव दर्पण को पानी में डुबाया जाए तो उसकी फोकस दूरी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए ये अपरिवर्तित रहेगी, ठीक है, अपरिवर्तित रहेगी। पेसमेकर किसकी गति को सामान्य बनाने के लिए लगाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है हृदय की गति को। किसे? हृदय की गति को। हृदय संबंधी असमानताओं का पता लगाते हैं तो ये लगाते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ ग्राफ से, ठीक है, ईसीजी बोलते हैं इसको, ठीक है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ से। मेंडल के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत को क्या कहा जाता है? तो देखिए मेंडल के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कहलाता है अनुवांशिकता का सिद्धांत। रेबीज नामक रोग में मनुष्य का कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? राइट आंसर है तंत्रिका तंत्र। पाचन की दृष्टि से आहारनाल का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? राइट आंसर छोटी आंत। धनुष टंकार नामक बीमारी से बचाव के लिए कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है? सही आंसर है एटीएस का, एंटीटॉक्सिन सीरम का, ठीक है। डिफ्थीरिया रोग, डिफ सॉरी डिफ्थीरिया रोग के लक्षण क्या है? सांस लेने में कठिनाई और दम घुटना, ये है दोस्तों डिफ्थीरिया रोग के लक्षण। प्लेग रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो प्लेग होता है पास्चुरेला पेस्टिस के कारण। काली खांसी रोग किस जीवाणु के कारण होता है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काली खांसी होती है हीमोफिलिस पर्टुसिस के कारण। निमोनिया रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो निमोनिया रोग होता है डिप्लोकोकस न्यूमेनी के कारण। निमोनिया रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंसर है फेफड़ा। कोढ़ रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो माइकोबैक्टीरियम लेप्री के द्वारा होता है कोढ़ रोग। गोनोरिया गोनोरिया रोग किस जीवाणु के कारण होता है? सही आंसर है नाइसेरिया गोनोरियाई के कारण। सिफिलिस रोग किस जीवाणु के कारण होता है? तो सिफिलिस होता है ट्रेपोनम पेलिडम के कारण। सिफिलिस रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंसर है सिसन। बच्चों को डीपीटी टीका किन रोगों से बचाने के लिए लगाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए डीपीटी का टीका लगाते हैं हम। डीपीटी का टीका क्यों लगाते हैं? डिफ्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस से बचाने के लिए। फाइलेरिया रोग किसके कारण होता है? तो ब्रेन बैंक्रोफाइटम कृमि के कारण होता है फाइलेरिया रोग। फाइलेरिया रोग का अन्य नाम क्या है? तो फाइलेरिया रोग का अन्य नाम है हाथी पांव। फफूंद द्वारा होने वाली बीमारी कौन सी है? तो दमा, एथलीट फूट, खा, खाज, गंजापन एवं दाद, ये सभी फंगस से होती हैं। दमा रोग किस फफूंद के कारण होता है? तो दमा रोग होता है एस्परजिलस फ्यूमिगेटस के कारण।
एड्स, डेंगू ज्वार, पोलिया, इन्फ्लुएंजा, चेचक, छोटी माता, गलसोद, खसरा, ट्रैकोमा, हेपेटाइटिस या पीलिया, रेबीज, मेनिंजाइटिस, हार्पीस आदि बीमारियां किस परजीवी के कारण होती हैं? तो ये होती हैं विषाणु के कारण। किस कारण? विषाणु कारण। एलिसा किस रोग की जांच की एक प्रणाली है? तो यह है एड्स की, ठीक है, एच आई वी एड्स में होता है एलिसा टेस्ट। अगला क्वेश्चन है, ए आर टी सेवा की शुरुआत कब की गई? सही आंसर है एक अप्रैल दो हज़ार चार से। डेंगू ज्वार किस मच्छर के काटने से फैलता है? तो डेंगू ज्वार फैलता है दोस्तों एंडीज एजिप्टाई मच्छर के काटने से। किससे? एंडीज एजिप्टाई मच्छर के काटने से। भारत में डेंगू ज्वार का पहला मामला किस शहर में सामने आया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह आया था कलकत्ता में उन्नीस सौ तिरसठ में। पोलियो वैक्सीन का विकास किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया? सही आंसर है जॉन्स साल्क के द्वारा। पोलियो वायरस कितने प्रकार के होते हैं? तो ये होते हैं तीन प्रकार के, type one, type two, type three. Chikungunya virus का मुख्य स्रोत क्या है? सही आंसर है मनुष्य। चिकनगुनिया किस मच्छर के काटने से होता है? तो ये होता है एडिस एजिप्टी मच्छर के काटने से। मनुष्य में होने वाले वर्धनता, haemophilia, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, mongolism या डाउन सिंड्रोम या सॉरी पटाउ सिंड्रोम किस तरह के रोग हैं? तो ये सभी अनुवांशिकी रोग हैं। कैसे? अनुवांशिकी। अगला क्वेश्चन है, सीजोफ्रेनिया किस प्रकार का रोग है? तो ये मानसिक रोग होता है, ठीक है। क्या नाम है इसका? सीजोफ्रेनिया। कैसा रोग है? मानसिक रोग है, ये ध्यान रखिएगा। कैंसर को स्थापित होने में जो समय लगता है उसे क्या कहते हैं? तो ये इसको बोला जाता है लेटेंट, लेटेंट पीरियड। कैंसर कितने प्रकार के होते हैं? तो ये चार प्रकार के होते हैं। देखिए क्या कौन कौन से हैं, तो देखिए इनके प्रकार लिखे हैं, कार्सिनोमास, सार्कोमास, ल्यूकीमियास, लिम्फोमास, ठीक है। किस रेडियो एक्टिव तत्व की उपस्थिति से अस्थि कैंसर होता है? तो ये होता है स्ट्रोंशियम 90 से, ठीक है। इटाई इटाई नामक रोग किस तत्व के कारण होता है? तो ये होता है कैडमियम के कारण। राष्ट्रीय आयोडीन अल्पता विकास कार्यक्रम किस वर्ष शुरू किया गया था? सही आंसर है उन्नीस सौ बासठ में। कब? उन्नीस सौ बासठ में। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत शरीर की आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? तो इसको बोला जाता है एनाटॉमी। क्या कहते हैं? एनाटॉमी। पेसमेकर का प्रयोग कब किया जाता है? तो हृदय गति को कम हो जाने पर पेसमेकर का प्रयोग करते हैं। संपूर्ण शरीर में किसी असामान्यता या विकृति का पता लगाने हेतु किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है?
तो ये है आपका सीटी स्कैन यानी कि कंप्यूटेड टोमोग्राफी, ठीक है, कंप्यूटेड टोमोग्राफी। हृदय संबंधी असमानता का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? आंसर है ईसीजी यानी कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ठीक है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। मस्तिष्क की विकृति का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो देखिए इसको बोलते हैं ईईजी यानी कि इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ, ठीक है, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ इसको बोलते हैं। सबसे बड़ा कपी कौन सा है? आंसर है गोरिल्ला। सबसे छोटा स्तनी कौन सा है? तो यह है छचूंदर। अंडा जरायुज स्तनी कौन सा है? तो अंड सॉरी अंड जरायुज स्तनी है कंगारू। क्या होता है दोस्तों? कंगारू। सबसे व्यस्त मानव अंग कौन सा है? सही आंसर है हृदय। सबसे बड़ा जीवित सरीसृप कौन सा है? राइट आंसर है समुद्री कछुआ। सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? राइट आंसर है कटी कटीपुंज पक्षी। सबसे तेज दौड़ने वाला जंतु कौन सा है? राइट आंसर है चीता। सबसे बड़ा सर्प कौन सा है? तो ये है आपका अजगर पाइथन। सबसे ऊंचा स्तनी कौन सा है? राइट आंसर है जिराफ, जो कि अफ्रीका में पाया जाता है। सबसे बड़ा तथा भारी स्तनी कौन सा है? तो ये है आपका नीली व्हेल। सबसे बड़ा स्थली स्तनी कौन सा है? राइट आंसर है अफ्रीकी हाथी। अंड प्रजक स्तनी कौन सा है? तो एकिडना तथा डक बिल प्लेटिपस, ठीक है, ये होता है अंड प्रजक स्तनी। स्वप्नों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ओनिरोलॉजी, ठीक है, ओनिरो ओन सॉरी ओनिरोलॉजी कहा जाता है स्वप्न अध्ययन को। मनुष्य के सौंदर्य के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो देखिए मनुष्य के सौंदर्य अध्ययन को बोलते हैं कैलोलॉजी। शरीर में सबसे दृढ़ यानी कि मजबूत तत्व क्या है? आंसर है दांत का इनेमल। सबसे तेज तंत्र का आवेग कितने किलोमीटर प्रति घंटा होता है? राइट आंसर है 532 किलोमीटर पर घंटा। गुर्दे का भार लगभग कितना है? तो 150 ग्राम का होता है गुर्दे का भार लगभग। एक बार सांस अंदर लेने में सामान्य वयस्क लगभग कितने मिली हवा अंदर ले जाता है? आंसर है 50 मिली, सॉरी 500 मिली। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक किससे प्राप्त होता है? तो ये होता है पेनिसिलियम कवक से। संसार का सबसे बुद्धिमान होमो होमिनिड कौन है? तो ये है मनुष्य। मनुष्य के शरीर में लगभग कितने बाल होते हैं? तो देखिए मनुष्य के शरीर में लगभग 50 लाख बाल होते हैं। कितने? 50 लाख। कार्ल लैंडस्टीनर को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? राइट आंसर है 1930 में। कुनेन किस पौधे से प्राप्त होता है? सही आंसर है सिनकोना के वृक्ष से।
जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन किसका है? राइट आंसर है हेक्सले, हक्सले का। एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत किसने दिया था? तो एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत बीडल और टेटम ने दिया था। किसने? बीडल और टेटम। घात करो और छिप जाओ नामक नाम से विख्यात विषाणु कौन सा है? तो ये है आर एस बी विषाणु, ठीक है, आर एस बी विषाणु। मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो मनुष्य के आंसू में होता है लाइसोजाइम एंजाइम। जार्विक सेवन क्या है? तो ये कृत्रिम हृदय है जार्विक सेवन। जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम कहाँ हुई है? तो जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम हुई है जल से। वर्णधनता वाले रोगी को लाल रंग कैसा दिखाई देता है? सही आंसर है हरा। कैसा दिखता है? हरा दिखता है। दांतों की संख्या सर्वाधिक किसमें होती है? तो देखिए दांतों की संख्या सर्वाधिक होती है सुअर तथा घोड़े में। किसके कारण कुछ जंतुओं की आंख रात में चमकती हैं? तो ये चमकती हैं टेपीटम के कारण, ठीक है, जैसे कि बिल्ली की आंखें रात को चमकती है, ठीक है, टेपीटम के कारण। मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कहाँ पाया जाता है? तो यह आंत में पाया जाता है। केंचुए में कितनी आंखें होती हैं? तो याद रखिएगा केंचुए में आंख नहीं होती है। बिच्छू में, बिच्छू में विष कहाँ होता है? तो ये इसके डंक में होता है। न्यूजीलैंड में पाए जाने वाला उड़नहीन पक्षी कौन सा है? राइट आंसर है कीवी। वेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? राइट आंसर है चार। स्तनपायी के उत्सर्जनीय उत्पाद सूत्र में किसकी अधिकता पाई जाती है? आंसर है यूरिक अम्ल की। डायनासोर क्या थे? तो ये सरीसृप जो लुप्त हो गए, ठीक है, डायनासोर। मैमथ किसके पूर्वज माने जाते हैं? आंसर है हाथी के। किसके? हाथी के। केंचुआ किसानों का मित्र क्यों है? क्वेश्चन है केंचुआ किसानों का मित्र कहलाता है क्यों? तो याद रखिएगा क्योंकि वह जमीन को छिद्रयुक्त बनाकर मृदा में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाता है। समुद्री घोड़ा क्या है? तो समुद्री घोड़ा एक मछली है, ध्यान रखिएगा। किस मछली के शरीर से विद्युत अंग पाए जाते हैं जिनसे विद्युत निकलती है? आंसर है टारपीडो। मेंढक में कौन से मैथुन अंग नहीं पाए जाते? आंसर है नर मैथुन अंग। बड़ी आंत की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो बड़ी आंत की लंबाई होती है 1.5 मीटर। कितनी? 1.5 मीटर। सर्वाधिक पुनरुद्वान भवन की क्षमता किसमें होती है? आंसर है यकृत में। सबसे कम पुनरुद्भवन की क्षमता किसमें होती है? तो ये होती है मस्तिष्क में। लड़कियों में यौवन अवस्था का प्रारंभ कब होता है? तो ये होता है तेरह वर्ष की उम्र में। 24 घंटे में कितने लीटर मूत्र का उत्सर्जन होता है? तो 24 घंटे में लगभग दो लीटर मूत्र का उत्सर्जन होता है। खेती की सर्वाधिक पुरातन प्रणाली कौन सी है? तो यह है आपकी झूम कृषि। कौन सी? झूम कृषि। क्लोरोफ्लूरोकार्बन के बाद ओजोन स्तर का दूसरा प्रमुख विध्वंसक कौन सा है? सही आंसर है नाइट्रोजन ऑक्साइड। ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओजोन स्तर के क्षरण का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो ये लगाया था जोसेफ फार फॉरमैन ने। ठीक है, उन्नीस सौ पिचासी में इंग्लैंड के हैं ये।
टिकाऊ या स्थायी विकास की अवधारणा के सर्वप्रथम प्रतिपादक कौन थे? तो ये थे ब्रंटलैंड। तो क्या नाम इनका? ब्रंटलैंड, उन्नीस सौ सतासी। द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन की संज्ञा किस सम्मेलन को प्रदान की गई है? आंसर है जोहान्सबर्ग सम्मेलन 2002 को। भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई? सही आंसर उन्नीस सौ बयासी में। कब की गई? उन्नीस सौ बयासी में। नाविकीय, सॉरी, भारतीय नवीनीकरण, भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। पर्यावरण निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन थे? आंसर है कार्ल रिटर। संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2002 को किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया? सही आंसर सतत विकास का। इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? राइट आंसर है आर्नस्ट हेकेले ने। ठीक है। पारिस्थितिकी के जनक की संज्ञा किसे प्रदान की गई है? आंसर है आर आर्नस्ट हेकेल को। एंजाइम क्रियाशीलता का सर्वोत्तम ताप क्या है? सही आंसर है 25 से 35 डिग्री सी। वनस्पति के सड़ने से कौन सी गैस निकलती है? तो वनस्पति के सड़ने से मीथेन गैस निकलती है। श्वसन मूल किस प्रकार की वनस्पति में मिलता है? तो श्वसन मूल मिलता है दोस्तों मैनग्रोव प्रकार की वनस्पति में। यूट्रिकुलेरिया, नेपनथिस, डायोनिया एवं ड्रोसेरा कैसे पौधे के उदाहरण हैं? तो ये सभी कीट भक्षी पौधे हैं। कैसे? कीट भक्षी। किस प्रकाश कर, किस प्रकाश रंग में प्रकाश संश्लेषण होता है? तो ये होता है लाल एवं नीला में। कुछ जंतु शाकाहारी एवं मांसाहारी दोनों होते हैं, वे क्या कहलाते हैं? तो उसको बोलते हैं सर्वभक्षी। एक तालाब के पारिस्थितिक तंत्र का जीव भार पिरामिड कैसे बनेगा? तो ये बनेगा उल्टा। प्रत्येक पोषण तत्व के जंतु कितने प्रतिशत ऊर्जा अलग पोषण कर तल को देते हैं? आंसर है दस परसेंट। मृत जीवी खाद्य श्रृंखला को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है डेट्रीटस। क्या कहते हैं? डेट्रीटस। किस क्रिया द्वारा पृथ्वी से वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस युक्त होती है? तो यह है विनाइट्रीकरण। नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, फास्फोरस तथा कार्बन के चक्रों में से किसमें सर्वाधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है? आंसर है हाइड्रोजन चक्र में। अधिकांश पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। धान का पौधा नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण करता है? तो ये करता है अमोनिया के रूप में ग्रहण। वायुमंडलीय नाइट्रोजन का विभिन्न यौगिकों में परिवर्तन क्या कहलाता है? आंसर है नाइट्रोजन स्थिरीकरण। ज्वालामुखी के फटने से कौन सा प्राकृतिक चक्र दुष्प्रभावित होता है? आंसर है फास्फोरस चक्र। सर्वप्रथम पा, पारिस्थितिकी स्तूप की परिकल्पना किसने प्रस्तुत की? आंसर है चार्ल्स एल्टन ने।
किसी स्थान की आपेक्षिक आर्द्रता ज्ञात करने के उपकरण को क्या कहते हैं? जिसको बोला जाता है साइक्रोमीटर। सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द को का किसने किया था? आंसर है ई ओ विल्सन ने। किसने? ई ओ विल्सन ने। भारत में किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी उष्ण स्थल की संज्ञा दी गई है? आंसर है पश्चिमी घाट को। संसार में किस देश के वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? तो ये पाई जाती है ब्राजील के। जैव विविधता संधि कब से प्रभावी हुई है? तो ये हुई थी 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से। डोडो पक्षी तथा लाल पांडा नामक विलुप्त जीव जातियां जीव जातियां किस देश में पाई जाती हैं? तो ये क्रमशः मॉरिशस और चीन में पाई जाती हैं। हॉट स्पॉट की अवधारणा के प्रतिपादक कौन थे? आंसर है नॉर्मन मायर्स, 1988 समय भी याद रखिएगा। भारत में प्रथम जैव मंडलीय क्षेत्र नीलगिरी की स्थापना कब की गई? तो ये की गई 1986 में। कल्प वृक्ष उपमा किस वृक्ष को प्रदान की गई है? आंसर है नारियल को। बेंजीन के कारण किस रोग की संभावना सर्वाधिक होती है? राइट आंसर है रक्त कैंसर की। जीवाणु का कौन सा विभेद पेट्रोलियम तेल अधिप्लावों का उपचार करने में सक्षम है? तो यह है स्यूडोमोनास प्रजाति। रेडियोधर्मी प्रदूषण के मापन की इकाई क्या है? आंसर है रोएंटजन। क्या है? रोएंटजन। मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषक क्या कहलाते हैं? तो इसको बुलाते हैं, इसको बुलाते हैं हुमेलिन। क्योटो प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ था? राइट आंसर है 16 फरवरी 2005 में। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम का संशोधन कब किया गया? राइट आंसर 1991 में। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? तो जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। कहां पर? मध्य प्रदेश में। पेंगुइन नामक पक्षी कहां पाया जाता है? तो पेंगुइन नामक पक्षी अंटार्कटिका में पाया जाता है। श्याम मृग कहां पाए जाते हैं? तो श्याम मृग राजस्थान में मिलते हैं। भारत में कौन सी प्रजाति के कपि पाए जाते हैं? तो भारत में गिब्बन प्रजाति के कपि पाए जाते हैं। ग्रीन हाउस गैस के कारण पृथ्वी के बढ़ते तापमान को सिद्धांत 1903 में किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो ये दिया था स्वांते एरिनस ने। पहला संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण व विकास सम्मेलन जून उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के किस शहर में आयोजित किया गया? राइट आंसर है रियो डी जेनेरियो में। किस जलवायु परिवर्तन पर सम्मेलन में ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करने का प्रस्ताव स्वीकार किया गया? राइट आंसर है सोलहवें कोप सम्मेलन में। ओजोन परत की नुकसान पहुंचाने वाले क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्सर्जन पर रोक लगाने के लिए मॉन्ट्रियल मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए गए? सही आंसर है उन्नीस सौ सतासी में। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों और उनके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, क्या कहलाता है? तो इसको कहते हैं पारिस्थितिकी।
ऑस्टियोमेलेशिया नामक रोग शरीर में कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? आंसर है कंकाल तंत्र। यदि किसी वस्तु को पानी में डुबाया जाता है तो उसका वजन कम क्यों लगता है? आंसर है उत्प्लावकता बल के कारण। बिजली की घंटी के विद्युत तार के किस प्रभाव का उपयोग किया जाता है? आंसर है चुंबकीय प्रभाव का। अस्थियों एवं कंकाल तंत्र के अध्ययन से कौन सी शाखा संबंधित है? तो इसको बोलते हैं ऑस्टियोलॉजी। कवकों की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है? आंसर है काइटिन की। प्याज किस वनस्पतिक कुल से संबंधित है? तो यह है लिली एशी कुल से संबंधित। हृदय पेशियों को किस धमनी के द्वारा रक्त पहुंचाया जाता है? आंसर है कोरोनरी धमनी के द्वारा। शरीर के संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी है? राइट आंसर है सेरिबेलम। खुर, नाखून, सींग एवं दांत किस प्रकार के कंकाल तंत्र के उदाहरण हैं? तो यह है बाहा। बाहा कंकाल तंत्र के उदाहरण हैं। इंसुलिन का कार्य क्या है? तो देखिए, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है इंसुलिन। किस रेडियोएक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता के देश पोलैंड के नाम पर रखा गया? आंसर है पोलोनियम। नाभिक से निकलने वाले तीन विकिरणों में से किसकी भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो ये होती है गामा किरणों की। तापमानिकीय अभिक्रिया पदार्थ की किस अवस्था में होती है? राइट आंसर है प्लाज्मा अवस्था में। सिरका उद्योग में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त किया जाता है? आंसर है एसीटोबैक्टर एसिटी। किन जीवाणुओं को साइनोबैक्टीरिया बैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है? राइट आंसर है नीले हरे शैवाल को। धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धान का वैज्ञानिक नाम है ओराइजा स्टाइवा। अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? सही आंसर है मेंडल ने। ऑस्टियोमेलेशिया नामक रोग शरीर में कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? आंसर है कंकाल तंत्र। शरीर के द्रव में जल और नमक के मिश्रण के नियमन को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं ओस्मो रेगुलेशन। प्रतिकरण के अस्तित्व के सिद्धांत घोषणा सर्वप्रथम किसने की थी? तो ये की थी पी ए एम डीराक ने। ध्रुवण किस प्रकार की तरंगों का गुण है? तो यह है अनुप्रस्थ तरंगों का गुण। लार किसके पाचन में सहायक है? तो याद रखिएगा, लार स्टार्च के पाचन में सहायक है। इंसुलिन रक्त में किसकी मात्रा नियंत्रित करती है? आंसर है ग्लूकोज की। डायबिटीज के मरीज के लिए इंसुलिन का कार्य क्या है? आंसर है रक्त में चीनी के स्तर पर नियंत्रण करना। उस अधातु का नाम बताइए जो प्रकाश को परावर्तित करती है, तो यह है हीरा। ग्रहों की गति के नियम किसने प्रतिपादित किए? सही आंसर है केपलर। समान ताप पर हाइड्रोजन, ऑक्सीजन व नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल सर्वाधिक किसमें सर्वाधिक होती है? तो ये होती है हाइड्रोजन में। पौधे दिन में निकलते एवं रात में लेते हैं क्या? ऑक्सीजन।
शुष्क बैटरी सेल में किस प्रकार की ऊर्जा संधारित होती है? तो ये होती है रासायनिक ऊर्जा। कौन सी? रासायनिक ऊर्जा। नाभिकीय विकिरण से शरीर का कौन सा अंग सबसे पहले प्रभावित होता है? तो ये होता है अस्थि मज्जा। मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? तो विटामिन डी और विटामिन ए होता है इसके अंदर। एक समान नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? राइट आंसर है 25 सेंटीमीटर। कुष्ठ रोग के जीवाणु की खोज किसने की थी? आंसर है हैंसन ने। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था ए फ्लेमिंग ने। यदि परमाणु की तीसरी कक्षा सबसे बाहरी कक्षा हो तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक संख्या कितनी हो सकती है? तो ये हो सकती है 18। सोडियम आयन की इलेक्ट्रॉनिक संरचना क्या है? आंसर है 2 और 8। क्रिप्टॉन और रूबिडियम आरबी क्या कहलाते हैं? तो ये दोनों ही समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। कोशिका में राइबोसोम का कार्य क्या है? आंसर है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना। एक मनुष्य का डायस्टेलिक दाब एचजी के कितने एमएम के बराबर होता है? तो ये होता है 80 के बराबर। किस रंग के प्रकाश की किरणों की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण द्रुततर गति से होता है? तो ये होता है लाल। टेस्ला किस भौतिक राशि का मात्रक है? आंसर है चुंबकीय क्षेत्र का। रिकेट्स का रोग किसकी कमी के कारण होता है? राइट आंसर विटामिन डी की कमी से। थायमिन की कमी से कौन सा रोग होता है? सही आंसर है बेरी बेरी। सिरका किसका वाणिज्यिक नाम है? राइट आंसर है एसिटिक अम्ल का। किसका? एसिटिक अम्ल का। अपमार्जक मिलाने से पानी का पृष्ठतनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है ये घट जाता है। कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर धारा विद्युत धारा को बनाते हैं? तो ये है छह दशमलव दो पांच गुणे दस की घात बारह। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? आंसर है आइसोप्रीन का। बार किसका मात्रक है? तो बार वायुमंडलीय दाब का मात्रक होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा ये। गैलेना किसका अयस्क है? तो गैलेना सीसा का अयस्क होता है। रॉकेट के उड़ने का सिद्धांत भौतिक की किस राशि के संरक्षण पर निर्भर करता है? तो ये करता है संवेग, सॉरी, रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। ग्रहों की गति के संबंध में केपलर का एरियल वेग के नियत रहने का नियम भौतिक की किस राशि के संरक्षण पर निर्भर करता है? तो ये करता है कोणीय, कोणीय संवेग के संरक्षण पर। कौन सा यौगिक oil, oil of winter green के नाम से जाना जाता है? आंसर है मेथिल सैलिसिलेट। सिनेबार किसका प्रमुख अयस्क है? तो सिनेबार है पारे का प्रमुख अयस्क। कीमोथेरेपी क्या है? तो रासायनिक पदार्थों के उपयोग से रोगों की चिकित्सा करना कीमोथेरेपी कहलाता है। यदि दूरस्थ वस्तु से आने वाली किरणें रेटिना के आगे फोकसित हो जाती हैं तो दृष्टि में कौन सा दोष कहा जाएगा? तो ये होगा मायोपिया, यानी कि निकट दृष्टि दोष।
किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं पावर हाउस, ठीक है, कोशिका का पावर हाउस। होमोसेपियंस किस जीवधारी का वैज्ञानिक नाम है? आंसर है मनुष्य का। किसका है? मनुष्य का। हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? पौधे के मृदाविहीन संवर्धन यानी कि जल माध्यम में पौधा उगाना, यह है आपका हाइड्रोपोनिक्स। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या है? सही आंसर है ल्यूमेन। कोणीय संवेग की बीमा क्या होती है? तो ये होती है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस वन। गैस नियतांक का एसआई मात्रक क्या है? तो गैस नियतांक का एसआई मात्रक है जूल पर kilo mole, calorie mole, sorry kilo, sorry kilo mole. कार्बनिक अम्ल का सिद्धांत रासायनिक नाम क्या है? आंसर है फिनॉल। कार्नेलाइट किसका खनिज है? तो कार्नेलाइट मैग्नीशियम का खनिज है। न्यूटन का गति का प्रथम नियम किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसको कहते हैं जड़त्व का नियम। बेलाडोना नामक औषधि एट्रोपा बेलाडोना नामक पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो ये मिलती है जड़ तथा पत्तियों से। थाइमीन कौन सा विटामिन है? थाइमीन विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है। कंजेक्टिवाइटिस शरीर के किस अंग का रोग है? तो यह है आंख का रोग। प्यास का केंद्र कहाँ होता है? तो प्यास का केंद्र होता है हाइपोथैलेमस में। कच्ची चीनी को रंगविहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह है, तो इसको बोलते हैं एनिमल चारकोल। अग्निशमन यंत्रों में भरा सोडियम बाइकार्बोनेट घोल किससे क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है? तो ये करता है गंधक से, गंधक के अम्ल से क्रिया। यदि दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच शक्ति और दूरी दो गुनी हो जाए तो उनके बीच लगने वाला बल, याद रखिएगा, चौगुना बढ़ जाएगा। भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को किस अंतरिक्ष में या अंतरिक्ष यान में गए थे? तो इसका नाम याद रखिएगा, इसका नाम है सोयूज टी ग्यारह। राकेश शर्मा को सभी जानते हैं, लेकिन ये अंतरिक्ष यान का नाम याद रखना जरूरी है, एग्जाम में पूछ सकता है। केंद्रीय शुष्क जोन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो ये है आपके जोधपुर में। जीवों के क्लोन यानी कि हमशक्ल तैयार करने की वैज्ञानिक पद्धति क्या कहलाती है? तो इसको बोलते हैं क्लोनिंग। जैव ऑक्सीकरण के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा का संचय कहाँ होता है? राइट आंसर है एटीपी अणुओं में। प्रकाश के ध्रुवीकरण प्रभाव का पता लगाने वाले भारतीय वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो उनका नाम है चंद्रशेखर वेंकट रमन, यानी कि सीवी रमन की बात कर रहा है ये। एम्स का संक्षिप्त रूप क्या है? यानी कि एम्स का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो इसका फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science. जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वसन की गति क्या होगी? आंसर है बढ़ जाती है ये, ठीक है, बढ़ जाती है। रेडियो के आविष्कारक जी मार्कोनी कहाँ के रहने वाले थे? तो ये थे इटली के।
माइक्रोबायोलॉजी संबंधित है तो माइक्रोबायोलॉजी संबंधित है दोस्तों अति सूक्ष्म जीवों के अध्ययन से। घुले हुए सफेद कपड़ों में नील लगाने से वह अधिक सफेद व चमकीले हो जाते हैं, इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? राइट आंसर है रॉबर्ट हुक ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अपश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है तो ये होती है 20 हर्ट्ज से कम। श्वेत रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य क्या है? राइट आंसर है रोगों से रक्षा करना। पास्कल मात्रक में वायुमंडलीय वायुमंडलीय दाब कितना होता है? सॉरी, वायुमंडलीय दाब कितना होता है? तो ये होता है दस की घात पांच पास्कल। साइटोकाइनेसिस में किसका विभाजन होता है? आंसर है कोशिका द्रव का। मेथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र क्या है? राइट आंसर है सी एच थ्री ओ एच। जब दो कण टक्कर के पश्चात एक दूसरे से चिपक जाते हैं तो टक्कर कहलाती है, जिसको बोलते हैं पूर्णता अप्रत्यास्थ। किसी क्षेत्र में गुरुत्वीय क्षेत्र शून्य तो उस क्षेत्र में गुरुत्वीय विभव होगा तो ये होगा नियत यानी कि कांस्टेंट। जब प्लस क्यू आवेश को कम विभव वाले बिंदु से अधिक विभव वाले बिंदु पर ले जाया जाता है तो उसकी ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? याद रखिएगा, ऐसी स्थिति में ऊर्जा बढ़ जाती है। विद्युत क्षेत्र में स्वतंत्र ऋण आवेश जैसे कि इलेक्ट्रॉन गति करता है तो ये, ये निम्न विभव से उच्च विभव की ओर गति करता है। जल के वैद्युत अपघटन में थोड़ा अम्ल या क्षार क्यों मिलाया जाता है? तो याद रखिएगा, जल को विद्युत चालक बनाने के लिए। बहुप्रचलित खतरनाक बीमारी सार्स का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है sir severe acute respiratory syndrome. Antigen क्या होते हैं? तो एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक ही एंटीजन कहलाते हैं। रवों के रूप में सबसे पहले किस एंजाइम को तैयार किया गया? आंसर है यूरिएज को। यूजेनिक्स किसके अध्ययन का विज्ञान है? तो यह मानवों के अनुवांशिकी अध्ययन का विज्ञान है। वसा का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? राइट आंसर है लाइपेज। जीव द्रव्य सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो जीव द्रव्य सिद्धांत की खोज की थी सुल्ज ने। किसने? सुल्ज ने। यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? आंसर है किडनी यानी कि गुर्दा। कलपक्कम किसके लिए पादप रहता है? तो यह परमाणु शक्ति परियोजना के लिए है। पागल कुत्ते के काटने से भयानक रोग होता है तो इसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिया। क्या कहते हैं? हाइड्रोफोबिया। कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा यथा कैंसर जैसे रोगों में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो ये उत्सर्जित करता है दोस्तों गामा किरण, ध्यान रखिएगा। यदि कोई व्यक्ति कार से घर से निकलता है तथा टी सेकंड पश्चात वापस लौट आता है, यदि गंतव्य दूरी एक्स हो तो उसका औसत चाल क्या होगा? तो याद रखिएगा इसका औसत चाल होगा शून्य। सबसे बड़ा फूल किस पौधे का रहता है? तो ये होता है रेफलीसिया का। वर्गीकरण से संबंधित शाखा कौन सी है? तो ये है आपकी टैक्सोनॉमी। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो रासायनिक दृष्टि से चीनी है सैक्रोज।
क्लोरोफॉर्म को भूरी बोतल में क्यों रखा जाता है? क्योंकि ऑक्सीकृत होकर यह विषैला विषैला पदार्थ बन जाता है, इसलिए। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? आंसर है ओरस्टेड ने। मैथिल सेलिसिलेट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आंसर है ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन के नाम से। कार्नेलाइट किसका खनिज है? तो यह है मैग्नीशियम का। जल के अणु किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल के अणु बने होते हैं, बंधे होते हैं उपसहसंयोजी बंध से। किसी माध्यम में वस्तु की चाल और ध्वनि की चाल का अनुपात क्या कहलाता है? तो उसको बोलते हैं मैक नंबर। क्या कहते हैं? Mach number. विद्युत विच्छेदन में किसी पदार्थ के एक रासायनिक तुल्यांक को विक्षेपित करने के लिए कितने विद्युत आवेश की आवश्यकता होती है? आंसर है नौ हजार, सॉरी, छियानवे हजार पांच सौ कूलाम विद्युत आवेश की। चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? सही आंसर है यूरेनियम का। परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के की स्थिति का पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग करते हैं? सही आंसर है एन ए ट्वेंटी फोर का। यदि यू विघटित होकर प्रोटेक्टियम बनाता है तो इसमें कितने अल्फा और बीटा किरणों का उत्सर्जन हुआ है? आंसर याद रखिएगा, एक अल्फा और एक बीटा किरण का। एंथ्रोपोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो देखिए एंथ्रोपोलॉजी में अध्ययन होता है मानव के उद्भव एवं विकास के संबंध में विषय से। एक एंगस्ट्रॉम मात्रा कितने नैनोमीटर मात्रा के तुल्य है? तो ये होता है पॉइंट वन एन एम के, यानी कि नैनोमीटर के। गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है? गैमेक्सिन का रासायनिक नाम है बेंजीन हेक्साक्लोराइड। सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुना से कम की द्रव्यमान सीमा को क्या कहते हैं? तो इसको बोला जाता है चंद्रशेखर सीमा। संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? राइट आंसर है बल के। विद्युत विच्छेदन में किसी पदार्थ के एक रासायनिक तुल्यांक को विच्छेदित करने के लिए कितने आवेश की आवश्यकता होती है? राइट आंसर है छियानवे हजार पांच सौ कूलाम की। एक बीटा कण के उत्सर्जन से परमाणु संख्या तथा परमाणु द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है? आंसर है परमाणु क्रमांक एक बढ़ जाता है और परमाणु संख्या अपरिवर्तित रहती है। अस्थियों एवं कंकाल के तंत्र के अध्ययन से संबंधित शाखा कौन सी है? तो देखिए इस शाखा का नाम है ऑस्टियोलॉजी। बड़ी आंत का पहला भाग क्या कहलाता है? तो बड़ी आंत का पहला भाग कहलाता है कोलोन। दूध को दही में कौन सा एंजाइम परिवर्तित करता है? तो देखिए दूध को दही में बदलने वाले एंजाइम का नाम है रेनिन। क्या कहते हैं इसको? रेनिन।
यकृत उत्सर्जन क्रिया में किस प्रकार सहायता करता है? आंसर है अमोनिया को यूरिया में बदलकर, ठीक है, अमोनिया को यूरिया में बदलकर। स्मरण शक्ति एवं चिंतन का कार्य मस्तिष्क का कौन सा भाग करता है? तो ये करता है सेरिब्रम। खींचकर किसी तार की लंबाई दूनी कर देने से उसके विशिष्ट प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? याद रखिएगा, इसका विशिष्ट प्रतिरोध अपरिवर्तित रहता है। बल, संवेग, आवेग कैसी राशियां हैं? तो ध्यान रखिएगा, बल, संवेग, आवेग ये सभी सदिश राशियां हैं, यानी कि वेक्टर। तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फल होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया? इंपॉर्टेंट है ये परिभाषा, ऐसी ही आती है एग्जाम में डायरेक्ट। तो ये प्रतिपादित किया था मोस्ले ने। आवर्त सारणी के चतुर्थ आवर्त में कितने तत्व हैं? आंसर है अठारह। कितने हैं? अठारह। किसी वस्तु के जल तुल्यांक तथा ऊष्माधारिता के संख्यात्मक मान में क्या संबंध है? तो ये है बराबर होते हैं। आंख के किस भाग द्वारा आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित की जाती है? तो ये की जाती है आइरिस के द्वारा। किसके? आइरिस के द्वारा। कॉकरोच किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये करता है ऑर्थोपोडा संघ का प्रतिनिधित्व। पौधों में ऊर्जा स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य है? आंसर है फास्फोरस की। प्याज किस वनस्पतिक कुल से संबंधित है? तो प्याज है दोस्तों लिलीएसी वनस्पतिक कुल से संबंधित है। रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? तो रासायनिक रूप, रूप से milk of magnesia M G O two O H का होल ट्वाइस, ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है ये। निमज्जित वस्तु का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? आंसर है सोनार का। किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो अंतर पाया जाता है कोशिका भित्ति से। किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? आंसर है फैट, यानी कि वसा। सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? तो इसमें भरते हैं मरकैप्टन, यानी कि थायो एल्कोहल। वर्धनता किन रंगों की लिए होती है? तो ये होती है लाल और हरे रंग के लिए, ठीक है, लाल और हरे रंग के लिए। मधुमेह से पीड़ित व्यक्ति के शरीर में कौन सा पदार्थ नहीं बनता है? आंसर है इंसुलिन। मैग्नीफाई ग्लास के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? आंसर है कम फोकस दूरी के उत्तल लेंस का प्रयोग। कोणीय संवेग का मात्रा क्या है? तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर सेकंड की पावर माइनस वन, ये है आपका कोणीय संवेग का मात्रक। कोणीय संवेग के संरक्षण का सिद्धांत क्या है? तो देखिए, अपने अक्ष पर घूमते हुए पिंड पर यदि कोई बाह्य बल पूर्णतः ना लग रहा हो तो पिंड का कोणीय संवेग नियत रहता है। यह है कोणीय संवेग का संरक्षण। संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? तो ये होती है बल के बराबर, यानी कि फोर्स के बराबर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, यदि जीरो डिग्री सी ताप पर एक ग्राम बर्फ को 80 डिग्री सी वाले एक ग्राम पानी में डाला जाए तो मिश्रण का अंतिम ताप क्या होगा? तो अंतिम ताप होगा इसका जीरो डिग्री सी।
होलोग्राफी में किसका, किस प्रकार के चित्र बनते हैं? तो ये बनते हैं त्रिविमीय, यानी कि थ्री थ्री डायमेंशन। आवर्त सारणी के द्वितीय और तृतीय आवर्त में कितने कितने तत्व हैं? तो दोनों में आठ आठ तत्व हैं, ध्यान रखिएगा। विटामिन ए की कमी से होने वाले जीरो पेथलिमिया शरीर के किस अंग से संबंधित हैं? तो ये है नेत्रों से संबंधित। श्यानता की एसआई मात्रा क्या है? आंसर है पॉइज। वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा? आंसर है काला दिखाई देगा। ये कैसा? काला। जेम्स चैडविक ने किस मूल तत्व की खोज की थी? इंपॉर्टेंट नाम है जेम्स चैडविक, इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज की थी। परमाणु में प्रोटॉन कहाँ स्थित होते हैं? तो नाभिक के भीतर होता है दोस्तों, परमाणु के अंदर प्रोटॉन, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। पत्तियों का रंग रंग पत्तियों का रंग किसकी उपस्थिति के कारण हरा होता है? तो देखिए ये होता है क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण। जल के अंदर वायु का बुलबुला किस प्रकार के लेंस की भांति व्यवहार करता है? तो ये करता है अवतल लेंस की भांति। कांच का लाल चटक रंग क्या मिलकर मिलाकर दिया जाता है? तो ये दिया जाता है क्यूप्रस लवण मिलाकर। प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? सही आंसर है ट्रिप्सिन। किस रंग के प्रकाश में पौधे में प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक होता है? आंसर है लाल प्रकाश रंग में, लाल रंग के प्रकाश में, सॉरी। मॉर्फिन पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? आंसर है पुष्पकली या फिर कैपरस्यूल से। किस भारतीय सैटेलाइट को कल्पना चावला की स्मृति में कल्पना फर्स्ट नाम दिया गया? आंसर है मैट सेट को। प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्टिकल फाइबर ये प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। एड्स से मानव शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है प्रतिरक्षा तंत्र पर प्रभाव पड़ता है एड्स से। सिरका उद्योग, सिरका उद्योग में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त किया जाता है? आंसर है एसीटोबैक्टर एसिटी। रासायनिक तत्वों को संकेत के रूप में व्यक्त करने का पहला प्रयास किसने किया था? तो ये किया था बर्जिलियस ने, ठीक है, किसने? बर्जिलियस ने। आवेग बराबर होता है, याद रखिएगा, आवेग बराबर होता है बल तथा उसकी क्रिया के समय के गुणनफल के बराबर। हेनरी किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो हेनरी होता है प्रेरणा प्रेरणा गुणांक का मात्रक। कृत्रिम उपग्रह में विभिन्न उपकरणों का ऊर्जा स्रोत क्या है? राइट आंसर है सौर ऊर्जा। वह गैस कौन सी है जो स्वयं जलती है लेकिन जलाने में सहायक नहीं होती तथा जो सड़े अंडे जैसी गंध देती है? तो ये है हाइड्रोजन सल्फाइड। कैलामिन किस तत्व का प्रमुख अयस्क है? राइट आंसर है जिंक का। लोहे पर जंग लगने से लोहे का अपचय यानी कि रिडक्शन होता है, यह ऑक्सीकरण है। तो या ये अपचयन है या फिर ऑक्सीकरण है, ये पूछ रहा है ये, तो ये है आपका ऑक्सीकरण।
अंडे का बाह्य खोल प्रमुखता किसका बना होता है? तो याद रखिएगा ये बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का, इसका सूत्र है सी ए सी ओ थ्री। तंबाकू में उपस्थित हानिकारक एल्केलॉइड कौन सा है? तो इस ये है आपका निकोटीन, ठीक है, तंबाकू में निकोटीन होता है, हानिकारक है ये। ओरल रिहाइड्रेशन विलयन को किस रोग में प्रयोग करने की सलाह दी जाती है? आंसर है दस्त में। यदि कोई वस्तु आपतित प्रकाश के सभी अवयव रंगों का अवशोषण कर ले तो कैसी दिखाई देगी? तो ये काली दिखाई देगी, ब्लैक। सूर्य विकिरण को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो लगभग सूर्य विकिरण को देखिए, प्रकाश में विकिरण को पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ सेकंड। सेक्सटेंट का उपयोग किसकी माप में किया जाता है? तो दो पिंडों के बीच कोणीय दूरी की माप के लिए सेक्सटेंट का प्रयोग करते हैं। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पक जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो याद रखिएगा, प्रेशर कुकर के अंदर दाब बढ़ने से पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है, इसलिए खाना जल्दी पकता है। रेडियो तरंगों के प्रेषण में सहायता करने वाली वायुमंडलीय परत कौन सी है? तो यह है आइनोस्फीयर। हृदय का हृदय एक झिल्ली से ढका होता है जिसे कहते हैं, तो इसको बोला जाता है पेरिकार्डियम। क्या कहते हैं? पेरिकार्डियम। धारा घनत्व कौन सी राशि है, अदिश या सदिश? तो ध्यान रखिएगा, धारा घनत्व सदिश राशि है दोस्तों। यदि 40 वाट व 100 वाट के तंतु समान लंबाई के हों तो किस बल्ब का तंतु अधिक मोटा होगा? याद रखिएगा 100 वाट के बल्ब का तंतु अधिक मोटा होगा। निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहां बनता है? तो ये बनता है रेटिना के सामने। ट्राइटियम किसका समस्थानिक है? तो ट्राइटियम है दोस्तों हाइड्रोजन का समस्थानिक। किसका? हाइड्रोजन का। मेंडलीफ का आवर्त नियम परमाणु क्रमांक अथवा परमाणु भार पर आधारित है। तो दोस्तों ये आधारित है परमाणु भार पर, याद रखिएगा इसको। अनुवांशिकी के जनक मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए किस अन्न को चुना था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इन्होंने चुनाव किया था मटर के पौधे का। रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास क्या है? तो वाटर ग्लास होता है सोडियम सिलिकेट। दर्द दूर करने वाली दवाएं क्या कहलाती हैं? दर्द दूर करने वाली दवाएं कहलाती हैं analgesic. Two two dichloro diethyl sulphide किस रसायन का नाम है? तो यह है मस्टर्ड गैस का रसायन नाम, ये इसका सूत्र भी दिया गया है। कौन सा तार सूर्य के, कौन सा तारा सूर्य के सबसे निकट है? तो अल्फा, अल्फा सेंचुरी सूर्य से सबसे निकट तारा है। सेलों के लिए एम्पियर आवर मात्रक में क्या मापते हैं? तो ध्यान रखिएगा क्षमता को मापा जाता है, ठीक है, कैपेसिटी को। फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट के साधारणतः क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं हरा कसीस। यदि माता का रक्त समूह ए तथा पिता का बी, तो संतान में कौन सा रक्त समूह हो सकता है? तो देखिए कौन कौन से हो सकते हैं, ए, बी, ए बी तथा ओ बी हो सकता है, ठीक है। किस प्रकार के सिंड्रोम से पीड़ित मनुष्य अधिक लंबेपन, मानसिक दोष एवं असामाजिक आचरण के शिकार होते हैं? तो ये होते हैं एक्स वाई वाई सिंड्रोम के।
शरीर के द्रव्य में जल और नमक के मिश्रण के नियमन को क्या कहते हैं? तो उसको बोला जाता है ओसमो, ओस्मो रेगुलेशन। भोजन में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो ये होता है, इसका नाम है दोस्तों क्वाइसियोरकोर, ठीक है, क्वाइसियोकर। पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु कौन सी है, यानी कि क्लोरोफिल में, तो इसमें होता है मैग्नीशियम। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? सही आंसर है रॉबर्ट नोयस तथा गार्डन नूर ने 1971 में। सिग्नल आवृत्ति श्रव्य तरंग के बाहर तरंग पर अध्यारोपण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं मॉडुलन, ठीक है, मॉडुलन। बंद गोभी के नील लोहित पत्तों का रंग शीतल जल में नहीं छूटता किंतु उबलते हुए जल में छूट जाता है, क्यों? तो याद रखिएगा वर्णक शीतल जल में घुलनशील होता है, इसी कारण। जब एक कोलायडी या तंत्र का परिक्षेपण माध्यम गैस को माना जाए तो उसे क्या कहा जाता था, क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं एरोसोल। एक प्रक्षेपक उत्तर की ओर मुख करके उत्तर दिशा में जाते हुए इलेक्ट्रॉन को देखता है कि वह पश्चिम की ओर विक्षेपित हो जाती है। प्रक्षेप की स्थिति है, तो याद रखिएगा ये स्थिति है दक्षिणी गोलार्ध में। कहां पर है? दक्षिणी गोलार्ध में। किस घटना के कारण आकाश नीला दिखाई देता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रकीर्णन, प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना के कारण आकाश नीला दिखता है। ओम के नियम से किस भौतिक राशि का मात्रक प्राप्त होता है? तो प्रतिरोध का मात्रक मिलता है दोस्तों ओम के नियम से। श्रेणी एलसीआर परिपथ में अनुवाद के समय प्रतिबाधा कितनी होती है? तो ये होती है परिपथ के प्रतिरोध के बराबर। भारी जल का अणुभार कितना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारी जल का अणुभार होता है 20। डीजल इंजन में ज्वलन किससे उत्पन्न किया जाता है? तो ईंधन के संपीड़न से उत्पन्न होती है इसके अंदर, ठीक है, ईंधन के संपीड़न से। दमा के रोगी को वायु के स्थान पर क्या दिया जाता है? तो ध्यान रखिएगा हीलियम तथा ऑक्सीजन का मिश्रण दिया जाता है इसको, ठीक है, दमा के रोगी को वायु के स्थान पर। नाभिक के संलयन पर आधारित बम कौन सा है? तो नाभिक के संलयन पर आधारित बम है हाइड्रोजन बम। बैक्टीरिया की खोज करने वाले वैज्ञानिक ल्यूवेनहॉक किस देश के थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये थे हॉलैंड देश के। आर्टीरियो स्केलेरोसिस रोग क्या होता है? तो ये होता है धमनी काठियन, ठीक है, धमनियों का कठोर हो जाना, यानी कि। कंप्यूटर में प्रोग्रामन हेतु विकसित सर्वप्रथम भाषा कौन सी थी? तो सर्वप्रथम भाषा थी फोर्ट्रॉन। किस तेल की क्षमता के लिए किसी मात्रा का व्यवहार होता है? तो ये होता है एम्पियर घंटा। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ध्यान रखिएगा लार में पाया जाने वाला एंजाइम का नाम है टाइलिन। क्या कहते हैं इसको? टाइलिन।
शरीर की सबसे छोटी अस्थि स्टेपिस कहाँ होती है? तो ये होती है कान में। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो जीवन रक्षक हार्मोन ये होता है एड्रीनाल ग्रंथि से स्रावित। मानव रक्त में श्वेत कणिकाओं का आकार कितना है? तो मानव रक्त में श्वेत कणिकाओं का आकार है पॉइंट सेवन एम एम। लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण के लिए उपस्थित आवश्यक है, याद रखिएगा फॉलिक अम्ल की आवश्यकता होती है इसके लिए। कांच, सीमेंट और क्वार्ट्स में उभयनिष्ठ तत्व कौन सा है? तो इसमें उभयनिष्ठ तत्व है सिलिकॉन। सुअर के कच्चे मांस द्वारा मानव में फैलने वाली बीमारी कौन सी है? तो इसको बोलते हैं ट्राइकिनोसिस। साधारणतः किसी अकार्बनिक अम्ल के साथ जब किसी धातु की प्रतिक्रिया होती है तो कौन सी गैस निकलती है? सही आंसर है हाइड्रोजन गैस। कौन सी? Hydrogen gas. DNA में चार प्रकार के न्यूक्लाइड्स पाए जाते हैं जिनके नाम हैं। देखिए इनके नाम कैसे हैं, ये दिए हैं adenine, thymine, guanine, cytosine. Progesterone hormone का स्रावण किसके द्वारा होता है? तो ये होता है कॉपर कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा। वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये करती है अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो देखिए कार्ल डेविड एंडरसन ने पॉजिट्रॉन की खोज की थी। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। मोमबत्ती का जलना किस प्रकार का परिवर्तन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये होता है रासायनिक परिवर्तन। क्या? मोमबत्ती का जलना। विद्युत परिपथ में विद्युत धारा को मापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग करते हैं वह है, तो यह आपका गैल्वेनोमीटर। क्या है? गैल्वेनोमीटर। भारत ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना कब जारी की? तो ये जारी की गई 30 जून 2008 को। एसआई पद्धति में ताप का मूल मात्रक और संकेत क्या है? तो देखिए मात्रक है केल्विन, संकेत है के। एसआई पद्धति में विद्युत धारा का मूल मात्रक और संकेत क्या है? तो मात्रक है एम्पियर और संकेत है ए। एसआई पद्धति में ज्योति तीव्रता का मूल मात्रक और संकेत क्या है? तो ज्योति तीव्रता का मूल मात्रक है कैंडेला और संकेत है सीडी। एसआई पद्धति में पदार्थ की परिमाण, परिमाण का मूल मात्रक और संकेत क्या है? मात्रक होता है मोल और संकेत है एम ओ एल। एसआई के संपूरक मूल मात्रक कितने हैं? तो ये होते हैं दो। पहला है समकोण, दूसरा है घनकोण। एसआई पद्धति में समकोण का मूल मात्रक और संकेत क्या है? तो यह है रेडियन और संकेत है आर ए डी। एसआई पद्धति में घन कोण का मूल मात्रक और संकेत क्या है? तो घन कोण का मात्रक है स्टेरेडियन। क्या होता है? स्टेरेडियन। संकेत है एस आर। एसआई पद्धति में आवृत्ति का पुराना मात्रक क्या है? तो आवृत्ति का पुराना मात्रक है कंपन प्रति सेकंड, सीपीएस पद्धति में। एसआई पद्धति में आवृत्ति का नया मात्रक क्या है? तो एसआई पद्धति में आवृत्ति का नया मात्रक है दोस्तों हर्ट्ज, संकेत है एच जेड। एसआई पद्धति में ज्योति तीव्रता का पुराना मात्रक क्या है? तो यह है कैंडेला शक्ति, ठीक है, संकेत है सीपी।
मूल मात्रकों की सहायता से व्यक्त किए जाने वाले मात्रक क्या कहलाते हैं? तो इसको बोलते हैं व्युत्पन्न मात्रक। एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के तुल्य है? तो यह है 9.46 point four six into ten to the power fifteen metre के बराबर। एक पारसेक कितने प्रकाश वर्ष के तुल्य है यानी कि बराबर है? तो ये होता है तीन दशमलव छब्बीस प्रकाश वर्ष के बराबर। बल का सीजीएस पद्धति का मात्रक क्या है? तो बल का सीजीएस पद्धति का मात्रक है डाइन। बल का एसआई पद्धति का मात्रक क्या है? राइट आंसर है न्यूटन। कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक क्या है? तो कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक है जूल। एक एंगस्ट्रॉम कितने मीटर के तुल्य है? तो यह है दस की घात माइनस दस मीटर के बराबर। एक माइक्रोन कितने मीटर के तुल्य होता है यानी कि बराबर? तो एक माइक्रोन बराबर होता है दस की घात माइनस छह के बराबर, माइनस छह, दस की घात माइनस छह मीटर के बराबर, सॉरी। दस की घात अठारह का विशेष नाम और प्रतीक क्या है? तो देखिए नाम है एक्सा और प्रतीक है ई। अदिश राशि के उदाहरण कौन कौन से हैं? तो देखिए अदिश राशि के यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं, द्रव्यमान, चाल, आयतन, कार्य, समय, ऊर्जा, विद्युत धारा, ताप, दाब, दूरी, ये सभी अदिश राशियां हैं। अगला क्वेश्चन है कि सदिश राशि के उदाहरण कौन से हैं? तो देखिए सदिश राशियां हैं वेग, विस्थापन, बल, आवेग, संवेग, त्वरण तथा बल आघूर्ण। ठीक है, बल आघूर्ण होना चाहिए, बाल नहीं, बल आघूर्ण है ये। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यही एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। जल्द मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।